हाँ अब बात होती है चेप्टर साथ गलाफ नाइन्थ एंसी यारटी महत सबसे पहले है तिरबूज यह तिरबूज का साइन है इंगलिस में लिखते हैं ट्राइंगल हिंदी में लिखते हैं तिरबूज तिरबूज किसे काई चाहते हैं? तीन बुजाओं से घिरी हुई और बंद आकरती तिरभूज कहलाती है। देखो बच्चा कैसे? आगर मैंने तीन बुजा ऐसे बना दिया ऐसे, तो क्या ये तिरभूज है? बोलो यास या नो, ये तिरभूज है? देखो किरन मौर्या ने सब कुछ बता दिया किरन मौर्या जी बहुत-बहुत धन्यवाद आपको देखो बच्चा यह फिगर वन है और एक मैंने और भी खीचा फिगर टू यह बोलो ट्राइंगल है कि नहीं या नो अनुराग सर नहीं अच्छा और कोई एनिवन देखो बच्चा यह ट्राइंगल नहीं है क्योंकि यह बंद नहीं है यह क्लोज सेफ नहीं है सेफ जो है क्लोज होना चाहिए मतलब वो चारो तरफ बंद होना चाहिए खुला नहीं होन यह इसमें से कोई आके घुच जाए अगर ऐसा होगा तो वह ट्रेंगल नहीं होगा हुँ चलो देखो यह क्या है यह ट्रेंगल है चुकि यह चारो तरफ से बंद है मतलब तीनों तरफ से क्या है कुलोज है ठीक है मैं कमेंट देखने के लिए इसमें चला लेता हूँ वीडियो को दूसरे फोन में चलो जिससे की हम बहतर कर सकें ओके तो क्वाल्टी तो बहतर दिख रही है इंटरनेट सुलो है क्या इंटरनेट बहुत घटिया चल रहा है आज चलो तो यह समझ गए आप तीन भुजाओं से गिरी हुई बंद आकरती तिर्भूच कहलाती है जैसे यह आप बना लो यह बना लो लिख लो परिभासा लिख लो क्या होता है तीन भुजाओं से गिरी हुई बंद आकरती तिर्भूच कहलाती है क्या होता है तीन भुजाओं से गिरी बंद आकरती तिर्भुज कहलाती है आप लोग लिख लो बहुत ही मज़दार आज ये सेशन होने माला है रोहिला खातुन जी मैं देख पा रहा हूँ आपको संज़े कुमार जी आपका भी कमेंट आ रहा है चलिए इसके बाद अब हम मुख्य बाते करते हैं जो मतलब की बाते हैं कुछ ज़्यादा important है उनको आपके सामने paste करेंगे हाँ चलो ठीक है तो आज हम सबसे पहले क्या देखेंगे अब ये आप लोग समझ गए इसकी English में definition भी सुन लो English में बोलते है triangle can be classified in two ways एक by side and एक by क्या होता भई English בא 8 चलो लिखो फटाफटल लिखो मैं यह तो होगया triangle की से कहते हैं इसहाई हो अब हम लिखेंगे देखेंगे तिरभूज के परकार क्या देखेंगे तिरभूज़ के परकार आप यानी classification आप triangle तिरभूज़ कितने परकार के होते हैं एंड कैसे होते हैं ध्यान दो बहुत ही मज़ेदार है समझ में आरहा वाइed दरम राज जी आपका भी कमेंट आ रहा है करला छ लिखो लिखो जल्दी जल्दे रेडी हो जा भी दालो नंबर ए डालोग यह भूजा, नंबर भी कोण, खीक है, इंग्लिस वाले लिखेंगे, ट्रेंगल can be classified in two ways, ट्रेंगल can be classified by two ways, ना, है ना, लिखो, जल्दे फट से लिखो, इन two ways, मैं हिंदी में लिखाऊं क्या, नंबर ए, क्या भाई, नंबर ए, बाई साइड, नंबर ए बाई साइड, और नंबर दो है बाई एंगल, लिखो फटा-फट लिखो, बाई साइड एंड बाई एंगल, यानि हिंदी में भी लिख लो टेंसन मतलो हिंदी बोल रहा हूं तिर भूज को दो परकार से वर्गी कृत किया जा सकता है तिर भूज को दो परकार से वर्गी कृत किया जा सकता है नमबर ए भूजा द्वारा और नमबर भी कौन द्वारा यह हो गया ठीक है मैं बोल तो रहा हूं न सुनाई तो आपको पढ़ रहा है तिर बुज को दो परकार से वर्गी कृत किया जा सकता है नमबर ए भुजा द्वारा नमबर भी कौन द्वारा इतना हो गया बच्चा चलो फटा फट हम लोग फिर रेडी चलते हैं आगे बढ़ते हैं यह आपका हो गया इतना आप लिखो टाइफ आफ ट्रेंगल टाइफ आफ ट्रेंगल बाई साइड ओके अगला एडिंग डालो अब टाइप आफ ट्रेंगल बाई साइड इसको मैं मिटा दे रहा हूं ठीक है रामफूल जी तुमको मैं नहीं बता पाऊंगो बच्चा वा फॉसना नहीं पाइब यहन दौन को जार सुबस्वाल नहीं स्वाध नूए पढ़नेन क्यों पॉसके देपल नगीचे औरें लिखो ट्रेंगल बाई साइड हिंडी वाले लिखें भूजा के शराय के पर्दिश के परकार हिंदी वाले लिखो भूजा के आधार पर वालेंगल हम बाई साइड ह Ravi लिखे घुजा के आधार भर तिर भुज की परकार ठीक है ऑककिल्थ हतो परवाइवसाइड इक्ति ह्वांग laid ट्राइंगल एंड इसकेला ट्रींगल बाई एंगल जी बिल्कुल के नमर्या जी बिल्कुल बेरी गुड तो बाई साइड में थ्री टाइब के होते हैं बाबू क्या होते हैं यह थ्री टाइब के ट्राइंगल होते हैं नमबर एक जो होता है एक्वालेटरल ट्राइंगल एक्वाल लिखो पहले एक्यू यू आई एल ठीक है एक्वाल लिखोगे इको लिखने के बाद क्या लिखोगे Equilateral Triangle यह Triangle Hindi में भी बताऊएँगा 10 Sun मत लेना ओके Triangle शूके ठीक ठीक है आप क्या करोगे यह हो गया आपका Equilateral Triangle हिंदी में बहुत अच्छा आता Ingallis में मुझे कुछ दिख्कत होती है Hindi में लिखो क्या लिखो गें बच्चां हिन्दी में संबाहु तिरभूज अब इसका मतलब समझतthank वाहिला खान जी आपको विलकुल मैं यह हैगा को मद हो हैं आप समझा होना है देखो यहां पर साइड में नाम से हस्पष्ट है सम प्लस बाहू बाहू का मतलब बाहू नहीं भुजा होता है यहां बाहू का मतलब यानी जैसे यह मैं खीच रहा हूं यहां द्यान दो यह एक आईसा ट्राइंगल जिसका आलफाइड इक्वल हो समझ गहना बच्चा यह आल कुल्टरल ट्राइंगल कहलाता है मिठेश सोन कर आरा समझ में दुर्गेश सोनी संजय धरम राज सीवानी आदो सबको समझ में आ रहा है बच्चा आरना भाया साम को सात बज़े से डेली यह लाइब होता है हर दिन होता है किसी दिन बाकी नहीं किना हो ठीक है तो इसलिए क क्या करोगे इमानदारी से हर रोज पढ़ोगे हाँ चले आगे यह हो गया समझ गया है इक को इसे लिख लो मैं सामने से हट जाता हूं आप लोग लिखो परिभासा जिनको लिखना लिख लो एक ऐसा तिर्भूज जिसकी तीनों भूजाएं बराबर होती है एक ऐसा संबाहु तिर्भूज कहलाता है क्या कहलाता है संबाहु तिर्भूज कहलाता है इसको आप लोग लिख लिए चलो बच्चा ओके मैं कोशिस करता हूँ कुछ लोगों को Share करने का इसलिए मुझे कभी कभी-कभी लेट हो जाता है अगला लिखो आईसोजेलेस ट्रेंगल जिसे संब्दूरी बाहु तिरपुज कहते है डनुज बच्चा सम्दुई बाहु तिरभुज कहते हैं ठीक है रामफूर जी कलाश 10 का बच्चा सुबह आठ बजे दो पार दो बजे दोनों में से एक टाइम देखो ठीक है सुबह आठ बजे दो पार दो बजे मैं दो टाइम आप लोगों को सजेक्ट कर रहा हूं क्योंकि इन दोनों में से जो है एक टाइम आपको मिलेगा पहले चल रहा था सुबह आठ बजे फिर ये टाइम बदल रहा है तो बदल रहा है तो आपको दिक्कत ना हो इस वजह से में बता दे रहा हूं अगला लिखो लिखो फटा फट आइसो शेलेश ट्राइंगल भी वाला लिखो आइसो शेलेश ट्राइंगल ओके जल्दी फट से लिखो भाई क्या होगा इसका is spelling isosceles triangle हिंदी में बहुत अच्छे सेमापको बताएंगे आई सोचलेस triangle जिसे बोलते हैं सम दूई बाहू समदूई बाहू तिरभूज क्या है यह सम्दूई बाहू तिरभूज ठीक है आप लोग फटा फट spelling देखो correct है ना क्योंकि मैं हिंदी में पढ़ाता हूं इंगलिस में नहीं है हिंदी में भी बोल रहा हूं भाई और यह वह होता है देखो पूलते हैं संदूश दिर्भूज में इसी इंगलिस क्या होता है देखो कि सम्दूबाहु सिर्भूज वह होता वठ्चा यह एक ऐसा तिर्भूज है जी की दो वुजाय आपस में बराबर में यह ठीक है एक ऐसा तिरभूच जिसकी दो भूजाएं आपस में बराबर होती है वो सम्दुई बाहु तिरभूच कालाता है ये कलास हर रोज साम को साथ बजे होती याद रखना बच्चा जो भी नए साथी जुड़े हैं सभी याद रखेंगे कि साम को होती हर रोज साथ बजे से और आप लोग इस कलास को खूब सेयर किया करो खूब दबा के सेयर किया करो ठीक है अगला क्या होगा भाई चलो बताओ आसीज कुमार पाल अगला बताओ क्या होगा अगला बताओ जल्दी करो चलो रेडी फटा फट देर मत करो एक भी सिकेंड इसके लेंड ट्राइंगल अगला क्या है इसके लेंड ट्राइंगल इसको इंग्लिस में क्या बोलते हैं इसके लेंड ट्राइंगल ना इसको हिंदी में का बोलेंगे हिंदी में बोलेंगे बिसम बाहु तिर्भूज भाईया हिंदी वाले लिख लो नराज मतो हिंदी में लिखेंगे बिसम बाहु तिर्भूज क्या लिखेंगे बिसम बाहु तिर्भूज नाम से अस्वश्ट है बिसम बाहु बिसम बाहु तिर्भूज बहुत आसान है बच्चा ये बेरी सिंपल सा है एक ऐसे प्रकार का तिरभुज जिसकी कोई भी भुजा आपस में समान ना हो वो बिसम बाहु तिरभुज कहलाता है क्या कालाता है विसम बाहुतिर्भूच कालाता है आकास कुमार आप नए हो ठीक है बच्चा कोई बात नहीं बाबू बहुत अच्छी बात है चलो ये देखो इदर साइड में इसको ऐसे मिला लो इसमें अगर ये 7 है हाँ तो ये 6 होगा ये 5 होगा या 3 होगा कुछ भी होगा तीनों भुजाएं अलग अलग होंगी ठीक है राहिला खान आपसे ही बात की थी आज हमने राहिला जी मुझे नहीं पता हो सकता है बैंसर ने भी किया होगा या भी से एक अखलेस कई लोग होते हैं हो सकता मैं नहीं किया हो तो मुझे नहीं याद है ठीक है समझ गए स्केलेंट ट्राइंगल क्या होता है विसम बाहु तिर्भुज एक ऐसा तिर्भुज जिसकी तीनों भुजाएं आसमान लंबाई की हो मतलब कोई दो हो तो कोई पांच हो कोई तीनों कुछ भी हो अलग अलग हो रामफूल गौर्ण आज कच्छा लंधेऊं शुबा चली ने अज पड़ाएं। स्वाब मंठेऊ लें मैंने देखें है क्योंकि मैंने देखा जब community tab में तो कुछ लोग सुबा बोल रहें कुछ लोग साम को बोल रहें हमने का ठीक है तुम लोग बुजा लो पहले तब मैं पढ़ाऊंगा अब लिखो अगला next three type next three type देखो अंजली साहु आ रहा समझ में यह मुझ में क्या हुआ टोपा लगाये हो ऐसे करें देखो अटाइप आफ ट्राइंगल भाई एंगल एंगल लिखो नहीं तो एंजल लिख जाता है मुझसे बड़ा गड़बड हो जाता है कि अब इसमें तीन कौन कौन होता है चल बताओ क्या होता तीन इसमें इसमें पंचाल देख रहा हूं मैं आपको सोनु कुमार आकास कुमार बच्चा पढ़ा दिया गया बहुपद पले लिस्ट में जाके देख लो बाब उठीक है बहुपद पढ़ा दिया गया जाके देख लो चलो इसमें फ्राश टाइफ होता है नियून कौन तीरभूज इसको मैं हंदी में इस इंग्लिस में भी लिखोंगा इंग्लिस में बच्चा इससे क्या बोलते हैं एक्यूट कर सलनक्सष्थ क्यूण क्यों को एक्यूट एंग्लड ट्रैंगल ऐसे कुछ बोलते बड़ा अटपटी एंग्रेजी होती है एंगल्ड ट्राइंगल लिखो एंगल्ड ट्राइंगल नियून कौन तिर्फूज मतलब एक्यूट एंगल्ड ट्राइंगल यह क्या होता भाया यह कौन सी मुसीबत का नाम है ध्यान दो आप लोग सुनील चत्तुर चंद्रबंसी जी प्यार से देखो अंजली साहूँ आप भी ध्यान से देखो बिल्ला उल्ला मत वेजो निक काट लेगा चलो आप पढ़ने की कोशिस करो इसमें कि अ कि द्यान दो देखो निवन कॉण तिरभूज यहा होता है मतलब एक अइसा तिरभूज जिसका पर्ति कॉण नव्यन से कम होता है मतलब नाइन-टी से ब्लो होता है वह क्या होता है निवन कॉण किरन मौर्या को काफी कुछ आता है मतलब यह 90 से क्या होना चाहिए लेस होना चाहिए बस यह ऐसे कह सकते हो निवन कोड वैसे भी 90 से कम ही होता है कि समझ गे ना अननत जी समझ में आरा कुछ कुछ थोड़ा बहुत दिमाग में बस रहा है रामफूल गोड अनुपम यादो देखो सभी बच्चों से हमारी एक निवेदना है यह कि आप अपने साथियों को लाइब में लेके आओ जो 25 लोग देख रहे हो ना अगर यह 50 लोग 100 लोग देखेंगे तो हम पूरा कोर्स यूपी में हर जगा होने लगा ना ठीक तो यह काम आपकी जिम्मेदारी है और चैनल को जो नहीं सब्सक्राइब के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा है ऐसे कमेंट को हैड करके तुरन सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन दबा दो घंटी को बजा दो इतना कर फिर सब कुछ पढ़ आओ एक तरफ से ठीक है अनन्द पांड़े जी क्या है बच्चा पढ़ा नहीं जा रहा है फिर इतो पढ़ा जा रहा ना चेक तो समझ गए एक ऐसा तिरभूच जिसका पर सब्सक्राइब करेंगे इसको मैं मिटा दे रहा हूं इसका काम खतम है अगला आता है इसमें सम्कौंड तिर्भुज सम्कौंड तिर्भुज क्या है देखो अभी exercise नहीं करवा रहे हैं अभी exercise हम लोग करेंगे यह introduction चल रहा है अभी इंट्रोडक्शन जब हो जायागा तो 7.1 पढ़ेंगे हम लोग अभी इंट्रोडक्शन चल रहा है यह चैप्टर साथ के बारे में अध्यन कर लो पहले उसके बाद फिर चलेगा आपका 7.1 exercise 7.1 अभी नहीं चल रहा है अभी नंबर लिखो बच्चा अगा समकोड तिरभूज क्या लिखोगे बेटा समकोड तिरभूज इसे का का बोलते हैं इंगलीज में इंगलीज में कोई बताएगा नहीं बताओगे सब लोग हिंदिये वाले होका हाँ माफिय किंग हमरे नंबर इस वह अउपर लेकिन आपका नाम माफिया इसलिए मुझे डर लग रहा है आपसे देखो लिखो राइट एंगल ट्रेंगल टी आर आई एन जी लए ये बहु ये राइट एंगल ट्रेंगल क्या होता है एक ऐसा तिरभूज एक ऐसा तिरभूज जिसका कोई एक और नब्बे अन्स का हो क्या हो कोई कोई कॉन अन्च का हो वो सम vista का लाता है थीकर समझ रहे हों कह नहीं कोई भी एक को नबबे अंस का हो वास वान एंगल इज नैंटी बिल्कुल किरन मौर्या जी बेरी गुड है कि सही है सभी का क्या हुआ हाँ तो कोई डाउट है तो बताओ अनंत पंडे अभी आओ तो तुमको भी दिखा दें हां मेरे पास आजाओ तुम थोड़ा सा क्योंकि मैं यहां पर चापके खड़ा रहा हूं तो लिखोगे कैसे हां लिखोगे कैसे साइड नहीं होंगे तो तो अपना दिमाग थोड़ा अपने पास में रखके रहो ठीक है हरी बन सियातो जिए ठीक है देखेंजे हम लोग ट्राइ करेंगे कोशिश करते हैं साम को करने का वैसे हैं अगर साम को करेंगे बच्चा तो फिर सात बजे के पहले ही करेंगे क्योंकि सूबह केullah साम के टाइम जो है खाली नहीं यह सारा सिस्टम बुक है सब सुबह खुब जल्दी पढ़ लो ना फिर या तो कच्छा दस वालों का कोशिश करते हैं सुबह साथ बज़े चे बज़े अरे उठ जाया करो जल्दी सोके चलो अगला लिखो सी टाइब में क्या कहता है है कौन कौन सम हो गया कोड क्या धार पर किया वण्यून कोड हो गया वकल है अगला है अधी कोड क्या वच्चा अधी कोड लिखो जल्दी से इसको क्या बोलते हैं इंगलीज में भाई अप्ट्यूस एंगल ट्रेंगल है ना चलो क्या बोलते हैं इसे अप्ट्यूस एंगल ट्रेंगल ना एंगल ट्रेंगल चलो लिखो जल दीसे फटा फट हीडिंग डालो अप्ट्यूस एंगल ट्रेंगल यह क्या होता है greater than 90 right एक ऐसा तिर्भूज जिसका कोई भी एक कॉण है एक ऐसा तिर्भूज जिसका कोई भी एक कॉण 90 मतलब कोई भी एक का रहिल्ला खान जी अब क्या मैं आपको कोई अलग से समझाओं आप वीडियो को दुबारा देखिए आप जीरो लेबल से सुरू करिए यहां पल ले नहीं पड़ेगा यहाई लेबल की मैथ है हाई स्कूल की मैथ है एक परकार से अगर आपका मैथ वीख है तो आप पीछे से पड़िये स्टार्टिंग से मुली राम भदसर जी आराना कुछ समझ में अधिक कोंट तिर्भुज क्या होता है एक ऐसा तिर्भुज जिसका कोई एक कोंड 90 अन से अधिक होता है वो अधिक कोंट तिर्भुज कहलाता है तो यह आपका तिर्भुज परकार खतम हो गया अगला पढ़ोगे सरवांगसम और समरूप तिर्भुज क्या पढ़ोगे बच्चा सरवांगसम और समरूप तिर्भुज पढ़ोगे तो मैं इसको तो ऐसे फिलहाल कल पढ़ाऊंगा लेकिन आज मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूं इसमें अभी बच्चे चुकी 25-30 जुड़ते हैं इसलिए मैं सिर्फ आधा गंटा पढ़ाता हूं ठीक है आप लोग बच्चों को ले के आओ धेर सारी संख्या में अगर आप 100 बच्चे पूरा कर देंगे भाय 25 लोग हो दो तिन तिन लोग को और ले के आओ सो बच्चे हो जाए हम पूरे गंटे पढ़ाएंगे लेकिन अभी जब तक आप लोग की संख्या ट्रक्ट से कम है तब तक हम एक घंटे नहीं पढ़ाएंगे कभी तो क्या करेंगे हम कल आम लोग पढ़ेंगे सरवांगसम तिरभूज कल हम लोग क्या पढ़ेंगे बच्चा कल हम सरवांगसम तिरभूज पढ़ेंगे एक मैं थोड़ा सा है एक सफेद है मतलब दो ऐसे तिर्भूत जिनको एक दूसरे पर रखें तो पूरा पूरा ढंक लें उनको जैसे देखो मैं सफेद वाला देखो इस पर रख रहा हूं इधर से अब तुम ध्यान से देखना उधर से सफेद वाला बिल्कुल नहीं दिखेगा मैं इसको ठाक इ आ दे नीदी हरा है क्या कि अा सफेद वाला दिख रहा है क्यार है सफेद वाला ट्राइंगल आपको दिख रहा है क्या बोलो दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा ना बच्चा लेकिन ये था ये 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 है ना तो ऐसा तिरभूज होना चाहिए कि एक दूसरे के उपर मतलब उनको रख देना चड़ा देना तो छुप जाएं दिखें ही ना जैसे देखो इधर से मैंने बलेक वाला आपको दिखाया प्रिया चुप गया ऐसे अगर हम सपेद वाला आपको दिखाये और बलेक वाला इसमें लाके ऐसे चूप आ देंगे दियान से देखो कहीं हलका से भी नहीं दिखेगा ये अब देखो कहीं बलेक वाला दिख रहा किसी को बहुत थोड़ा गड़ा जारहा है इस वज़ास च समान हो ठीक है उनका सेप भी समान हो और उनका क्या समान हो साइज भी समान हो सेप और साइज में अंतर होता है सेप और साइज दोनों इक्वल होना चाहिए जैसे देखो इधर साइड में बच्चा देखो सेप और साइज समझ लो जैसे ये तिर्भूज है, ये तिर्भूज है ना, मैंने एक तिर्भूज ऐसे और बना दिया, येलो, ऐसे मैंने इसको और सुला दिया, येलो, ये भी एक तिर्भूज है, इन दोनों का सेफ समान है, सेफ, सेफ मतलब जानगे ना, भया इसमें भी एक लाइन सीधी है, एक त अगर इसमें यह साथ सेंटीमीटर है इसमें यह पांच सेंटीमीटर है तो इसमें नौ सेंटीमीटर है और इसमें यह बिचारा चार सेंटीमीटर है तो छोटका हुआ छे सेंटीमीटर है है कि आया समझ में यह दोनों से जेद है लेकिन साइज सेप नहीं है और यह साइज ऑस ऑसोरी जो है वो सेम नहीं है और सेम साइज सेब सें सेप वाला मैं हाथ में लेके घूम रहा हूं यह इसलिए मैने अज Col不对 में ने काला किया हाँ रामफूल जी आराना समझ में बच्चा तो चल पूछा जाए तिरभूज कितने परकार के होते हैं तो तिरभूज 6 परकार के होते हैं लेकिन अगर पूछा जाए कि भूजा के आधार पे कितने परकार के होते हैं तो तीन परकार के होते हैं अगर सिर्फ इतना पूछा कि तिर्भूज कितने परकार के होते हैं तो आप छे बता होगे याद रखना ठीक है तो आज हम पढ़ेंगे सर्बांग सम्ता क्या पढ़ेंगे सर्बांग सम्ता तो चलो अब हम बात करते हैं आखिर यह तिर्भूज की यह सर्बांग सम्ता कौन सा जानवर का नाम है चलो according 3 यह बेंज आ नहीं होता साहु जी यह भुजअ ओता है ठीक है चलिए अब हम क्या करेंगे कांगुरियंस के बारे में पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे कांगुरियंस इसे इंगलिज में क्या बोलते हैं कांगुरियंस इस्पेलिंग जाहा है नग2 कि एक पेलिंग यह होती न है देखो यह होता क्या है कांगुरियंस क्या होता है इसके वैस तो कई परकार होते हैं कई कई कंडिशन होती है कोई भी तिरभूज कैसे होगा सरवंग सम आप कैसे जानोंगे देखो मतलब समझो कि सर्व अंग सम अगर हम इसको थोड़ा सा अलग अलग लिखें इसका मतलब है सर्व अंग समान कि सर्व अंग समता का मतलब होता है सर्व अंग समान ठीक है अब द्यान तो सर्व अंग समान का मतलब क्या हुआ जैसे अगर हमारे हाथ के अंगुली है तो मुझे ये बताओ क्या ये अंगुली सब बराबर है ये अंगुली सब बराबर है नहीं बराबर है न इसका मतलब हमारी अंगुली आपस में बराबर नहीं है बराबर नहीं है लेकिन अगर मैं कहूं क्या यह दोनों मारकर बराबर दिख रहे आपको मतलब बराबर लंबाई बराबर मोटाई का दिख रहे हैं तो आप कहोगे हाँ इसका काला वाला भाग भी उतना ही बड़ा है और नीचे वाइट वाला पार्ट भी उतना ही बड़ा है अगर ध्यान दो बच्चा तो यह मारकर इक्वल है बराबर है ना मारकर यानि इसका टोपा भी बराबर है यह देखो ऐसे निकाल लो यह इसका टोपा टोपा ले लो भाई तो इसकी टोपी भी बराबर है आपस में चोटी बड़ी तो नहीं न एकदम बराबर है यह और अगर हम इसका यह ले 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 तो यह भी यानि दोनों मारकर क्या है दोनों मारकर सरवांगसम है क्या है दोनों मारकर सरवांगसम है ठीक है आप चलो ध्यान दो अब इधर साइड आप लोग ध्यान दो दोनों मारकर एक समान है यानि यह सरवांगसम है तिरभूज में कैसे होता है तिरभूज में ऐसे होता जैसे मैंन तिर्भूज मैंने बनाया यह ठीक है अब ध्यान देना हां मतलब सेप और साइज दोनों इक्वल होना चाहिए कल मैंने थोड़ा सा बताया था लेकिन आज ज्यादा डिस्क्राइब करूंगा तो बच्चा जैसे देखो यह ABC है और इस तिर्भूज का नाम है PQR अब ध्यान इसकी सेप भी वराबर हो और साइज भी वराबर हो सेप और साइज में अंतर होता है जैसे देखो थोड़ा सा सा सम्झो इस सेप और साइज क्या होता है शूकि हमें तो आपको सब यह बनाया इन दोनों का सेब मतलब आक्रती समान है दुर्गे सोनी बताओ इनका सेब समान है यास या नो बोलू सेब इक्वल है या नहीं चलो सेब भाई इनका सेब समान नहीं है ताथ समंघ में आ रही ना क्या है इनके सेप जो है समान नहीं है ठीक है आप समझो इधर साइज में समझो लेकिन इनकी साइज समान है ऐं आप,"भाई",जब सेप ही नहीं समान है तो हम साइज कैसे समान कर ताएँगे हाँ पहले सेब समान होना चाहिए तब ही साइज की compare कर पाओगे देखो यह तो गोलाई किर नुमा में है और यह ऐसे हैं तो आप कोई compare नहीं है यह यह ना거야 सेठ इनका आकार एक जैसे है ना आकार की अकृती इनकी आकृती से इसे मतलब इसके है अब बात करते हैं साइज की देखो हिंदी में मत समझों इंग्लिज में समझों जाने दो हिंदी बड़ा कंफ्यूजन वाला होता है सेप का मतलब होता इसकी बनावटं अब साईजी में अगर हम चलेए थो अब साई-जी इसमें कंपर कर सकता है तो देखो मान लेते हैं 3 cm है तो यह भी ते 3 cm है यह 5 cm है तो यह भुझा भी 5 cm है यह 4 है और एपिए 2 सलबांक संटिवाग में सरिता यादो जी बताइए क्या ये दोनों सर्वांग सम्हें आसीज कुमारपाल आप भी बताओ ये दोनों सर्वांग सम्हें हाँ ये दोनों सर्वांग सम्हें क्यों क्योंकि इनकी जो है साइज भी एक समान है और स्वेप भी एक समान है ये सर्वांग सम्हें कल मैंने एक ए क्या है कि कुछ दिख रहा है मेरे हाथ में कुछ त्रेंगल आकार के पेपर हैं है आप दिखो यह दोनों अगर सरबांगसम होंगे पहले इनका मतलब समझो अगर यह दोनों kangurians होंगे तो इनको एक दूसरे के ऊपर रखने पर एक दूसरे को पूरी तरह ढख लेंगे यह दिखेंगे नहीं हां मतलब यह फिर पीछे वाला नहीं दिखेगा देखो जैसे मैं आपकी तरह बलेक वाला करता हूं और वाइट वाला मैं इसमें ढखने की कोशिस करता हूं देखो ढखता है यह दिख रहा भी वाइट वाला ना अभी दिख रहा वाइट वाला ना मैंने क्या किया इसको थोड़ा अर्जेस्ट किया यह देखो अब बताव दिख रहा है वाइट वाला कहीं थोड़ा सा यह अब बताव वाइट वाला कहीं दिख रहा है नह मैंने उसको मोडा नहीं है मैंने मोडा नहीं मैंने क्या किया इधर यह मैंने ऐसे पकड़ा है तो अब इधर से बलेक दिख रहा है इधर से बलेक दिख रहा है बलेक नहीं दिख रहा है न मतलब पीछे का बलेक वाला नहीं दिख रहा है और इधर में गूम गया तो देखो व खलका भी दूसरा वाला नहीं दिख रहा है बोलो समझ में आया समझ में भई बहुत बड़ी चीज है समझ जाओ तो देखो एक बात और समझ लो एक बात और समझ लो अब तुम लोगगे क्या यही दोनों सर्भांग समहें आप चलो मैं चोटा सा एक जांपल और दिखाता हू देखो अब जैसे मैंने एक किताब ले लिया चलो यह मैंने बुक ले लिया अब मैं इसकी कंपेर करूं तो क्या दोनों सरबांगसम है चलो मैंने रखा इसे पेपर दिख रहा है पेपर नहीं दिख रहा है न लेकिन मैंने इधर से दिखाया कागज दिख रहा है यह सब कुछ मतलब कि इन दोनों में कोई compare नहीं हो सकता है क्योंकि इनका आकार भी अलग है अकृती भी अलग है यह कौपी देखो यह रेक्टेंगल मॉडल है यह किताब लेकिन यह तिरभूज है दोनों में बहुत बड़ा डिफ्रेंस है ठीक है बात समझ में आई ना सूरज कुमार जी आपका कमेंट आ रहा है प्रिंस पटेल अभी सेक मोनिका नौसाद राजा सब का आ रहा है चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं जितने भी छात्र नए जुड़े हैं जल्दी से चैनल को तुरं सब्सक्राइब कर लें बहुत जल्दी कर लो और इस कलास को फट से लाइक कर साम को साथ बजे डेली लाइब आजाया करो हर दिन लाइब आजाया करो साम साथ बजे से विल्कुल फ्री ठीक है एक बर मैं फिर से रिपीट करूंगा उसके बाद आगे बढ़ूंगा इसके परकार बताऊंगा देखो सरवांगसम कैसे होता है जब दो तिरभूज एक ब्लैक वाले में यह देखो इसको रखा असे यह ऐसे रखा अब यह देखो दोनों को मैं वरावर कर रहा हूं तो यह एक दूसरे को ढंडा रहें आपको चब बीढ़ए कर नहीं ठीक है अब मुझे यह बता हो कैया आपको ब्लैक को या दिख रहा है किया आपको बलेक वाला दिख रहा नहीं दिख रहा ना बलो यास कि बलेक तिर पीछे वाला नहीं दिख रहा ना लेकिन मैं इसको क्या किया हमनानी उसोचों कुदर Muito been求 नहीं मैंने उसको पूरी तरह लदाया है इदर देखो ये इधर से वाइट दिख रहा है दोनो सर्भाँग सम है जैसे इनका आकार भी बराबर है अकृष आकरती भी बराबर है लेकिन अगर मैं कोई एक तिर्भूज बड़ा फल लिया वो भी एक सीकंड रुको मैं आपको एक बड़ा तिर्भूज भी ला कि एक दम किलियर करणू कोई कलाश छोड़के मत जाया ना अभी आगे भी बता रहा हूं यह नहीं कि मैं दिन बर रही बताऊंगा कुछ सिखन रुख जाओ बस कुछ सिखन रुख जाओ बच्चा मैं एक पेपर और ला रहा हूं आपके लिए मैं कांपी और फट डालूंगा टेंशन मत लो आप चलो ठीक है चलो तो अब मैं ज्यादा बड़ा तिर्भूज तो नहीं लाओंगा तिर्भूज तो छोटा सा लाओंगा ठीक है मैं एक और तिर्भूज ला रहा हूं जाना मत बच्चा जाना मत यह लो मैं ज्यादा कांपी नहीं फाड़ूंगा आपके पेपर फाड़ना पड़ और दौनों तिर्भूज की आकार के हैं यह भी तिर्भूज है यह भी तिर्भूज है लेकिन अगर इसको में धुसरे को उपर रखें ऐसे पर ठीघ रहा है अब मुझे बताओ क्या आपको प्रिंस प्र्टेल बैक आर ऺेट और इधर दिख रहा है भाई उधर्म घिंटा दिख रहा है ना प्रिंस पटेल दिख रहा है ना बलेक वाला दिख रहा है और इधर अगर मैं घूमूं तो क्या आपको वाइट वाला दिख रहा है नहीं दिख रहा है नहीं दिख रहा है नहीं दिख रहा है इधर से देखो दिख रहा ह यह दोनों तिर्भूज आकार के हैं यह दोनों तिर्भूज आकार के हैं लेकिन इन दोनों में सरवांग सम्ता वाली कंडिशन नहीं है इनकी देखो भूजाएं एक जैसे हैं तिर्भूज आकार की है मतलब जैसे मैं इधर साइड में बोल दूँ इनका दोने यंपल मैं बोर और ये तिर्भूजा है मतलब एक दादा है एक उसका बच्चा है ठीक है ये दोनों तिर्भूज तो हैं दोनों तीन भूजा वाले हैं बंद अकृती हैं दोनों तिर्भूज हैं लेकिन ये क्या है बच्चा है और ये क्या है दादा जी है तो भैया दादा जी और बच्चा ब्राबर थो नहीं रहेगा ना बड़ा चोटा तो रहेंगे ना के घर में द्रriteी होँगे आज़ चोटे से औह ने के ब्राबर नहीं होएग शारवांगसम है नहीं इनका आकार समान है आकार समान है नहीं आकृति समान है आकृति समान है हां आकृति समान है लेकिन आकार नहीं समान है सेफ इनका इक्वल है वह सेफ मतलब तिर्भूजा का रहें दोनों ठीक है वह या प्रिंस पटेल आपका इंटरनेट नहीं चल रहा आपना इंटरनेट चेंज मतलब सही करो या फिर आप शेटिंग में जाके क्वालटी बदल लो वीडियो का बाबू ठीक है शेटिंग में जाके क्वाल्टी चेंज कर लो हमारी तरब से फुल हची दिख रहा है आपका इंटरनेट दीमा है इस वजासे आपको थोड़ा समझ् इंटरनेट आपका तेज नहीं है चलो अब चलें आगे बढ़ें हम लोग समझ में आ गया ना तो अब हम देखेंगे कि ये सरवांगसम तिरभुच कितने परकार के होते है भाई ये तो दो तिरभुच के लिए हो गया अगर हम दो से अधीक तिरभुच की सरवांगसम ता की बात करें तो कितनी कंडीशन होती है अब हम उसके बारे में बात करेंगे आप मुझे ये बताओ क्या आप जानते हो जैसे आपने सुना होगा भूजा कौण, भूजा सरवांगसम ता बुझा-बुझा कोंड सारवांग समता ऐसा सुने ओ देखो अब तिरबुझ के परकार की बात नहीं हो रही यहां पर आरति मुर्या-जी मैं आपका कमेंट देख़ पा रहा हूं चलो अब इधर साइड में देखो क्या है इधर साइड में आप लोग ध्यान से देखो क्या है हाँ अब हम बात करेंगे कि कांगुरियंस जो होते हैं उनके कितने रूल होते हैं वो कितने कितनी इस्थिती में कांगुरियंस हो सकते हैं मतलब जैसे अगर कोई दो तिर्भूज उनकी भूजा भूजा बराबर है दोनों तिर्भूज में दो भूजाय बराबर है एक कौण बराबर है तब तिर्भूज सर्बांग सम होते है अगर किसी दो तिर्भूज के तीनों भूजाय बराबर है तो सर्बांग सम होते है अगर यूड़ा लागू हो रही आप अपना कैमरा चेक करिए पहले आपका इंटरनेट सही नहीं है ठीक है अपना इंटरनेट थीक नहीं है अपना इंटरनेट आप चेंज कर लो थोड़ा सा मतलब वीडियो की क्वाल्टी सही कर लो बस अच्छा दिखेगा चलिए हाँ तो अब हम क्या बात करते हैं अब लिखो आप लोग कर्टीरिया फार का एंगुरेंस आप ट्रेंगल तिरभुच के सरवांगसम होने की सरते हेडिंग डालो हिंदी में आप लोग तिरभुच के सरवांगसम होने की सरते मैं इसको इंगलिस में लिखते रहा हूं लिखो यह भिखो दिया कोनों कायर है हुद नलायक टाइप के हैं आप हमारे कुछ लोग है उनको मैं क्या कहूं है लिखो कर्टीरिया फार काइंगुरेंस आफ ट्राइंगल हाँ भीया चलो लिखो पहले हिंदी में लिखो तिरबुच के सरवांगसम होने की सरतें ठीक है आफ ट्राइंगल देखो मैं अकसर हिंदी में ही पढ़ाता हूं लेकिन मैं इंग्लिस में इसलिए लिख देता हूं जिससे की बच्चों को समझ में आए ठीक है आरती मौरा जी आप पढ़ाई करिये ठीक है यू काइं डू इट सब कुछ ठीक है बजिया देखो डिया फलार मैं जल्दी ही ले आऊंगा डिया फलार कैमरा आने वाला है आपकी यह भी सिकाय दूर हो जाएगी लेकिन बस हमें कुछ दिन और दीजिए आपसे निबेदन ह अपना विश्वास बना के रखिए और देखते रहिए चलिए इनके कितने सर्ते होती है तिरबुच के सरबांगसम होने की सर्तें देखो नहीं समझ में आगा बता देना पहली सर्त है बच्चा यस एस इस का मतलब क्या है कोई बताएगा कमेंट करके रेडी जल्दी बताओ अरती मौर्या जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको और अगर आपके मन में कोई और भी सवाल है तो अब बताएगे देखो इसका उत्तर किरन मौर्या का आगया सचीन कुमार बच्चा कच्छा साथ का नहीं होता है अब प्लेलिस्ट में जाके पढ़ लो बाबू ठीक है अ आपकी काइंगुरेंस होने की पांच कंडिशन है कितनी कंडिशन है फाइव कंडिशन है कि जब दो ट्राइंगल का इंगुरेंस होंगे जब दो तीरभूज क्या होंगे सरवंगसम होंगे तो उनकी पांच कंडिशन है कितनी है पांच कंडिशन है जैसे हम सबसे पहले बा साइड जिसे बोलते हैं हिंदी वाले लिख लो भूजा कोण भूजा फटा फट इसे लिखो काँपी में तभी मज़ा आएगा नहीं मज़ा नहीं आएगा उपर हिंदी में लिख लो तिर भूज के सरवांगसम होने की सरतें तिर भूज की सरवांगसम होने की सरतें चलो ठीक बहुत अच्छे आजे कुमार यादो जी बेरी गुड शीवानी यादो बहुत बहुत धन्यवाद करेक्ट बिलकुल यह साइड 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 समझो साइड एंगल साइड का मतलब है कि जब किनी दो तिरभुज की दो भुजाएं और एक कोड एक दूसरे के बराबर ह होंगे तो सरवांसम होगे साइड साैड साइड का मतलब है कि दो दिये गए तिरभुज में या दो से अदिधी कि में सभी बुजाएं बराबर होंगी असमें तो Kisya sama buzza का मतलब हुआ इसकी इंगलिस बूजा होती है साइड की इंगलीज बुजा होती है और एंगल का मतलब को उड़ होता है बस ठीक है भाईया क्या बताऊं मैं तुमको क्लाश 10 वाले बच्चे पढ़ना नहीं चाहते हैं मेरा मन नहीं करता उनको पढ़ाने का क्योंकि वह लोग संक्या में जुड़ते ही नहीं यार कच्छा दस वाले पांच आठ जुड़ते हैं तो वहीं हमारे कच्छा नव वाले जो प्यारे बच्चे हैं यह 30 40 50 तो मैं क्यूं पढ़ाऊं लेकिन हां पढ़ाता हूं कच्छा दस वालों को सुबह आठ बजे और दो दो बजे मैंने उनका दो टाइम अभी निकाला है लेकिन मैंने देखा एक भी टाइम पे वह अच्छे एफ ने जुड़ते हैं एक भी टाइम पे आप लोग साहिस ने जुड़ते हो तो मैं अभी सुबा ही पढ़ाऊंगा दो पार मैं नहीं पढ़ाऊंगा अभी मैं सुबा ह पढ़ाओंगा अेंगर साइड एंगल कोड़ कोड इसका मतलब है एंगल एंगल साइड भाईए लिखो सभी लोग लिखो लिखे हैं तो क्या मैं बेवuck provin pink तुम लोग लिखो कोड़ इसका मतलब है कि जो तबस्षार बांकसम होंगे चाहाए वो दो हैं तीन हैं जितने भी हैं उनमें से दो-दो कोण बराबर होंगे और एक बुजा बराबर होगी तब सरवांग समोंगे ठीक है चोटू लिख रहे हो रामफूल गोंड दुर्गे सोनी किरन मोर्या सिवानी आदो आरती आरती जी फोर समेश्टर का मैद पढ़ा दीजिए फिर से आरती जी आप प्लेलिस्ट में कलास है जाके पढ़ लीजिए न काहे को परसान किये प्लेलिस्ट में वीडियो है न ऐसे बा एक आरिफंगल इन्गल राइट एंगल राइट एंगल राइट मतलब राइट एंगल तरौ मैं है रपर होता है यारी बड़ बड़ इंगलीस मुझे इंगलीश की हृति का माती ये दिकत भी होती है इंदी में जानो हाइपोटर इम मतलब करण होता है हाई है हाई पोटिनीस साइड कि इसका मतलब हुआ कि समकोण करण ओर भूजा क्या हुआ समकोण करण और भूजा ठीक है ओक कि किरन मार्या ने एक हार डिस्क्रप्सन भी बता दिया है बहुत अच्छी बात है चलो समकोंड करड़ भूजा अब हम एक एक को explain करेंगे अभी तक तो मैंने देखा कि कितनी कंडिशन में दो थिर्भूज या दो से अधिक तिर्भूज सरबांग सम हो सकते हैं तो वह कंडिशन पांच है ए यस एस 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 और एच यह फाइब कंडिशन या फाइब कंडिशन या फाइब कटीरिया फार कंडिशन आफ ट्राइंगल नोट करिए या फिर स्क्रीन साट ले लिजिए उसके बाद हम आगे चलते हैं ठीक है कि आरती जी बताईए कहां बुक में का कुश्चन नहीं आप नंबर पर संपर्क करिए ठीक है नंबर दिया गया कल दिन में समसर से संपर्क करिए वहां पर आपको बताएंगे कैसे क्या करना है और भी बहुत सारे तरीके आप पढ़ सकते हैं नोट कर लिए मिटा दूं इस सरवांग्सम तिरभूञ चे संगत भाग एक प्रकार सिया समझ लो कि सरवांग्सम तिरभूझ में कौन-कौन से भाग संगत होते हैं संगत मतलब करस्वांडिंग बड़ी तो आज हम लोग यह पढ़ेंगे क्या वीस देखो इधर यहां देखो हैं डलो सी पी सी टी चलो बच्चे आप लोग इसका फुल फाम बताओ किरन महरे आप बताईए मोनु सिंग बताईए सीपी सीटी का फुल फाम जल्दी फर्ट से बताओ मैं आपका वीडियो थोड़ा एक फोन में प्ले करता हूं और मैं खुद देखूंगा कि कैसे दिख रहा है कि इतना अच्छा दिख रहा है चलो जल्दी से निवन कोई भी कमेंट करके बताए ऐसे मज प्रेंट ट्राइंगल ना यही तो इसका मतलब होता है ठीक है चलो फिर हम लोग वड़े आगे विल्कुल नो प्राब्लम गुड़ चलिए आप देखो इधर साइड में इसका मैं स्पेलिंग भी लिख लूँ आप लोग लिखो करस्पांडिंग एफे करस् पांडिंग पांड साफ कैंगूरियंट ट्रैंगल लिखो इधर तो काफी जगा है ना लिख लो जल्दी मैं कमेंट देख रहा हूं सभी कभाई कुछ लोगों के उतर नहीं आय अभी कंगूरियंट आर यूई-एटी ट्रेंगल टी आर आई एन जी ल ए ठीक है करस्वार्णिंग फार्ट आफ का एंगर्वेंट ट्रेंगल यानि की सरवांकसम तिरभुज के संगत भाग अब ध्यान से देखो आप लोग भाई इसमें बहुत कम कमेंट मुझे दिख रहे हैं पता नहीं क्यूं प्रिंस पटेल जी आपका कम दो तिरभुच दिए गये हैं इन्हीं के हम प्रोपरटी पढ़ेंगे ध्यान देना दो तिरभुज दी ये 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 क्या है दो डिये तो त्राइंगल दिए इन अप दयान से देखो भाई बहुत ही प्यार से देखो यह क्या कह रहें दो तिरभुज आJust I'm going to your camera चलो आपका भी आ रहा है चलो ठीक है इन तिर्भूज के नाम है ए वी और सी दूसरा तिर्भूज का कोई नाम अलग रख लो जैसे मालो मैंने फी क्यू और रख दिया अब ध्यान दो आप लोग बहुत ही ध्यान से समझो भाई कमेंट आ रहा है आपका आम बुजया दो ठीक है को कोई बात नहीं हो प्राबलम चाहे जिसकी मोबाइल से कमेंट करो आप चलो अब देखो क्या होगा ध्यान देना अगर यह दोनों तिर्भूज सर्वांग सम है क्या है का इंगुरियंट है का इंगुरियंट जी बोलते ना तिर्भूज ए बी सी यहां पर अगर मैं लिखू सर्वांग सम का चिन बना करके PQR देखो थोड़ा जगा कम है लेकिन मैंने बीच में लिख दिया ठीक है अगर यह दोनों तिर्भूज आपस में सर्वांग सम है सर्वांग सम कब होंगे मैंने कल पढ़ाया है जो बच्चे कल की कलास नहीं देखे वो कमेंट करके उपर नंबर दिया गया उनको पिछली कलास दिखा दिया जाएगा प्लेइलिस्ट में जाओ बच्चा देख लो तो कल जो पढ़े होंगे उनको समझ में आ गया होगा चलिए अगर यह दोनों तिर्भूज क्या है सर्वांग सम है तो क्या होता है यह जो आपका CP CT का नियम क है बच्चा क्या समय कि की एक कोई 2 तिरोज आपस में सर्वांग समय हो के संगत पूज दूसरे तिरोज़ की संगत पूझा के बराबर होती है। संगत मतलब होता है corresponding side मतलब संगत भूजा ठीक है समझ में आया ना पहला रूल कहता है इसमें दो रूल है एक प्रकार से आप लोग लिख लो रूल पहला रूल पहला कहता है कि अगर कोई दो तिर्भूज आपस में सरबांग समझ है तो पहले तिर्भूज की सबी संगत भूजा है दूसरे तिर्भूज की सबी संगत भूजाओं के बराबर होती है कोई बताए कमेंड करके कोई बी फटाफट कमेंड करके बताओ सूरज यादो क्वाल्टी चेंज कर लो बच्छा क्वाल्टी चेंज कर लो 720 पिक्सल कर लो एकदम मस्त दिखेगा हमारे यहां एकदम मस्त दिख रहा है फुल एच्टी में दिख रहा है बाबू ठीक है कोई भी दिक्कत नहीं है यह आपकी अपनी मुसीबत है आप देखो मैं खुद देख रहा हूं यह कैमरा में कम सही लेकिन खुद देख रहा हूं एकदम मस्त दिख रहा है कि देखो बहुत से बच्चों ने जबाब दिया धीरज अभीजय ठाकूर धरम राज प्रिचकांत मिस्रा कुमन परसाद कुमन का नाम बड़ा आजीब साइसलिए मैं नहीं बोल पाता हूं कुमन इनका नाम है चलो तो बच्चा एसी की जो करस्फांडिंग साइड है एसी की जो संगत भुजा है यह जैसे यह इधर है वैसे यह इधर है यह पी आर ठीक है उसी तरह से यह एसी हो गया अब एबी एबी भुजा यह किसके बराबर हो गया आप लोग बताओ चलो जल्दी फटाफट सभी कमेंट करके बताओ भई आसीस अनूप यादो आसीस यादो किरन महर्या छोटू साक्षी मिसरा सभी बच्चे जब आप दो फटाफट देखो इसमें इंक बहर इत्ता जादा सही भर दिया है सब मिस्टेक हो जा रहा यार गडबड़ हो जा रह चलो चलो रेडी हो जाओ रेडी हो जाओ देखो कुल मिला के मतलब यही है कहने का मतलब यह है कि जो CPCT का पहला नियम है, उसमें ये कहता है, कि अगर कोई भी दो तिर्भुज आपस में सर्बांग सम् है, कोई भी दो तिर्भुज आपस में k member है, तो उन तिर्भुज की जो corresponding angle है, वो आपस में सभी equal होंगे, क्या होंगे आपस में equal होंगे, ये सब अगर आप पढ़े रहोगे आगे mathematics के भी question आएंगे exercise 7.1, 7.2, 7.3 में अगर आपको ये rule नहीं पता रहेगा तो दिमाग में पल्ले नहीं पड़ेगा देखोगे लिकिन कुछ समझ में आयेगा नहीं बच्चा हाँ भुजा आयेगा नहीं याद रखना चलो तो ये मैंने लिखा AB AB की संगत भुजा PQ है क्या है PQ एक भुजा बच रही BC BC की corresponding side दूसरे वाले में QR है या फिर इसे RQ भी लिख सकते हो ठीक है विजए ठाकूर आरा समझ में भाईया आराना एकदम मस्त आ रहा है ना बिल्कुल अच्छा दिख भी रहा है कोई दिखकत है नो प्राब्लम चलो नोट करो इसको इतना लिख लो यह पहला नियम हो गया यह पहला नियम हो गया मैं सामने से कुछ सिकेंड के लिए हट रहा हूं जो बच्चे इसे PBR study app में देख रहे हैं वो ध्यान दे क्लास को भई रेगुलर देखो नहीं तो समझ में नहीं आएगा और जो चात्र इसको PBR study app में अगर कलाफ लिए न तो उनको तो फिर कुछ बाती अलग है उनको तो इकठा कोर्स मिल गया होगा धेर सारी कलासे एक साथ मिल जाती है उन्हें तो कुछ करना ही नहीं होता है अगर आप PBR study app में लिए तो ठीक है चलो हो गया तो आगे बढ़ते हैं दूसरा नियम क्या कहता है कि सरवांगसम तिर्भुज के संगत कोण आपस में बराबर होते हैं यह याद रखना मतलब दो काइंगर अगर ट्राइंगल है तो उनके जो संगत कोण मतलब क्या बोलते हैं उन्हें संग लगा दो तो बैटरी ठीक है चलो देखो अब दूसरा यारी तो मिटाना नहीं था चलो में मिटा देरा हूं ठीक है जाने तो आब रूल से कंड देखो इसको मैंने मिटा दिया इसमें ज़्यादा कुछ नहीं था फिलाल मैं फिर से बना दे रहा हूं देखो यह यही तो था ना यह यही तो था क्यों और कुछ था यही था ना मैंने यहाँ पर यह लिखा था कि तिरभूज ABC सरबांग सम है तिरभूज PQRK विल्हू्व जी बिल्कुल सबका कमेंट मुझे दिख रहा है हमांशु जी दिख रहा है विल्कुल दिख आपका कमेंट किरन मोर्रें आपका भी दिख रहा है ठीक करेस्पणनिंग उन्य दूसरा क्या कहता है है यह declined आपको समझने के लिए बाकि ऐसा कोई रूल नहीं होता है जैसे आप समझ जाओ इसका रूल सिकेंड यह कहता है सीपी सीटी से ही कि कि निदो संगत तिर्भुजों में जैसे यह संगत और रिसादंगत नहीं सरवांगसम कि निदो सरवांगसम तिर्भुज में उनके संगत कोण आपस में बराबर होते हैं मतलब करस्फंडिंग एंगल आपस में इकवल होते हैं जैसे मालो यह कॉंड B है चलो बताओ कॉंड B तिरभुज ABC से कॉंड B जो है वो तिरभुज B की वार के कौन से ऐसे कॉंड के संगत है बताओ या मैं ऐसे पूछू कि कॉंड B का एंगल B का करस्पांडिंग एंगल बताओ चलो सबसे पहले कौन बताएगा कीरन मोर्या बीजे ठाकूर प्रिंस पटेल छोटू और ब्रिज कांत और कोई बस इतना ही बाकी तुम लोग भाईया क्या यहां मूवी देखने आयो दर्शन करने आयो हमारा का सब लोग बोला करो ना यार कमेंट किया करो रोहिद ची बहुत अच्छे बेरी गुड आयूस दिनेस आसीस विकास सभी बच्चे उतर दिया करो मजा नहीं आते फिर लाइब नहीं पढ़ाएंगा याद रखना और दूसरी बात यह बीस तीस बच्चे जोड़ोगे तो कलास नहीं चलेगी जादा दिन भाईया कम से कम पचास बच्चे ल जो इसकी जगापे है यह कोण क्यों यह इसका क्या है करिस्पांडिंग एंगल है संगत कोण है ठीक आप कोड़े कोड़े एंगल एक करिस्पांडिंग एंगल क्या होगा बच्चा चलो बता बिटा जल्दी से देखते हैं कौन सबसे पहले बताता है अब इसे एक तिवारी सेरिता यादो जी भहिया आप अपना नाम से ही कमेंट करो ठीक है कोई बात नहीं देखे इसमें सबसे पहले जवाब दिया है भहिया प्रिंस पटेल छोड़तू जी दूसरी नंबर पर हैं बीजे ठाकुर किरन मोर्या आसीस दुर्गेस अभी सेक सभी बता रहें कौन फी या इसी तरह से एंगल सी ये एंगल आर के इक्वल होगा यही था सीपी सीटी का दोनों रूल पहला रूल था कि अगर कोई दो तिर्भुज आपस में सरवांग सम्हें देखो मैं इधर से खड़ा होता हूं तब भी छप जाता है इसलिए मैं उधर चला जाता हूं पीछे तो आप लोग कहते होगे पता नहीं कहां छुपा गए इसलिए मैं सामने से खाली करता हूं कि आप इसको स्क्रीन साट लो यह फिल लिखो जमीर अंसारी बिल्कुल मैं देख रहा हूं आपका कमेंट देख रहा हूं बच्छा ठीक है चलो आप लोग बताना अगर कोई भी समस्या होगी तो वैसे तो मस्त दिख रहा है सही दिख रहा है ना स्क्रीन साट ले लिया करो मतलब मोबाइल का स्क्रीन कैप्चर कर लिया करो लिखा मत करो हो सकता है लिखने में ज्यादा टाइम लगे तो मोबाइल का स्क्रीन कैप्चर कि करो कि अब हेडिंग डालो देखो यह सारा कंसेप्ट सीख लोगे तो चैप्टर साथ की जितने भी कुश्चन है 7.1 7.2 7.3 7.4 सब कर ले जाओगे चाहे आप यूपी बोर्ट से हो या सीबसी बोर्ट से हो सब के लिए इंपॉर्टेंट है मैं इसलिए सब कुछ इंगलीज हि बताता हूं अगर आप ध्यान दो तो और हिंदी में भी बताता हूं तो अगर कोई भी बच्चा सीबसी बोर्ट से हैं इंगलीज मीडियम से तो उसको भी कोई प्रकार की दिक्कात नहीं होनी चाहिए चलो आप क्या है यह हो गया अब हेडिंग डालो हिंदी इंगली दोनो होगे प्रोफरटीज आफ ट्राइंगल देखो तिरवुच जो होते हैं इनके कुछ गुण होते हैं गुण क्या है बहिया किरन मौरे आप सीबसी से हैं जी बिल्कुल बहुत अच्छी बात है मैंने सोचा था कि सीबसी वाले बच्चे इसमें होंगे और इसी वज़ा प्च है ठीक ना तो यह मत सोचना कि मैं आपी लोग को बोल रहा हूं चलो कि इसलिए ट्कलाश 10 में देखो कम बच्चे आते हैं तिरवुच के गुण तिरवुच का पहला गुण क्या है देखो यह सभी परकार के तिरवुच की हम बात नहीं करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट ठी तिरवुच है यार आईसोऀस ना हा लिखो आईसो सेलेष का हिंदी में क्या बोलेंगे जलदी ये इडिंग डालो बाई मुझे जयादा इंगली सिर्क हिंदी आती है रियंगल ट्र रि-a-n g-l-e इसको हिंदी में बोलेंगे सम्धुई बाहु सम्धुई बाहु आदेखो सम्धुई बाहु तिर भूज के कुछ गुण मैं बताने जा रहा हूं ध्यान दो dua side are equal is called isoci retro triangle जी विल्कुल किरण मौर्या जी वेरि गुड करेक्ठ है आपका जो 7 मैं है उस्की इक्व और होती है उन इक्वल साइडिके जो अपोजिट एंगल होते हैं वो बराबर होते हैं कुछ समझ में आया नहीं ना अभी देखो पूर आएगा यह तो मुझे मिटाना नहीं है चलो हम इसको माल ले रहे हैं कि हमारा क्या है यह यह सम्दुवाहुतिर भूजाएं हम इसको माल ले रहे हैं यह सम्दुवाहुतिर भूजाएं यह दोनों भूजाएं आपस में बराबर हैं A B equal A C ठीक है लेट्स ट्रेंगल A B C is a I slash triangle ओके ठीक है जमीर अंसारी बिल्कुल मैं हिंदी में ही बोल रहा हूँ भया यह तो एकात वर्ड इंग्लिस बोलता हूँ मुझे तो इंग्लिस आती भी नहीं है अरे यह तो मैं ट्राइ कर रहा हूँ इंग्लिस बोलने का बस देखो सम्दुवाहुतिर भूजाब देखो कैसे ध्यान दो बराबर भूजा के इसमें लिख लो या चलो लिखो गुण एक प्रपर्टी नंबर वन लिखो प्रपर्टी नंबर वन लिखो फटाफट लिखो बराबर भूजा के बिपरीत बने दोनों कोण बराबर होते हैं इंग्लिस में भी बोलूँगा टेंसान मतले ना लिखो बच्चा थोड़ा फास्ट लिखो देखो समझे लो बस ये दोनों बराबर भुजा हैं इनके जो बिपरीत बने दोनों कोण होते हैं आपस में बराबर होते हैं जैसे देखो ये भुजा AC है AC के बिपरीत यानि आपोजिट आपोजिट मतलब सामने तो जो ये भुजा AC है इसके सामने कौन सा कोण है ये इधर भी है इधर भी है और दूसरी भुजा ये A B है A B के सामने कौन सा कोणा बच्चा C है यानि हम कह सकते हैं कि एंगल V इक्वल एंगल C ठीक है इसको इंगलीज में आप कैसे लिखोगे एंगल आपोजिट टू इक्वल साइड आफ एन आईसरसले ट्राइंगल आर इक्वल देखो मुझे इंगलीज में नहीं आती लेकिन मैं इंगलीज में भी लिखवाऊंगा आपको इंगलीज दोनों लिखो आप ठीक है लिखो इंगलीज में लिखो एंगल आपोजिट टू इक्वल साइड आफ एन आईसरसले ट्राइंगल आर इक्वल बाकी बच्चे समझ गे सीबेसी वाले खुदी लिख लेंगे मैंने आपको बता दिया कि जो यह साइड है एसी और यह एवी एसी के जो अपोजिट एंगल है वी और एवी के जो अपोजिट एंगल है यह दोनों आपस में इक्वल होंगे यह कांसेप्ट याद रखना अभी आगे जब कुश्चन हल करोगे तो आपको इसका यूज करना पड़ेगा इसलिए मैं पहले इसको भुजा रहा हूं अच्छे से कि आप लोग को यह समझ में आ जाए ठीक यह पहला हो गया यह पहला हो गया यह गुड़ नंबर फाइस्ट था अब यहां पे गुड़ नंबर सीकेंड लिखो भईया गुड़ मत लिखना गुड़ लिखना चलो मैंने ऐसा लिख दिया न कि सब यह दर उदर हो गया चलो सीकेंड प्रोपर्टी लिखी आप लोग प्रोपर्टी नंबर सीकेंड जी बिलकुल किरन मौरय ने डिसक्राइब किया बेरी गुड एंगल अपोजिट्व इंग्वल साइड आफ आइसोसलेश ट्रेंगल और इक्वल बिलकुल बेरी गुड चलिए ऐसा ही बच्चे तो चाहिए कि जो कुछ आगे भी खुद से भी तो करें न यह क्या है एक आइसोसलेश ट्रेंगल है दूसरी प्रवटीस की कैती है की जो भी साइड इक्वल होती है जैसे यह याइसोसलेश है संदुबाहू है करेक्ट संदुबाहू है ना दूसरा जैस्ट उसी का इंवर्स होता है इंवर्स जोते हैं मतलब पूल्ट A, C, B, B के बराबर है सम्दूई बाहु है तो दोनों बराबर होंगे आपस में सम्दूई बाहु तिरबुझ है तो दो बुझाए आपस में बराबर होंगी इसी को इंगलिस में ISO slash triangle कहा जाता है तो भाईया आईसे तिरबुझ में का होता है जो भूजाएं बराबर होती हैं उनके सामने के जो कोण होते हैं जैसे कोण B ठीक है और यह भूजा AB बराबर है AC के बराबर है तो AB के सामने का कौण C ठीक है यह दोनों क्या होंगे आपस में बराबर होंगे कोण B चंप कोब सी यानी एंगल एंगल एकोल ऊप स्वारि एंगल बी इकोल सी फिसी बिलकुल अभी किसी कि हुआ चीर हमें यॉड को रहा है कि रन मौर्व बिलकुल यदि एंगल है तो भुजा भी बराबर होगी चीन कर डी है है समझ में आया ना क्या बताया मैंने लिखो यहां पर लिखो किसी संदु बाहुतीरभूज मेंतi हिंदी मीडियम वाले लिखो मैं दो बार बोलूँगा, नहीं लिख पाओगे वीडियो रोग करके, वीडियो थोड़ा बैक करके फिर से लिखना फिर मैं इंगलिज में भी बोल दूँगा, लिखो किसी भी समदू बाहुतिर भूज में बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण भी आपस में बराबर होते हैं किसी भी सम्दुबावतिर बुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण भी आपस में बराबर होते हैं बस यह हो गया इंगलिस पर मीडियम वाले खुदी लिख लेंगे ने उनको समझा दिया कि भाया A, C जो है वो A, B के इक्वल है तो जो A, B का आपोजी टेंगल है C और A, C का आपोजी टेंगल है इसका B ये दुनों आपत में इक्वल होंगे ये दो प्रपर्टी ये बस हो गया इसको कहीं पूछा नहीं जाएगा एक्जाम में हो सकता है या आ अजलब कि बनाते हैं उसको आदमी लोग लगते हैं ये सारी जानी चीजिए पहले इकठा करना पड़ता है तब ही तो मकान बनता है नहीं आइसा तो है नहीं कि हमें मकान बनवाना ह।भाना है तो हम जाके बाइटएगे माकान बनना हैगया चीजिए तो आएख़ह conductíveक्ष इसलिए इसको समझना जरूरी है चले फिर आगे चलो यह आपके प्रपर्टी हो गया और वैसे इसमें अब ज्यादा कुछ नहीं है थोड़ा सा एक चीज और हो भी मैं पढ़ा दे रहा हूं बराबर कौण की सामने की भुजा भी आपस में बराबर होती है यह तो आप लोग सीख लिए हो इंग्लिस मीडियम वाले जो नहीं लिखे वो लोग लिख लें इंग्लिस में भी इसमें एक लाइस्ट प्रपरटी है वो भी आप लोग लिख लीजिए किसी भी तिर्भुज में कौन सी असामानताएं होती है यह इस प्रकार के तिर्भुज का नहीं है रामफूल बच्चा सुबह आठ बजे चलेगा सुबह आठ बजे मैं पढ़ा दूंगा अभी तो यही चलेगा बाद में चेंज होगा टाइम दिवाली बाद मैंने ट्राई कर लिया कोई भी नहीं आता बाद में पढ़ने फिक है दो बजे ना आओ तुम लोग ना तुम ल लाइप पढ़ना है पढ़े और जिनको कहीं और कोचिंग ओचिंग करना है और लोड कैशन तब पढ़े ठीक है चलो कि तिरभूज की में आसामानताई इनकॉलिटी आफ आफ और शरी इनकॉलिटीज इना ट्रेंगल लिए तिरभूज तिरभूज में असामानताई आसमानताई जल्दी हेर्टिंग डालों आप लोग फटाफडलिको आसामानताई देख सब्सक्राइब इंगलीज में सही से लिख लो लिखो फटाफड लिखो आप लोग I-N-E-Q-U-A-L-I-T-I-E-S In Collective in a Triangle In a Triangle 37 वैठे रहुआ है आप लोगा ठीक ना? अडिस्टब ना करो चलो, लिख लिए The angle opposite to the longer side is larger जी बिलकुल, सही का आपने Angle opposite to longer side is larger बिलकुल, सही कमेंट के आपने देखिए कैसे जैसे अगर मैंने दो तिर्भूज बना लिया एक तिर्भूज ये है ये इसके नामकरण मान लिजीए मैंने कर दिया A, V, C ठीक है? और एक ट्रेंगल आप और बना लो इदर साइड में समझने के लिए अभी इसका भी यूज होगा तो आप देखना इसका नामकरण आप कर लो V, Q and R ओके? इतना समझ में आपको अब आप ध्यान दो कैसे क्या करना है? समझने की कोशिस करो भाई इकास कुमार काय को मूँ बना रहे हो चार तरफ को या चलो जल्दी इसको करो मैं सामने से थोड़ा सा इधर हो जाता हूं उधर पक्छाई पड़ती ना आप देखते हो मैं उधर खड़ा रहता हूं थोड़ा उधर कम दिखता है है ना तो अब इसमें हम लोग क्या देखेंगे देखो यहां पर पहले मतलब की चीज़ समझो बड़े कोण की सामने की भुजा हमेशा बड़ी होती है यह पहला रूल है मतलब इसमें जो समझना है ऐसा मनता है जो है वो चीज़ समझो लिखो एंगल अपोजिट टू लांगर साइड इज लारजर ठीक है लिखो एंगल इंगलिस मीटे माले लिख लेना आपना बोलने से ही मतलब है ना क्या लिखोगे एंगल अपोजिट एंगल आपोजिट टू लांगर साइड इज लारजर देखो पहले मतलब समझो कहने का यह मतलब है कि जो बड़े कोंड की सामने की भूजा है वो हमेशा बड़ी होती है अब इसमें अगर आप अनुमान लगाओ तो सबसे बड़ा कोंड कौन होगा भया यह लेटा हुआ है य यह कोंड हमेशा क्या होगा भई ऐसी सितिम जैसे दिख रहा है यह चोटा होगा और यह भी क्या होगा बच्चा छोटा होगा यह निस सबसे बड़ा कोंड क्या होगा यहां पर सबसे बड़ा कोंड क्या होगा यहां पर हमारा कोंड भी सबसे बड़ा कोंड होगा ठीक है त यानि कोंड जो B है इसके सामने की बुजा AC है तो इसकी सबसे जो बड़ी भुजा होगी क्या होगा याद कर लो इसको समझ लो बस याद निकरना लिखना भी नहीं कि वाल याद रखो बस या फित लिख लो अपने हिसाब से जैसे भी मैं समझा दे रहा हूँ बाद में आप इसको वीडियो दोबारा देखना भी जब लाइब खतम हो जाएगा अपने दिमाग लगा कि खुद से लिख लेना कैसे लिखना है ठीक है तो बड़ी भुजा क्या हो जाएगी AC और इसमें बड़ा कोंड क्या हो जाएगा B ठीक है समझ गए नहां ये पहला होगा किशिप इसे तरह से जोटे कॉंड के सामनी कि भुजा हमेशा क्या सा क्या होगी जोटी होगी ठीक है छोटे कोण के सामने की बुजा हमेशा क्या होगी छोटी होगी ये चीज भी आप समझ लो इसमें सबसे छोटा कोण आपको कौन सा दिख रहा है भाई जो भी होगा अगर ये कोण सबसे छोटा है देखो यहाँ पर मैंने नापा तो है नहीं जैसे कि मैं मानलो अंजात के लिख देता हूँ और तिर्बुज की तीनों कोणों का यह 180 ही होता है 60 बचा है तो तो मानलो यह 40 है और यह 20 है ऐसा नहीं कि बड़ा-बड़ा लिख दोगे बढ़ा-बढ़ा के ठीक है तो सबसे छोटा कोण क्या है ए है सबसे छोटा कौण ए है तो भाई अगर कहा जा तिर्भुज की सबसे चोटी बुजा क्या होगी तो आप बिना कुछ लगाए बिना कुछ हल कि ये बता देना कि अगर इन तीनों तिर्भुजों में ये कंडिशन है ये 120 है ये 40 है 20 है तो इसमें सबसे चोटी बुजा 20 होगी क्या होगी इसके लिए कारण क्या होगा इसके ल वालों में तुमलों को याद रहना चाहिए ठीक है है यह हो गया आगे देखो ये तो मैंने पढ़ा दिया आगे क्या था हाँ जैसे अभी आपने पढ़ा उसी का just opposite उसी का just opposite just opposite क्या कहता है कि किसी भी तिर्भूज में किसी भी तिर्भूज में जो सबसे बड़ी भूजा है सबसे बड़ी भूजा उसका अपोजिट एंगल हमेशा सबसे बड़ा होगा क्या होगा सबसे बड़ा होगा यानि तिर्भूज में सबसे बड़ी भूजा का अपोजिट एंगल अपोजिट मेंस होता है सामने का जैसे आपने सुना होगा कहते हैं मालोमोहित mobiil.com अपोजिट to kenra bank हेसे लिखा रमापड़ के शामने का मतलब नहीं सबसे बढ़ी भूजा से भाथ हैं यही दूजर लोग है पिर इसमें सबसे व्था कौन होगा बीना नापे बिना किसी रूल के बताओ आखो बंद करके चलो बताओ क्या होगा हाँ सम्मुख बिल्कुल ठीक है सही का आपने हाँ कौन क्यों बिल्कुल क्या होगा एंगल क्यों यानि सबसे बड़ी जो भुजा है पी आर उसके सामने का जो कौन होगा क्यों वो सबसे बड़ा होगा क्यों अभी जो मैंने ब पताया नो से छोटा होगा सबसे छोटा होगा इस में देखो ना पलोग सबसे छोट जोटी बुजम कौन है मढंची सबसे छोटी भुजम है इसको मनेchen लिए या साथ सेन्टीमीटर है यह यह नौ है और यह 8 cm है तो ऐसी स्थिती में सबसे छोटी बुजा QR बन रही है तो QR के सबसे जो छोटी बुजा इसके सामने का कौन P ये सबसे छोटा होगा तो याद रखना ये क्या है सबसे छोटा कौन है इसको चाहे तो आप लोग अपने हिसाब से लिख लो और चाहे तो फिर ना लिखो लेकिन आपको याद रहना चाहिए ठीक है ये तिर्बुज की असामानताएं है ये तिर्बुज की क्या है इनिक्वल्टीज है समझ गए न यानि किसी भी जो तिर्बुज में सबसे बड़ी बुजा के सामने का कौन सबसे बड़ा होगा ठीक है जैसे यहाँ पने बताया सबसे बड़ी बुजा के सामने का कौन सबसे बड़ा होगा सबसे छोटी बुजा के सामने का कौन सबसे छोटा होगा सबसे बड़े कौन के सामने की बुजा सबसे बड़ी होगी और सबसे छोटे कोण के सामने की बुजा सबसे छोटी होगी यही चार बातें आप सीखे हो इस चित्र से है ना आपकी यह क्लास लाइब होती हर दिन यूटुब पे विल्कुल फ्री होती है कब होती है सामको साथ बजे से आठ बजे की बीच तो क्या करेंगे हम लोग कुश् अभी लेट नहीं है ठीक है चलो एकार मिनट लेट हो उसके लिए सोरी इधर साइड बच्चों आप लोग फिकर बनाओ एकसर साइज सेबन पॉइंट वन क्लाफ नाइंथ एंसी आर्टी मैफमेटिक्स इसमें चित्रा ऐसे बना लो आप लोग जैसे आपके किताब में बना है न देखो आएसे आपके किताब में बना यह यह चित्रा बनालो और जो बच्चे किताब लिए वो भी बनाएंगे काउपी में नहीं बना ओगे वे समझ में नहीं आएगा मजा नहीं आएगा ठीक है अब देखो समझने की कोशिष करो एकसर साथ समलू एक है यह कुष्ट गीता चौधरी जी मैं देख पार हूं आपका कमेंट सलमा चौहान जी बिल्कुल सभी का कमेंट आ रहा है तो बच्चों आप कोईस्चन पढ़ते हैं ध्यान से सुनना कोईस्चन पढ़ रहा हूं किताब में है पेज नंबर 143 है अगर आप NCRT लिये हैं तो फिलाला प्रस्णवली देखो बस कहरा कि चतुर्भुज ABCD में क्या है एक चतुर्भुज दिया है एक क्वाड्रेटल दिया है कहरा कि चतुर्भुज ABCD में AC बराबर AD क्या कहरा है AC बराबर AD तो बच्चा यहां पर AC भुजा AD के बराबर है मैंने देखो यह लाइन खीज़ दिया मतलब यह दोनों क्या है बराबर है आगे देखो क्या कहता है AC बराबर AD और AB कोण एको सम्दुभाजित कर रहा है यह भी कह रहा है कि AB जो यह है ए बी ये रेखा ये एंगल ए को समद्विभाजित कर रही है मतलब देखो ये इंटरसेक्ट कर रही है बीचो बीच में आ करके ये मतलब दो पार्ट में बांट दे रही है उसको ना कोण एको समझने की कोशिस करना ऐसे नहीं आने वाला किताब नहीं होगी किताब कुष्ट्र लिख दूँगा ठीक है आगे सुनो क्या कहहिए वीभाजित करती है जैसा के इस चितर में दिखाया गया है तो कहरा कि दिखाईए दिखाईए मतलब देखो कि अस तिरभूज एवी सी सर्वां सम ए मतलब का इंग्रियंस है तिरभूज A-B-D-K A-B-D-K यह दिखाना है मतलब हमें यह क्या करना है प्रोब करना है ठीक है और आगे क्या कहरा धियान से सुनो आगे कहरा B-C और B-D के बारे में आप क्या कहेंगे यानि यह भूजा जो है B-C और यह B-D फिर से देखो यह BC और यह BD के बारे में आप क्या कहेंगे जी बिलकुल बहुत अच्छे यह से यह से यह का उंग्रेंस है बिलकुल किरन मौर्य ने बता दिया बहुत अच्छे बेरी गुड तो देखो बच्चों अब हम इसको हाल करेंगे यहां पर सलूसन यहां से स्टार् फिर से देखो a b c दूसरा एक तिर्भूज है a b d दो तिर्भूज दिये गए न तो आप लोग लिखोगे तिर्भूज a b c और हम हिंदी में लिख रहे हैं आप लोग इंग्लिस में लिख लेना चाहिए तो तिर्भूज a b d c ठीक है यह फिर में लिख लो जाद आच्छा रहेगा ठीक है अब देखो इसमें क्या-क्या दिया है ध्यान दो इन दोनों तिर्भूज़ों से इसमें देखो बच्चा a c equal a d है b क्या कह रहा है a c equal a d क्या है a c equal a d यह यह भुज़ा a c a d के बराबर है ऐसा क्यूंब है क्यों क्यूंकि कुश्चन में दिया है किताब नहीं तो किताब ले लो ncrt की ठीक है ncrt बुक से यह बीच में रीजन लिखोगे इंग्लीज में लिखो गे गिवन हिंदी में लिखोगे बच्चा दिया है ठीक है क्या लिखोगे दिया है मिश्टर अनंत पांडे देख रहा हूं आपको अम्बु जी आदव आप भी जुड़े हो ठीक है चलो यह क्या दिया है और देखो यहाँ पे क्या दिया भाईया और क्या दिया है अच्छा आप यह गेस करो तो बच्चा जो कॉण ए बन रहा था मानलों अगर कॉण ए 30 अंसका बन रहा था तो यह जो रेखा पीच में एभी आ रही है यह को आधे-ाधे में काट दे रही ना वाई दो पार्ट में बाट रही ना किताब में कुईश्चन में भी कह रहा क्या कह रहा है कि जो एभी है रेखा एभी कॉण एको सम्दूभ भाजीत कर रही मतलब आधे याथे बाट दे रही तो आप लिखो किया कोड़ CAB देखो CAB ठीक है कोड़ CAB मतलब हमें एक ही बात कर रहे हैं कोड़ CAB equal हो जायेगा DAB क्या हो जायेगा बच्चा DAB यह दोनों कोड़ सलबब बराबर हो जायेंगे बराबर क्यों हो जायेंगे फिर से इक बार समझ लो CAB बराबर हो जायेगा DAB क्योंकि यह जो कॉन्था यह आधा अधा बड़ जा нед में से ठीक है इसलिए क्या यह यह बराबर है आप कंसेप्ट वाले पाइट जो बच्चे नहीं देखे जरूर देख लेंगे दो दिन मैंने कंसेप्ट सिखाया ता निथी पल्ले नहीं पड़ेगा पीछे की दो कलास जो नहीं देखे उनको नहीं समझ में आएगा ठीक है समझी भाजित कर रही है आता हां दोनों कौन बराबर होंगे लिख दो समझी भाजित करती है अता दोनों कोंड पराबर होंगे ठीक है बिसेक्ट एंगल जी बिल्कुल A B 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 लो दस मीटर लंबार बीच से कड़ दो पांच-पांच हो जाए वह ऐसे यह कर रहा ठीक है और क्या बच्चा यहां पर हाप लिख सकते हो जो एवी बराबर एवी अब काओगे यह बराबर एवी का है देखो यहां पर ध्यान दो अगर हम तिरभूज एवी सी लेंगे यह तिरभूज एवी डी लेंगे तो एक रेखा दोनों में common है उभय निस्ट है इंदी में बोलेंगे कौन सी यह एवी वाली बता बच्चा यह क कामन है कि नहीं कामन है यह दोनों में यूज हो रही चाहे तो ABC लोगे या फिर ABD लोगे दोनों में यूज है ना ब्रेकट में रीजन लिखो गया आप दोनों बराबर क्यों है लिख दो कामन है क्या है यह दोनों में सब में कॉमन है ठीक है है हो गई कहानी पूरा हो गई क्य क्या क्या करना था हमें कह रहा था कि इसको सिद्ध करो यह दोनों सर्वांग समय का इंगुरियंस है भाईया जो बच्चे कांसेप्ट सीखें उनको पता है यहां पर हमारी दो रेखाएं बराबर हो गई और एक कौन बराबर हो गया आता है जिसे साइड बोलते हैं रेखा नह डीशलब सर्वांग सम ट्रेंगल ओडीड कैसे होगा पता है रेक्ट में लिखो एसीस ए रूल से स्से इंग्लिस में लिख लो आइए hon रिकाए एज अश्य फिर का लिखोग वहां sas ओके सोरी देखो sas ठीक है देखो देखो जैसे जैसे यहाँ पर बना है वाई से लिखोगे भाई पहले हमने side equal किया फिर हमने कोड equal किया फिर हमने side equal किया यानि पहले क्या side मतलब yes फिर angle मतलब a और फिर से side मतलब yes तो क्या हो जाएगा rule sas मतलब हिंदी में बोलेंगे भूजा कोंड भूजा हरवांग समता नियम किया आसी सुपध्या जी बलकुल राइट by the car अट चैस यह तो हो गया इसमें एक कूर्ष्चन और भी कह रहा था सोनी जी आपका भी कमेंट में देख रहा हैं उनी लाइब को यह देखो यह तो एक कुश्चन था इसमें कोश्चन और भी कर रहा था वह क्या कह रहा था रोही सकते हैं बताई कल आपने पढ़ा होगा सीपी सीटी रूल पढ़े हो कि नीगल बताओ इतना लिख लो या फिर स्क्रीन साट ले लो तो मैं दूसरा पार्ट इसमें का करता हूं जल्दी करो हो गए ना चलिए आप लोग इसका स्क्रीन साट ले लिया करो तुरंट फटा फट ठीक है देखो भाई कल हम लोगों ने सीपी सीटी नियम पढ़ा था कल यही पढ़ा था पूरा-पूरा जिसका मतलब क्या होता है आप मतलब आप जानते हो न वह क्या पढ़ाया था मैंने हिंदी में गुछ आध्य आप लोगों को कि नहीं याद एक को नहीं हो पूरा दे संगत पढ़ाया नहीं था मैंने कर्स्पान्डिंग अगला इसमें next कहे रहा है थोड़ा सा वो क्या कहे रहा है कि भुजा कौन सी भुजा BC और BD के बारे में आप क्या कहेंगे आप लिखो लिखो BC बराबर BD दोनों भुजाएं बराबर हैं क्यों बराबर हैं कोई टक में लिखो बच्चा by CPCT वर्टिकली एपोजिट हैं बिल्कुल कोई कमेंट कर रहा है यासी सुपाध्या जी बिल्कुल यह दोनों क्या हैं बराबर हैं क्यों देखो नियम लिख लो शर्वांग्सम तिर्भुज की संगत भुजा बराबर होती हैं हिंदी में पढ़ा रहा हूं मैं चुकी तो इसलिए लिखो सर्वांग्सम तिर्भुज की संगत भुजा संगत भुजा मतलब होता बच्चा corresponding side, ठीक है, corresponding side, यानि कि congrience triangle की corresponding side equal होती है, बस हो गया पहला question, बात समझ में आई, सभी बच्चे NCRT book लेके बैटना, बिना book के कोई नहीं पड़ेगा, क्योंकि question हम कभी-कभी नहीं लिखते हैं, तो आपको दिक्कत हो सकती है, कच्चा नो की NCRT गड़ित, exercise 7.1, प्रश्णावली साथ समलो एक, सवाल नमबर एक था यह, आच्छा मुझे एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चों के पास book नहीं है, NCRT की book कितने लोगों के पाफ नहीं है, जल्दी बोलो yes, जिनके पास book नहीं सिर्फ वही बोलेंगे बाकी कोई नहीं बोलेगा, अगर कोई बोलेगा तो ब्लॉक कर देंगे याद रखना, जिनके पास नहीं है सिर्फ वह नो बोलेंगे बस, बाकी कोई नहीं बोलेगा yes, ठीक है, किवल नहीं बोलो बस, भाई यह देखो किसी के पास नहीं है क्या, अच्छा देखो जिनके प कम्पलीट हो गया तो बच्चों जिनके पास बुक नहीं भाई किताब ले लो आप लोग और किताब अगर नहीं है तो मैं पढ़ता हूं कुईस्चन सुन लो एक बार लाइश्ट में फिर से मैं पढ़ते रहा हूं चलो खतम तो हो गया है कुईस्टन देखो कहरा की तिर्भूज ABCD में भुजा AC बराबर भुजा BD यह दिया है AC बराबर AD दिया है क्या दिया है AC बराबर AD और AB यानि यह रेखा AB कौण A को सम्दूभाजित करता है कौण A को क्या करता है विस्यक्त करता है सम्दूभाजित करता है तो दिखाए कि तिर्भूज ABC और तिर्भ सर्मनांग साम है के जैंप चार एक करें पुछ रहा था कि बीसी और बीडी के बारे में आप क्या कह सकते हैं कि disappoint isलेटिकल चाहिए एक तरह सही बात है डेखो पहले हिंदी वाले समझते हैं आपको अ कह सकते हैं छूकि हम पता हमने सिद्ध कर दिया कि तिर्भूज ABC और ABD सर्वांग सम है तो अगर कोई दो तिर्भूज सर्वांग सम होते हैं तो क्या होता है उनकी संगत भूजाएं आपस में बराबर होती है ठीक है है हो गया चलो यह कुश्चन क्या है ABCD एक चतुरभूज है जैसे जैसे पढ़िए वसे चित्र में देखिए बंगल में फिगर बना है ABCD एक चतुरभूज है यह देखो ABCD चतुरभूज को इंगलीस में क्या बोलते हैं क्वाट्रेटर बोलते हैं न कमेंट करके बताना सावी ठीक है आगे कहता है जिससे यह जिसमें ABBC के बराबर है क्या है जिसमें ABBC के बराबर है जी पंकर जी बिलकुल एकदम राइट टाइम कलास होती हर दिन मतलब साथ वजे से होती है किरा जिसमें ABBC के बराबर है सवाल में देखो AB मतलब यह बुजा जो है AB वो BC के बराबर है यह BC ठीक है अब ध्यान दो इसमें आग लोग सवाल थोड़ा सा गलत लिखा था Ad Bc के बराबर है वाबू कौन A D किस के बराबर है Bc के बराबर है आगे देखो क्या कहता है सब कहे रहा कि कौध D a V CVA के बराबर है, कौन सा कौन? ध्यान से देखो, एंगल DAV DAV, फिर से देखो, DAV मतलब ये आला तिर्भुज जो है, इसमें ये कौन कहा रहा है, किस के बराबर है? CVA, ध्यान से देखो, CVA, मतलब इस के बराबर है एक परकार सी, समझे लो, ये कोण, इस कोण के बराबर है, पहले सवाल समझे लो, कि तो समझ में आएगा नहीं, तो समझ में नहीं आएगा, और जो बच्छे concept नहीं सीखे हैं, जैसे संगत कोण क्या होता है, जैसे corresponding angle बोलते हैं, counter कोण क्या होता, alternate angle, वो introduction वाला वीडियो जर B, A, C के समानतर है कौन सा? A, B, C तो बच्चा देखो A, B, C ये तिर्भुज, मतलब जो यहाँ फिलाईन आई है बीच से और इधर वाला A, B, C, ये समानतर है किसके भाई B, A, C की तो बच्चा B, A, C दोनों की चील लिखा है क्या? A, B, C और B, A, C है देखो मैं कुष्चन एक बार मिला ले रहा हूँ कुछ अलग लिखा है क्या? A, B, D है भाई साहब क्या है? D है, देखो कुष्चन पता नहीं है कैसे अतलब मुझे मिल गया A, B, D अब देखो A, B, D यानि ये जो तिर्भुज, उपर वाला ये किसके कैंगुरियंस है? नीचे वाले की आप समझने की कोशिस करिये, ठीक है? देखो, एक बार आप लोग फिगर फिर से देख लो क्या कहरा कि A, B, D हमें सरवांग समसिद्ध करना है B, A, C की एक बार फिर से देख लो, फिगर देखो A, B, D मतलब ये फिगर जो उपर बन रहा है एक बार मैं लाइन दोड़ा देता हूँ, देखो A, B और ये D, ये, जहाँ जहाँ हमारी पैंट जा रही है ये, इस फिगर को कहरा कि कैंगुरियंस सिद्ध करो किसके? B, A, C की अब B, A, C कहा है? B, A, C मतलब ये तिरभूज इधर वाला अब आपको समझ में आया होगा मैंने क्या किया, इनको दुबारा फे एक बार रिपीट कर दिया तो आपको समझ में आगया होगा कि ये तिरभूज इस तिरभूज के कैंगुरियंस सिद्ध करना है और ये भी बताना है कि B, D जो है वो A, C के बराबर है ये सिद्ध करके दिखाना है ये भूजा B, D ये A, C के बराबर है यानि ये लंबी वाली भूजा इसके बराबर है तो सिंपल सी बात है अगर हम दोनों को कैंगुरियंस सिद्ध कर देंगे तो पहले तो इनको सरबांग समसिद्ध कर लो बस इतनी सी बात है बच्चा चलो लिखो तिरभूज ABD में ABD में इससे हम क्या करेंगे solution करेंगे लिखो तिरभूज ABD में देखो ABD में हमें क्या-क्या दिया ध्यान दो ABD में इसमें देखो सबसे पहले जो दिया है question में करा ABBC के बराबर है ADBC के बराबर है बच्चा लिखो AD बराबर BC ब्रेकर्ड में लिखो दिया है हिंदी में English में लिखो given और चीज दिया है वुका दिया है ये लिखो कौण DAV equal angle CVA कौण DAB Con CVA कौन बोलो angle बोलो मतलब इक है न आगे देखो और क्या दिया है आगे एक चीज ये है बच्चा कि हम AB equal BA कर सकते हैं कौण सा AB equal BA वो कहे कर सकते हो कहे कर सकते हो बई क्यों इस लिख कर सकते है क्योंकि जो ABD है उसमें भी देखो AB यूज हो रहा है और जो जिवार्ण सकते हो क्यों रिजन लिख दूब्रेकर में कॉमन है क्या है कॉमन की हिंदी बड़ी खतरनाक है इसे उबहटनिस्ट बोलते हैं थीक है इतना हो गया बस हो गया यार सबसे आसान सवाल था ये क्यूं देखो आपको मिल गया यह दोनों भुजा बराबर है पहले से ही दिया है कोड़ एक बराबर था पहले से दिया था एक भुझा मैंने बराबर सिद कर दिया क्योंकि कोमन थी अब यह क्या हुआ भुजा कोड़ भुजा इसे लिखोगे आता हां तिर्भुज ए वी डी का इंगुरियंस चिन लगा दोगे का इंगुरियंस का भाई ये थोड़ा सा अच्छा से बना लो का इंगुरियंस का चिन जो है थोड़ा सा मुझसे गंदा बन गया है देखो ये ऐसे ऐसे दो लाइन खीचो गए एक ऐसे ठीक है वी एसी सिद्ध हो गया कोश्टक म बोलोगे भूजा कॉण भूजा नियम से ये दोनों गया ठीक इसमें कत पारट वच्छा इसको कर लो शिकेंद पार्ट कैसे करेंगे ध्यान दो इसको तो यहां साइड में नीचे कर सकता हूं थोड़ी सी जगा दिख रही कर सकता हूं ना चलो देखो इसको next page में करेंगे आप लोग screen सर्ट ले जल्दी से उतार लो मैं अगले page में करूंगा जल्दी कर कर ये बहुत जल्दी fast करिए ब करिये देखो पंका जी बहुत परिसान है अंकीता सिंह और कौन है मानीस मानीस और ये मोहीत ये बिल्कुल आप सभी के कमेंटारे में देख पा रहा हूं लेकिन आप पढ़ाई प्रियान दो भाई इसलिए मैं किसी का नाम नहीं बोल पा रहा हूं भी मैं आपको नंबर दे दूंगा आप उस पर संपर करना चलिए नेक्ट पेज हमारा रेडी है दूसरा हमें सिद्ध करना है कि BD बराबर AC है तो इसे लिख लो इसमें कुछ करना ही नहीं सिकेंड वाला लिखो BD equal AC का है लिखो BY CPCT CPCT पढ़ाया था ना भई CPCT क्या है लिख लो CPCT मतलब जानते हो सरभांगसम तिरभूज की संगत बुजाएं बराबर होती है हिंदी में लिख लो इंगलिस मीडिया मोले समझ गए CPCT क्या है हिंदी मीडिया मोले लिख लो सरभांगसम तिरभूज की संगत बुजाएं बराबर होती है अगर हमारा तिर्भूज A, B, D ये तिर्भूज B, A, C मतलब इसके सरवांग सम है तो इसकी जो भूजा है ये common है दोनों में इस वज़ा से क्या हुआ हमारा जो एक congruet बन गया हमने अभी prove करके दिखा दिया और अगर दोनों सरवांग सम है तो इनकी जो corresponding side होती है संगत भूजाएं वो बराबर होती है इसलिए बराबर हो गया अगला कह रहा कि इसको क्या करना भई इन दोनों को भी बराबर करना है का हाँ B, A, C इन दोनों को क्या करना है सिद्ध करना है बराबर न मतलब A, B, D A, B, D मतलब ये कौन और ये कौन भाईया क्या है संगत कौन है यार लिख दोना इसको भी लिखो तीसरा एंगल A, B, D इक्वल एंगल V, A, C ब्रेकट में लिखो कोईश्टक में लिखो बाई C, P, C, T बाई C, P, C, T ये C, P, C, T क्या है पता है आपको जो मैं इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ाया था इस्टार्टिंग में उसमें पढ़ा दिया हूँ नहीं पढ़े हूँ तो कमेंट करके बताना अभी नंबर दिखा दूँगा उसपे संपर करना आपको वीडियो दे दिया जाएगा ये C, P, C, T क्या इसके बारे में आपको बता दिया जाएगा ठीक है हिंदी मीडियम और लिख लेंगे कारण ये दोनों बराबर क्यों है लिख लो सरबांगसम तिर्भूच के संगत कोण बराबर होते हैं सरबांगसम तिर्भूच के संगत कोण किने पहले यह बताओ बच्छे तो सभी बच्चों के पास किताबें होंगी ना NCRT वाली नहीं है तो बताओ कि नहीं है चार नंबर कराएं ना चलो तो चार नंबर का यह फीगर बना है बच्चा देखो यह क्या कहता है कुश्चन पहले पढ़ो आप सभी पढ़ेंगे कुश्चन द्यान से कहरा कि यल और यम दो समानतर रेखाएं हैं यल और यम यह रेखा यल और यह रेखा यम यह दोनों क्या है पैरलल लाइन है ध्यान देजिए रेखा यल और रेखा यम दो समानतर रेखाएं हैं आगे क्या कहता है के रहा किप्यों एक यूग मोँ इसको पर्ति छेलित करता है यानि ईल और यम का जो समानतर रेखाएं हैं दोनों को प्यों का एक यूग मतलब एक जोड़ा इनको क्या का कर रहा है पर्तिछेहदित कर रहा है थीख है क्या कर स्थाटभत कर राहे हैं एक रहए सटरडे को पढ़ाया था सदर्डे को पढ़ाया था संड़े को नहीं पढ़ा जाता थीख है तो समझ गए धीयल मुआ यम दो समंतर दिगई हैं जिनको और क्यों के स्थार युग में इंटरसेक्ट बोलेंगे ना इसको आगे देखो क्या कह रहा है आगे कह रहा कि दिखाईए मतलब 10 आईए यानि सिद्ध कीजिए कि तिर्भूज A B C C D A दोनों सरबंगसम हैं तिर्भूज A B C और C D A दोनों सरबंगसम हैं तो भीया इसमें से एक लाइन आई है यह ऐसे बन आई है ठीक है। और बच्चा यहां पर D lिखा है तो देखो अब पूरी कहानी क्या होती है। द्यान से समझो, यह जो C लिखा है ना यह यहां नहीं है भाइसाब है यह c यहां है और यह B यहां है यहां आप समझने की कोशिज करिए यहां पर ट्रेंगल बन रहा है ना ठीक है अब देखो कोशिज करो समझने की चुकि यह बहुत आसान नहीं है हाँ बहुत मुष्किल भी नहीं है अगर आप ट्राइब करोगे तो सिंपल सा है आ जाएगा अब सुनो कहरा कि दो समांतर रेखाय दी गई है एक रेखा का नाम यल है दूसरी रेखा का नाम क्या है यन है एक का यल है दूसरे का यम है और इन दोनों रेखाओं को एक रेखा का यूगमु पी और क्यू यह दोनों क्या कर रहा है इनको परतिछे दित कर रहा है तो कहरा सिद्र कीजिए तिरभूज ए बी सी यानि ए बी और सी यह जो तिरभूज बन रहा है ठीक है यह यह ए बी सी कि सी डी एक क्या है सरवंग समय का इंग्रियंस है समझ में आया ना समझ में भाईया मिश्टर मनोज जी पहले सुरू से पढ़ोगे कि डारेक्ट आसमान चले जाओगे अरे पहले सुरू से पढ़ो यार हां चलो तो क्या करोगे आप लिखो तिरभूज ए बी सी और सी डी ए म यहां साइड से हम लोग हाल करेंगे कुरिश्चon आपके बुग में है कुरिश्च देखो लिखो तिरभूज ए बी सी और तिरभूज सी डी ए में इंग्विज दियुम और लिखेंगे इन ट्राइंगल ABC and CDA ठीक है इसमें देखो क्या दिया है आपको दिख रहा बच्चा वो क्या दिया है DAC और BCA बराबर है कौन DCA किसके बराबर है DAC की देखो DAC AC यानि यह कौन जो है बच्चा दिख रहा है ना यह कौन A किसके बराबर है यह BCA के BCA का मतलब जान रहे हैं तुम लोग अरे यार यह BCA यह बोलो होगा की नहीं जो लोग alternate angle पढ़े हैं एक आंतर कोर पढ़े हैं उनको पता होगा पढ़े हो ना एक आंतर कोर की नहीं पढ़े हो alternate interior angle अब यहाँ क्या लिखोगे बच्चा यहाँ पे लिखो angle D A C equal D A C equal क्या लिखोगे दूसरा वाला कोर बी सी ए BCA कारण क्या है कोश्टरंग में लिखो alternate interior angle हिंदी में लिखोगे अंताह आंतरिक कोर क्या लिखोगे इंगलिस मीडियम वाले लिख लेंगे alternate interior angle इंगल इंगलिस हिंदी दोनों में लिखवा रहा हूं इंगलिस मीडियम वाले लिखेंगे alternate interior angle इसलिए बराबर है चूपकी यह जो कोर बन रहा है जिसे मैंने आपको कहा था D.A.C. क्या D.A.C. और B.C.A. ये दोनों इक आंतर कोण है अन्ता इक आंतर कोण है इसलिए क्या है बराबर है ये रिजन हो गया ठीक है बाई अल्टरनेट इंटिरियर एंगल जी बिल्कुल बहुत अच्छे नीरेच कुमार बेरी गुड इंग्लि इस मीडियमवाले सब बच्चे समझधार होते हैं ज्यदाल atra नहीं पढ़ता है हिंदी मीडियमरले भी समल ऑते हैं असनी ग्रवा होते हैं लेकिन उनको ठोड़ा लिख्वाना पढ़ता है चलो आगे चुक्छष ऑमें क्या करना भाई साह तीरभूज ABC ABC और CDA को सर्वांगसम सिद्ध करना है तो इसके लिए हमें कम से कम या तो हम दो कौण एक भुजा को बराबर दिखा दे या दो भुजा एक कौण बराबर दिखा दे या तीनों भुजाओं को बराबर दिखा दे भाई जो बच्चे इसका इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखे वो जरूर देख ले कि तिरभुज किन किन दसाओं में सर्वांगसम होता है तो हम उन दसाओं को यहाँ पर बनाएंगे ला करके तभी तो सर्वांगसम सिद्ध कर पाएंगे न यार तभी तो कर पाएंगे न और जो दो कॉंड बच रहे थे वह क्या है ढले ठीक है जो नहीं मिलेंगे बतादे न चलो देखो B、 A、 C B、 A、 C यानी यह कॉंड यह कॉंड जो A वाला है बच्चा और एक दूसरा कॉंड कॉंड पाइंगे dca आप कह सकते हैं इसको क्या कह सकते हो dca मतलब यह वाला कौन भी आपस में बराबर होगा देखो बराबर क्यों होगा क्योंकि यह भी अल्टरनेटिंग की रिये इंटीर एंगल है लिखो एंगल बीएसी इकवल एंगल dca लिखो dca रिजन लिखो by alternate interior angle ठीक है by alternate interior एंगल हिंदी में लिख लो अंताहा आंतरिक कोण जो उपर था वही वही रिजन है अंताहा आंतरिक एक आंतर कोण यह देखो हम पहुँच रहें काफी करीब क्यों पहुँच रहें क्योंगी हमें सरवांक समस्षिद्ध करना है हमने दो कोण आपसमें बराबर कर दिये सिर्फ एक बुजा और बराबर कर दें तिरभुच सरवांकसम सिद्ध हो गया हो गया ना सिद्ध हो गया ना भाईया मिश्टर नीरज कुमार मोनिका जैन कीरन मोर्या प्रियंका मनोज कुमार आरा समझ में सभी बच्चों को आरा ना ध्यान पूरवक देखिए नहीं आएगा रिपीट करिए मैं फिर से समझा दूँगा बेलकुल टेंस अनमत लेना रेगूलर देखिए कलास को कोई वीडियो छूटने न पाए ठीक है प्रले लिस्ट में सारा वीडियो उपलब्ध है जो बच्चे पीछे का नहीं देखे वह जरूर देख लें क्योंकि बच्चे अगर पीछे वाला पाट नहीं देखोगए तो ये समझ में नहीं आएगा इसलिए आप रेगूलर और सिश्टम से देखो पीछे के सारे पाट देखिए जो बच्चे introduction वाला नहीं देखिए उनको ये नहीं पता होगा, ये alternate interior का होता है, एक आंतर कूर क्या होता है, वो corresponding angle क्या होता है, ये सब नहीं समझोगे न, तो कुछ समझ में नहीं आएगा, इसलिए आप system से देखो, पूरा complete देखो, चैनल की playlist में सारा वीटियो बिल्कुल एक चीज ये बताओ, जब हमने तिरभूज ABC लिया था और DAC लिया था, इसमें एक भूजा common है न, common है न बच्चा ये, बीच वाली भूजा देखो AC, बोलो AC भूजा दोनों में common है की नहीं, दोनों में है न, तो आप लिखो, AC बराबर CA, common है, क्या है common है, देखो क्यूं common ह फिर से समझो, अगर तिरभूज ABC लोगे, तो इसको हम AC पढ़ेंगे, अगर हम तिरभूज DAC लेंगे, तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, या फिर DCA लेंगे, तो हम इसको CA पढ़ेंगे, चाहे CA पढ़ो, चाहे AC पढ़ो, मतलब एक ही हुआ, ठीक है, मतलब तो एक ही हुआ, तो आप क्या करोगी यह common है आप नीचे लिखो आता हाँ आता हाँ तिर्भूज ए वी सी सर्वांगसम यानि काइंगुरियंस सी डी ए कोई श्ठक में लिखो बाई ए एस से आप कुछ लोग जो इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखें उनों कहेंगे यह यह ए एस क्या है हां ए एस तुनको समझे ना आएगा क्या है बच्चा एस का मतलब होता है एंगल एंगल साइड यानि कोण कोण और भुजा से कोण कोण और भुजा वाले नियम से यह दोनों तिर्भूज अबिस्ट और सीड ए सरवांग समसिद्ध हो गए लिख लीजिए इस्क्रीन साइड ले ली जिए जो बच्चे इसको एप में देख रहे हैं वो बच्चे वीडियो को रोख करके अच्छे से लिख लें जैसे एप में बहुत से साथी देख रहे हैं मुझे पता है उन्होंन कि चलो रामपौल जी नहीं अभी साइंस नहीं only math यह कुश्चन हो गया आपका बच्चा हो गया हो कि वेरी गुड आप क्या करोगे कुश्चन नमबर आपका यह हो गया फॉर नमबर धा question number 5 पे हम लोग आगे बढ़ें question number 5 पे आगे चलें यार आप लोग संख्या नहीं लेके आ रहे हो भाई मतलब 25-30 लोग ही देखेंगे बस question 5 जो है थोड़ा सा बड़ा है लेकिन मैं लगवाऊंगा अगर आप लोग रुकोगे तब ठीक है समझ में आ रहा ना भाई सबको कीडन मोरे जी आया समझ में मोनिका जैन पंकज सभी को आया ना समझ में चलिए हाई एक बात और समझ लो अगर ये साम को लाइब नहीं आपको प्रीमियर वीडियो भी मिलता है तब भी आप उसे पूरा देखा करिए क्योंकि सिखाया जाता है बहुत बहतर तरीके से ठीक है बिलकूल ठीक है बहुत अच्छे बेरी गुड़ बाई नीरज कुमार काफी जानते हैं आप आसीस कुमार पाल जी चलिए हाँ पाच्वा कुश्चन का मैं फिगर बनाऊंगा अब सभी बच्चे फिगर बनाऊंगे फिर मैं कुश्चन गया है जिसका नाम मैं भी लिखूंगा नाम इसका लिख लो भाई ए और इसके ज्यादा नाम लिखे ही नहीं गये हैं सिर्फ यहां पर लिखा गया बस तो कुछ भी आप लिख लो चाहिए ना लिखो एक तिर्भू जाज इसको चलो मैं मान लेता हूं कि ABC है ठीक है वैसे आपके बुक में ABC नाम नहीं लिखा गया इसका लेकिन फिर भी मैं लिख दे रहा हूं कोई मतलब नहीं लिखो या मत लिखो लेकिन इस तिर्भूज का जो कौण ए है उसको एक रेखा क्या कर रही है बिश्यक्ट करती है पतिछे सम्दुभाजित करती है इस रेखा का नाम रेखा यल सम्दुभाजित कर रही है बिश्यक्ट कर रही है आगे देखो क्या कहता है यहां पर एक बीच में बिंदु है जिसका नाम वी है और वी यह रेखा जो है मतलब इसकी भूजा एसी पर लंब है जहां पर पी लिखा है और यह ऊपर भी क्या है भाई साहब यहां स नाम इसलिए लिख नहीं रहा था ना ठीक है यहां पर भी लिख दोगे तो कुल दो जगा भी भी हो गड़बर हो जाएगा यहां मालो चलो डी कुछ भी लिख लो अब समझने की कोसिस करो हाँ ध्यान दीजिए इतना दिया है ना आपकी किताब में यहां पर नाम नहीं लिखा होगा सीदी यह सीदी मैंने लिख दिया वैसे लिख लो जादा अच्छा रहेगा कुछ नाम रहेगा तो ठीक है हां यह ना लिखो तब भी कोई दिकत नहीं है चलो उसका कोई मतलब नहीं अब हम कुश्चन पढ़ते हैं यह कौन नब्बे अंस का है इस पे से कुश्चन ध्यान से पढ़िए ठीक है कुश्चन ध्यान से पढ़िए और सुनिए जिन बच्चों के पास किताब नहीं है वो सभी NCRT किताब जरूर रखें हार गए क्या जित गए चलिए ठीक है अब ध्यान दो जिन बच्चों के पास किताब नहीं हो बच्चे क्या करेंगे किताब जरूर रखेंगे चलो आगे हम लोग बात करते हैं क्या है ध्यान दीजिये कहरा कि रेखा यल कोण A को सम्दुभाजित करती है question ध्यान से सुनिए रेखा यल कोण A को सम्दुभाजित करती है A को सम्दुभाजित करती है और B रेखा यल पर इस्थित कोई बिन्दु है और B ये B रेखा यल पर इस्थित कोई क्या है point है, कोई बिंदू है आगे सुनो question क्या कहता है कहरा कि B, P और B, Q कोण A की भुजाओं पर B से डाले गए लंब है B, P और B और ये Q यहाँ पर क्या रहेगा Q ये Q समझो, ध्यान से समझो B, P और B, Q ये कोण जो A है उसकी भुजाओं पर डाले गए क्या है लंब है तो कह रहा है कि सिद्ध कीजिए क्या कैसी सिद्ध कीजिए पहला कह रहा है कि A, P, B और A, Q, B सरभांगसम है काइंगरूयेंस है A, P, B और A, Q, B ये काइंगरूयेंस है सरभांगसम है ठीक है बाद समझ में आ रही ना ब्रिज कांत मिसरा सूबा चलता बच्चा सूबा चलता दस वालों का चुप चाप पढ़ लो पढ़ना नहीं भाग जो यहां से ठीक है डिस्ट्रब मत करो कक्षा दस का सूबा चलता है तुम लोग रोज पूछते हो पढ़ते कभी नहीं सब कोनो चैनल आप लोग सब्सक्राइब करके रखो पीब्यारे स्टड़ी इलाहबाद और पीब्यारे स्टड़ी 3.0 चलो फिर से सुनो क्यूश्चन कहता है कि रेखा यल यह रेखा यल कोण एको विश्यव्ट कर रही है सम्दुभाजित कर रही है आगे कहता है रेखा बी यल परिस्थित कोई बिन्दु है और बी जो है वो रेखा यल परिस्थित कोई बिन्दु है यह रेखा यल है सीदी वाली यहां तक यह बी जो है उस परिस्थित कोई एक बिन्दु है ठीक है आगे सुनो क्या कहता है कहरा कि बी पी और बी क्यू कोण एकी पर ORB से डाले गए लंब है BP और वी क्यू कोड़े की बुजाओंपर बिन्दु बीसे डाले गए लंबाई ये पर पेंडिकुलर आगे देखो क्या कहता है पिए पीड करो हो कि बच्चा चलो फटा फटा आप लोग लिखो जल्दी से जो भी दोनों तिर्भूज दिये गए हैं लिखो चल रहा है कि देखर लाइट चली करेगा तो आप लोग जाना मत ठीक है जी किरन महर रहा है बिल्कुल बेरी गुड बहुत अच्छे बेरी गुड चलिए चाहे आप पी ये भी लिखिए किरन जी बिल्कुल या फिर ए पी भी लिखिए ठीक है दोनों ठीक है चलिए अब लिखो तिर्भूज ए पी वी और ए क्यू बी में यहाँ पर हल लिखो लाइट चली ठीक है चलें आगे वफरिंग कर रहा था था ना भी तक वफरिंग कर रहा था था यार ठीक हो गया ना चालो ठीक है बेरी गुड पिल्कुल विल्कुल क्रेन मोर्या ने इसको कंगरेंस कर दिया बहुत अच्छे ze운 रे चलिए अब क्या करोगे अब देखो बच्च्यक्य Q B और A P B बराबर है क्योंकि कोण Q और कोण P दोनों नब्बे हैं तो आप लिखो एंगल A Q B A Q B इक्वल एंगल A P B A P B ये नब बराबर क्यों है लिखो दोनो नब्बे डिग्री हैं मतलब दोनों क्या है सरवांग सम ओ स्वरी दोनों कोण बराबर है इसलिए दोनों क्या है बराबर है मैंने बराबर कर दिया चूकि दोनों नब्बे हैं यह भी नब्बे बना रहा है यहां से और यह भी क्या बना रहा नब्बे का कोण बना रहा ह इसमें हम और एक चीज बराबर कर सकते हैं, वो क्या है? QAB, जियान से देखो, QAB, मतलब यह कौन A जो है, यह किसके बराबर है? भई यह PAB के बराबर है, बाबू यह, किसके? PAB क्यों बराबर है क्यों बराबर है क्योंकि ये जो कूण A था ये दो पार्ट में बट गया है बीट से इसका बट वारा हो गया है तो भाई ये कूण और ये दोनों बराबर होगा ना चुकि बीट से बट गया दो पार्ट में बराबर है ना तो लिखो QAB इक्वल एंगल VAV, यह बराबर क्यों है, लिखो LVSect एंगल A, हिंदी में लिख लो, क्योंकि रेखा A, क्योंकि रेखा A, कोन, ओ सोरी, क्योंकि रेखा L, A नहीं, रेखा का नाम दो याल है ना, लिखो क्योंकि रेखा यल कोणड एको सम्दुभाजित कर रही है क्योंकि रेखा यल कोणड एको सम्दुभाजित करती है देखें English में कुछ और भी Translation किया है किरन महुर्याने यल इजड़ विस्टेक्टर आफ एंगल A विल्कुल आप ऐसे भी लिख सकते हो या फिर आप ऐसे लिख दो यल विस्टेक्ट एंगल A इसलिए दोनों क्या हैं बराबर हैं इसमें हम एक और चीज कर सकते हैं बच्चा वो क्या है आपने ये देखा कि तिरबुज A B Q या फिर A Q B और A P B या फिर ऐसे बोलो P A B दोनों में एक रेखा कॉमन एक बुजा एक बुजा कॉमन है कौन सी अरे भाईया ये बीच वाली बुजा कॉमन है दोनों में दोनों में कॉमन है ना तो लिखो फिर ये बराबर तो होई जाएगी ना लिखो A B इक्वल A B ऐसा काहे है लिखो कॉमन है क्या है कॉमन है और क्या चाहिए सरवांगसम के लिए हमें दो कॉन इक्वल मिल गए एक बुजा इक्वल मिल गई अब क्या हुआ हो गया ना काम यार हो गया ना लिखो क्या लिखो गया लिखो लिखो आता हा आता हा सिद्ध हुआ आता सिद्ध हुआ हिंदी मीडिया माले लिखेंगे आएसे नहीं थोड़ा सा और अच्छे से लिखलो ढंग से लिखलो हो तो गया फिलाल आम थोड़ा सा जार देते नीचे लिखो नीचे लिखो आएसे सिद्ध फिद्ध लिखलो आता हां क्या क्या सिद्ध करना था ए पी बी ए पी बी ए क्यू बी दोनों सरवांग सम है यही करना था ना लिखो आता ए पी बी कैंगुरियंस ऐ ट्य क्यू बी ब्रेकट में लिख लो कौन से रूमसे हुआ है कौन से रूमसे हुआ है बोलो कौनसा रूमसे लगा है मैं ऑशेज बोब दो इंगल बराबर किया तो कि इस से इंगल साइड से किसे एंगल साइड से हो गया नए इसको लिख लिए आपने चलो इसको जल्दी से आप लोग स्क्रीन साट ले लिजी, आपके पास 10 सिकेंड का टाइम है, only 10 सिकेंड, जल्दी करिए, ले लिए स्क्रीन साट, चलो, इसमें एक पार्ट और भी पूछ रहा था भाई साहब, वो दूसरा पार्ट में इधर नीचे सेटल कर देता हूँ, यहां द करने को बोल रहा है कि दिखाओ सिद्ध करो, कि भूजा जो बी पी है, यह बी क्यू के बराबर है, इन दोनों को क्या कर रहा है, इक्वल करने को कह रहा है, त्यान से फिर से समझो, कह रहा है यह भूजा बी क्यू, यह इसके बराबर है, इसको सिद्ध करिये के बराबर है, क्या कर यह प्रूब कर यह कि दोनों equal है कौन-कौन यह BP यानि B और P और B और Q दोनों equal है, इसको प्रूब करना है, आप लिखो, इसको कुछ नहीं करना है, इस सिद्ध है, यह BP equal BQ, क्यू है, लिखो ब्रेकर्ट में लिखो, by CP, CP, CT, यह CP, CT से क्या है, बराबर है, CP, CT का मतलब जानते हो, जो बच्चे इंट्रोडक्शन वारा पार्ट नहीं देखे, बच्चा वो जरूर देख ले, CP, CT का मतलब जानते हो, उसमें आपको बहुत सारे रूल पढ़ाये गया है, जिसमें यह भी पढ़ाया गया है, कि अगर कोई दो ट्राइंगल आपस में congruent है आपस में सर्बांगसम है, तो उनकी corresponding side equal होती है, यानि दो सर्बांगसम तिर्बूज की, जो संगत भुजाएं होती है, वो आपस में बराबर होती है, समझ गए ना, समझ गए ना, यानि दो सर्बांगसम तिर्बूज हमने तो सिद्ध कर दिया यह, पहले मैंने सर्बांग तो इनकी corresponding side equal होंगी यानि इनकी संगत हो जाए बराबर होंगी तो इसको तो सिद्ध करना ही रही है है न कितना वज़दार आया समझ में लिख लो जल्दी से तो आप सभी याद रखना कौन सा exercise है 7.1 का question number 7 आजन देखेंगे त्यान से देखना पहले आप सवाल देखिए फि करना चोटी बात मतलब आप जल्दी से समझ अगर जाओगे तो आप हल कर लोगे बहुत जल्दी कुश्चन देखिए क्या कहता है कि एबी एक रेखा खंड है अब चित्र भी देखते जाओ साथ में एबी ये क्या है एक रेखा खंड है आगे कहता है और पी इसका मद्द ब बिन्दू यहां पर दो सेंटिमेटर पर होगा इसको क्या बोलते हैं मद्द बिन्दू बोलते हैं आगे देखो क्या कहता है कुश्चन पढ़ते हैं डी और यी रेखा खंड एबी के एक ही और इस्थित दो बिन्दू इस परकार है डी और यी कहां पर है यह देखो डी और e कह रहा है कि रेखाखंड a b के एक ही और इस्थित दो बिंदू इस परकार से हैं किस परकार से हैं देखो आगे लिखा है कोण b a d पराबर है a b e k यानि b a d ध्यान से देखो कोण b a a d यानि यह जो कोण है यह यह बन रहा है अगर इसको आप थोड़ा अलग करके देखोगे तो ऐसे दिखेगा यह तिक रहा है यह कोण किसके बराबर है आप ध्यान दीजिए कर आई वी यानि a b e मतलब यह कोण अगर हम देखेंगे तो ऐसे दिखेगा समझ में आ रहा ना यह मैंने थोड़ा जादा न कर दिय आ यह इतने डाउन नहीं होगा मतलब कुश आयों से दिखेगा ठीक है यह इसके आगे और इसके आगे कह रहा है और कौण E P A कौण E P A ध्यान दो E P और A यानि यह जो लाइन वाला कौण बना रहा है कौण सा यह E P और A समझ में आ रहा ना यह कौण यह इधर से बना ना E P A यहाँ पर A है यह किसके बराबर है डी पी बी के बराबर है किसके डी पी बी मतलब जहां पर यह डबल लाइन वाला है यह यह कौण किसके बराबर है यह दुनों अपस में बराबर है यह तो आपको दिया है आपसे मांग क्या रहा है यह पूछ क्या रहा है कह रहा कि दरसा यह मतलब बोलें प्रूब कीजिए डी-ए-पी सरवांगसम है ए-पी-बी-क कौन डी-ए-पी देखो बच्चा डी-ए-पी मतलब यह जो कौन है डी-ए-पी इसको सिद्र करो सरवांगसम है एपी-बी-क कौन सा एपी और भी कुछ समझ में आया एक बार फिर से देखो D, A, P यानि D, A और P मतलब जो ये ये कोण है ये D, A, और P यहाँ, ये इसको किसके बराबर सिद्ध करने को कह रहा है E, P, B के बच्चा E, P, B ये है इन दोनों कोणों को कह रहा है बराबर आप सरवांग समसिद्ध करके दिखाओ हाँ, सिंपल सा हो जाएगा देखो कैसे, अब लिखो, हल लिखो सलूसन करते हैं हम लोग कुश्चन तो आपने समझ लिया, चलिए लिखिए सबसे पहले दिया है गिबन, देखो समझने में ज़्यादा टाइम लगता है मैं कुश्चन उपर मिटा दूँ या चित्र मिटा दूँ इसको आप जल्दी से रोक के स्क्रीन साट लेजीए, मैं कुश्चन हटा के फिर इसको साल्व करूँगा, ठीक है, जल्दी करिए अब देखो, इसका सलूसन देखते हैं हम लोग, दिया है हमें क्या क्या दिया है, एक काम करेंगे, EPA प्लस, आप लिखो, Angle EPA प्लस इसमें लिखो एंगल EPD ठीक है और equal अभी मैं आपको region बता रहा हूँ क्या हो रहा है यह है DPB और एंगल EPD ऐसा मैंने क्या किया पता है इतर लिखो record में लिखो कोण EPD दोनों तरफ जोडने फर दोनों तरफ जोडने फर एड किया गया क्यों किया गया अभी देखो आगे मैं आपको region बताऊंगा और हाँ आगे देखो अगर ऐसा आप करोगे तो क्या होगा पता है आपको यह आपको मिल जाएगा एंगल A P और D ठीक है अभी धेय से लिखो इधर दिख रहा है ना ठीक है थोड़ा सा रूको यह कैसे आ रहा मैं आपको समझा रहा हूं जहां तो जैसे अगर हम EPA जोड़ेंगे किसमें EPD में जहां दो EPA हम जोड़ने किसमें EPD में EPD में यानि कुल मिला कि यह समझो कि EPA यह एंगल हम EPD में जोड रहे हैं EPD यह दोनों जोड़ेंगे तविक नया एंगल बनेगा एक नया एंगल कॉनसा बनेगा यहां स देखो दैन से APD बनेगा ठीक है ठीक है तो यह मिला कि एक नया कोण बन जाएगा बोलो बन जायागा ना जिसका नाम होगा क्या होगा बीपीई यह पूरा एक सीधा हो जाएगा और यह जूढ़के पूरा है इधर को सीधा हो जाएगा तो किसमें किसमें डी ए और दी ए पी मतलब यह तिरभूज यह को ऑपके डी एपी एक वल की साहरो से मतलब जोभी आगर करना है तो लिखो तिरभूजय इतना और तिरभूज कौन सा एक दूसरा वाला जो बन रहा अब अगर आपको नीचे लिख सकता हूं नीचे दिख रहा है अभी हम लिख सकते हैं नीचे बिल्कुल टैंसल मतले ना थोड़ा समझने की कोशिस करोगे बच्चा तो आएगा पकाएगा लिखो DAP बराबर ये दिया है जो कौन आपको DAP किसके बराबर है ये अभी अभी आपने देखा था ना EBP के लिखो EBP एंगल EBP ब्रेकड में लिखो दिया है दिया है अभी आपने पढ़ा था ना ठीक है इसको लिखो जल्दी इतना करो इतना करो फिर आगे चलते हैं अगर कोई डाउट होगा ता आप कमेंट करके बताना चलो अभी अपने देखा हमने कई चीजें बराबर कर लिया अभी अभी में फिर लिख दूँगा एक साथ में आप क्या करोगा आगे लिखो जल्दी करो फोड़ा आप थोड़ा वीडियो करोंगे पिर दिखकिए अगर सब पूरा ठीक है अब क्या करें हिए देखो हम इक बनाबर कर लिया अभबय हम जान सिर्फ कर सकते हैं ऑप लिखे बराबर यद्माबर कर सकते हैं आप लिखो को पी कि एबी का मध्य बिंदू है अगर मध्य बिंदू है तो बहिया दोनों को दो भाग में बाटेगा ना मिश्टर पंकर जी बहुत काई परेसान हो रहे हैं आप लोगों करके किरन मोर्या अनुच सुदान्सू सुरेश मोहीद मनीश और कौन है अनुच का मैं कमेंट रहे हैं उनको आप लोगों नहीं दिख रहा होगा पब्लिश नहीं हो रहे हैं तो आप कमेंट के पीछे मत बढ़ो या ध्यान से समझ में आएगा भी उपर नंबर दिखाएंगा उस पर संपर कर लेना आप वाट सब कर देना आपको बताया जाएगा यह ठीक है इतना आप देखो क्या होता है ध्यान दिजिए आप इसके आगे दिजिए हमें पता है कि यह तो बराबर हो गया एक कोंड भी बराबर हो गया लेकिन इसमें समीकरण 1 में देखो दिया था भी मैंने मिटा दिया ना लिको एंगल APD किसके बराबर था एंगल APD था BPA के बराबर था BPA के बराबर था अब यह भी समी करण एक मैंने मिटाया था ना लिखो समी करण एक से थोड़ा बैक करके देख लो हो जाएगा ठीक है अब आप लिख सकते हो आता हाँ देखो यह कोण बराबर हो गया भुजा बराबर हो गया यह कोण बराबर हो गया आप लिखो अधा ट्राइंगल DAP DAP का एंगुरियंस किसके ट्राइंगल EBP क्यूं ASA ब्रेकर्ण में लिखो BY ASA हिंदी में लिख लेंगे कोण भुजा कोण सर्बांग समता से क्या हो गया बराबर हो गया ठीक है इसमें दूसरा सवाल पूछ रहा था बच्चा दूसरा सवाल इसमें एक और भी पूछ रहा था कि AD जो है वो BE के बराबर है इसको सिद्ध करना था आप रेकर्ट में लिखो ये दोनों बराबर है क्यों by CPCT CPCT पड़े हो ना लिखो region लिख दो लंबा सा क्योंकि सर्बांग सम तिर्बुच की संगत भुजाएं बराबर होती है kangarooence triangle की corresponding angle हमेशा क्या होती है लिख दो by CPCT तो हो गया आपका ये question exercise 7.2 यानि की परशना वाली 7.2 और question number होगा बच्चा ये आपका पहला class 9th की NC IT mathematics है और जो भी 9th की बच्चे है class को पूरा ध्यान से देखेंगे question थोड़ा टप होगा लेकिन आसान तरीका से बताएंगे English Hindi Medium दोनों बच्चे देखेंगे UPCBC जहरखंट है मतलब कहीं के भी बच्चे हैं सब के लिए एक सम्दुबाहु तिरभूज ABC जिसमें AB AC के बराबर है एक सम्दुबाहु तिरभूज सम्दुबाहु का मतलब होता जिसकी दो भूजा आपस में बराबर हो तो ये एक सम्दुबाहु तिरभूज ABC है जिसके दो भूजा A, B, A, C दोनों क्या है बराबर है एक example के लिए ले ले लो तो मालो ये भी 5 है ये भी क्या है 5 cm है बकी दिया नहीं लेकिन हाँ बराबर का मतलब मैं आपको समझा रहा हूँ ठीक है आगे कहता है कि कौण B और कौण C के सम्धुभाजक परसपर बिंदू O पर पर परतिछेद करते हैं और कौण B और कौण C के सम्धुभाजक मतलब वो B-sector जो है हिनके जैसे देखो ये बी का जो परतिछेद करता है ये यहाँ पर जाता है O पर मिलता है ओपर क्या कह रहा है पतिछेट करते हैं हां करने पतिछेट मतलब दूसरे को काटें इंटरसेट कर रहे हैं ए और ओ को जोड़िए और दर्साइए मतलब सिद कीजिए यानि प्रूब कीजिए और एको जोड़ने को कहा था मैंने जोड़ दिया यह पहले से यह जोड़ दिया अब हमें पुरूब करना है बच्चा की O, B, O, C के बराबर है यानि ये मुझा इसके क्या है बराबर है इसको बराबर करने के लिए हमें इसमें दो तिर्भुज को सम्दुवाहू सर्बांगसम सिद्ध करना होगा मतलब का इंगुरेंस करना होगा क्यूं करना होगा चलो दे है यहां पर देखो मैं इसका हल लिख देता हूं इधर साइड में आप ध्यान दो यह लो यह कुश्चन है हां इधर मैं हल लिखता हूं आप ध्यान दो बच्चा क्या क्या दिया है ध्यान देना मैंने यहां पर इसको घेर दिया उपर आप यहां पर देख सकते हो एबी एसी क आँसे हम लिख लो गिवेंट यह हो गया इसके अलामह अगर हम बात करें तो हैं पे देखो कौण B बराबर है zk के बराबर है क्यों बराबर है थे को किसी तरहेंं में बराबर भुजा के बिप्रीद को बराबर होते हैं यह बता भूजा A B A C बराबर है ना बराबर है तो जो A B भूजा का आप गोजी टेंगल है इसके सामने वाला जैसे मैं अगर इसको एक जगह यहां पर बनाओं यहां पर आप क्लियर करो यह भूजा क्या बच्छा आपका A B है आप ध्यान दो यह क्या है A B कर है इसके सामने कौन सा कोड़ है यह पर यह कोण है अर यहां पर सी松र मियांगा यह गए और A C इसके सम्मू कोण आपस में बराबर होते हैं तो भाई इसकी सम्मू कोण सी और इसका सम्मू कोण भी आपस में बराबर होंगे तो आप लिखोगे एंगल यहां पर लिखो नीचे एंगल ACB equal angle कौन सदूसरा ABC ठीक है ABC इतना लिख लो कोई चटक में क्या लिखोगे लिख लो आगे लिखो बराबर भुजा के सम्मू कोण बराबर होते हिंदियों ने लिखने बराबर बुजा के सम्मुकोंड बराबर होते हैं इंग्लिस मीडियम वाले बच्चे तो आपने समझ के लिख लेंगे कि एक्वल साइड के जो आपोजी टेंगल होते हो क्या होते हैं यही ना चलो अब इसमें हम कुछ लोग करेंगे थोड़ी से यह कर सकते हैं किससे वन अपांटू से दोनों तरफ काट भी सकते हैं खतम भी हो जाएगा लेकिन क्यों करेंगे अभी मैं बता रहा हूं यहां ब्रेकर में लिख लो वन अपांटू से दोनों पक्षों में मल्टीपल करने पर मतलब गुड़ा करने पर यह हिंदी मीडियम लिख लेंगे मल्टिपलाइंग वाइवन अपांटू इन बोट साइड ओके अब देखो अगर आप लोग ध्यान से देखो बच्चा ACB ये आधा हो गया ACB कोंड था ना पहले ACB ये क्या एंगल थेळान देना कौंड है त्रबुझ नहीं एंगल है मतलब ACB जो ये कोंड है ये ये समझ रहुं अरे यार ये वाला कौंडS यी लेकिन अभी आधा हो गया देखो एक बटादू ना आधा का मतलब क्या आधा का म मतलब ये हो गये यह हैं यह सम्धुभाजित करता ना भी चौल यह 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 सम्धुभाजित करता है ना यह क्या हो गया उसका आधा कोन अलग हो गया तो हम इसकी जगापे लिख सकते हैं OCB लिख सकते हैं सिंपल सी बात है इसकी जगापे OCB इसकी जगापे OCB हो जाएगा समझ भी आए ना अगर आपको basic concept नहीं आता बच्चा तो 0 label मैं देखो यह समझ में नहीं आएगा मैंने आपको समझा दिया जो भी मेरी कोसिस थी मैंने किया ठीक है अब आगे देखो मतलब समझ गये ना यह जो कौन सी था इसका आधा ऐसे निकल गया फाड के देखो जो भी था इधर तो यह OCB की बराबर हो गया उसी तरह से आकर दूसरा कौन देखो ABC मतलब यह कौन B वाला यह भी देखो आधा आधा डिवाइड हुआ है ना कैसे भाई B के बीच से लाइन गई है ना यह क्या करती इसको को आधे आधे से क्या करती विभाजित कर रही बीचो बीच से जाके है ना कर रही ना दो भाग में कर रही ना इसको तो यह किसके बराबर हो जाएगा अरे ये O, B, C के बराबर हो जाएगा, क्यूं हो जाएगा ना बच्या, तो ये हो जाएगा O, B, C अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दो तो क्या बन रहा है, तिरभूझ O, B, C में O, B, C मेary O, B, C, क्यूं, लिखो यहाँ पे लिखो तिरभूझ O, B, C में लिखो, लिखो, लिखो O, B, Q, O, C क्यों? लिखो, बराबर कौन की विपरीत भूजा बराबर होती है बराबर कौन की विपरीत भूजाएं बराबर होती है अब बराबर कौन कौन सा है? बराबर कौन कौन सा बच्चा देखो सिंपल सी बात है यहां पर क्या देखे थे आप अरे एंगल लगा लो इसमें यह एंगल OCB OCB मतलब यह एंगल यह आधा वाला यह यह मतलब मैं ऐसे दिखाऊं एक मिनट रुको इसको मैं यहां से दिखा दे रहा हूं अब यह एंगल यह C समझ रहने यह चोटा वाला यह C और इसको अगर मैं थोड़ा दूर से दिखा दूँ यह पूरे को यहां से इसमें यह कौण B समझ गए ना यह चोटका वाला कौण नीचे B बन रहा है हां समझ ब्याना वच्चा यानि जो तिर्भूज हैं यह दोनों बराबर हैं उसरी कौण ये C कौन B की दोनों किया बराबर है तो C की अपोजीर भुजा क्या O है और ये B का अपोजीर भुजा क्या इधर वाली है तो लिख दो ब्रेकट में बराबर कौन की सम्मुक भुजा बराबर होती है लिखो बराबर कौन की सम्मुक भुजा बराबर होती है जल्दी करो फट से करो बराबर कौर की से मोगूजा बराबर होती है ये इसमें पहला सिद्ध करना था इसमें एक और भी सिद्ध करना भच्चा उसको ध्यान दो आप क्लास को पूरा देखो कोई बच्चे जाएंगे नी देखो बहुत से बच्चो के निकालो या फिर आप इसे लिख लो वीडियो रों के जल्दी करो भाई फास्ट फास्ट चलो कि देखो मैंने कुईस्टिन मिटा दिया आधा आप लोग वीडियो बैक करके देखना आप देखो इसमें क्या कहता है सिद्ध कीजिए कि जो ओए है वो बिश्यक्ट करता एंगल आप देखो बिश्यक्ट मतलब सम्धुभाजित हिंदी मीडियम लिख लें इन्डी मीडियम वाले बच्चे लिखे ओए कोण एक हो सम्दुभाजित करता है बच्चा यह ठीक है इसको हमें सिद्ध करने के लिए कि और ऐसम दिखाजित करता हमें यह तिर भूज इधर वाल की तिर्भूज जो स्वारीओरिद वाला तिर्भूज यह इधर वाला ओ इन दोनों को क्या करना है इन दोनों को लेके स्वाव करना है और iqukalb c-01. ठीक है अब देखो इसमें क्या-क्या बराबर हो चीजे हम लिख लेँगे जैसे-a-b-a-c की बराबर है पहले ही दिया था यह आपने देखा होगा है ना लिखो A B को ले सी, यह पहले ही दिया था, ब्रेकर में लिख लो दिया है, क्या बच्चा यह दिया है, क्या है, दिया है, गिबन है, और भी कुछ है बराबर, वो क्या है, वो O A और O A बराबर है, काहे को बराबर है, भई काहे को बराबर है, अरे यह ले लो, O A B, अगर तुम O A B ले C, दोनों में O A common है ना, है ना बच्चा तो लिखो O A equal O A, अंदर लिखो common है, क्या है common है, इतना हो गया, अब तुम क्या करोगे, अभी अभी हमने इसके पहले एक चीज और सिद्ध किया है, वो का सिद्ध किया है, कि O B O C के बराबर है, भाई सिद्ध किया था ना मैंने अभ और जब यह इधर बंदा आया है, तो इधर O C का यूज हो रहा है, यह दोनों पराबर है, आप इसमें क्या लिखो, proved, या फिर हिंदी मीडिया माले लिखे, सिद्ध कर चुके है, सिद्ध कर चुके है, ठीक है, आप लिखो बच्चा, एंगल O A B, O A B, Cangreance to O A C, क्यूं, क सिद्ध कर से? क्यों बचाब, क्यों बचा बचा ही हुआ है का, इस बचा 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 से जिखो1, या फिर हिर स्थे पर स最近 लिखो clock, सर्चा सर बांक समय से, यह लिखे, समय हो ड़े बच्चा संव क्या लिखो ऐसिका है, लिखो जोलोन इंगल OAB equal angle OAC ये दोनों बराबर है भई कहें बराबर है angle A और angle A दोनों बराबर कहें लिए इसे कर दिया गया OAB देखो OAB मतलब ये कौन ये कौन और का कह रहा है अगला OAC मतलब OAC यानि ये कौन इधर के इधर के दोनों क्या है बराबर है बराबर कहें लिखो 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 फटा पर लिखो भाई CPCT CPCT मैंने डिस्क्रेप्शन ओ स्वरी जो इंट्रोड़क्शन पार्ट था इस्टार्टिंग उसमें पढ़ाया है नहीं पढ़ा आपने कमेंट करना आपको मिल जाएगा इसका इंट्रोड़क्शन पार्ट CPCT के आप लिख के कमेंट करना वाटी CPCT CPCT मतलब जानते हो अरे वो संगत तिर्भुच के जो रूल होते हैं जैसे संगत सर्बांग संब तिर्भुच के संगत बुझाएं बराबर होती हैं सर्बांग संब तिर्भुच के संगत कोण बराबर होते हैं ये सब रूल पढ़ाया गया है हैं ठीक बाच्चा लिख लो इतना हो गया आप नीच नीचे लिख सकते हैं करता है लगा करता है संदुभाजीत मतलब जानते हो बच्छा भी सेक्ट करता है ठीक है इस तरह से आपका एक कुश्चन हो गया एक सथाई 7.2 में हमने दो कुश्चन पढ़ लिए तीसरा कुश्चन आपके लिए है ध्यान देना बहुत ही मांदारी के देखना और पूरा कला फेंड तक द कि ABC जो है एक सम्दुभाहू तिरभूज है सम्दुभाहू का मतलब जिसमें दो भूजाय बराबर है यानि AB equal AC है देखो कैसे ध्यान दो आगे कहरा जिसमें बराबर भूजाओं AB और AC पर क्रमसा सीर्सलंबो देखो लिखा भी है बराबर भूजाओं AB और AC ऐसा नहीं कहा क कि AC और AB बराबर है लेकिन ऐसे लिखा है कि बराबर भूजाओं AB और AC पर यानि कि AB और AC कहां equal है सीर्सलंबो सीर्सलंबो को इंगलिस में बच्चा altitude बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको altitude बोलते है ठीक है तो जो altitude है वो BE और CF है अध्यान दो BE and CF यह क्या है altitude है करत यानि प्रूब कीजिए सिद्ध कीजिए कि जो सीर्सलंब है वो इक्वल है हाँ आप दिखा सकते हो सिंपल सा है चलो हम इसमें दो तिर्भूज को kangaroid दिखा देंगे और उसकी आधार पर आप कह सकतो कि जो BE और CF वो बराबर है देखो कैसे यहां पर आप लिखतो हल और हम दो तिर्भूज पकड़ेंगे कौन-कौन A,E,B या फिर A,B,E भी बहुल सकते हो लेकिन थोड़ा उल्टा लागेगा तो आप क्या करोगे लिखो तिर्भूज A,E,B और तिर्भूज कौन सा A,C,F क्यों ऐसा क्यों करेंगे क्योंकि A,B,E अगर करेंगे तो इसमें BE आ रह रहा है यानि दोनों भूजाएं जो हमें बराबर दिखानी है दोनों तिर्भूज में आ रही है है ना लिखोगे A,E,B और A,C,F से देखो इसमें क्या है दोनों तिर्भूज अगर हम लेंगे इसमें बच्चा कौन ए दोनों में आ रहा है A,E,B and A,F,C oh sorry A,C,F दोनों में A आ रहा है ना तो आप लिखोगे एंगल A इक्वल एंगल A, रिजन हो जाएगा गिवन हिंदी मीडियम आले लिख लें दिया है दिया है इतना हो गया आगे क्या करोगे आप आगे एक ओ सरी दिया नहीं यार कॉमन है ठीक है यह क्या है कॉमन है दिया तो भूजाएं यह देखो A, B, A, C परावर है ना कही रहा है तो आप लिख सकते हो हाँ यह मेरे दिमाग में था जो मैंने उसमें दिया बोल दिया यह क्या है दिजन लिखो ब्रेकड में दिया है हिंदी में लिख दोगे क्या दिया है इंग्लिस में लिखोगे इतना ठीक है अब अगर A, E और B ले और A, C, F ले तो इसमें E जो है और F जो है दोनों 90 है ना आप लिखोगे एंगल A, E, B इक्वल एंगल A, C, F लिखो या फिर A, C, F लिखो लेकिन अगर आप A, C, F लिखोगे तो C तो 90 है नहीं इसलिए आप क्या लिखोगे A, F, C लिखोगे ठीक है A, F, C ये दोनों बराबर क्यों है रिजन लिखो दोनों 90 डिगरी है बतलब दोनों समकोण है ये हो गया अब आप नीचे लिख सकते हो अताहा ट्राइंगल A, E, B इक्वल एंगरियन्स टू यानि कि सरवांगसम है A, C, F, K क्यों सरवांगसम है अभी क्या देखा आपने A, S A, ना बरेकर्ट में आप लिख दो बाई A, A, S, A, C, रूल ना हिंदी मीडिया मारे लिखेंगे कोण भुजा कोण सरवांगसम ता नियम से कोण भुजा कोण सरवांगसम ता रूल से दोनों क्या है सरवांगसम है जो बच्चे इसका इस्टार्टिंग का कलाफ नहीं देख समय सपाइंगे जैंतुWeston मतने नहीं पार रहे होंगे और इसमें कर ने को कह रहा था यह थो गया अभी तो कुछby ऑ सि पी सी टी मतलब सि पिपसी टीती जानते हो आप को सरबंसमतार रू से सरवंग्समतार से प्रूल में क्या पढ़ा है था देखो वह क्या पढ़ाया कि जब कोई-भी-दो तिरोबस अर॑ बराबर होती है संगत कोड़ बराबर होते हैं उसी रूल से देखो कैसे ए ए बी और ए सी एफ यह दो अगर आप ध्यान दो तो ए इभी इसमें देखो भी या रहा है एसी एफ में देखो सी एफ आ सर्बांग संतिर बूझ की संगत बूझाय बराबर होतीए अब रेकट में चाहिए तो हिंदी मीडिया मृद्य सकते हैं लोग जल्दी से स्क्रीन साट ले लीजिए नहीं तो वीडियो को स्क्रीन पर टच करके रोंक लीजिए और पूरा लिखे नोट करिए बहुत जल्दी करिए और हाँ जो बच्चे इसे यूटूब पर डेमो की रूप में अगर देख वा रहें तो वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें और हाँ आपने दोस्तों में सेयर करना ना भूलें अगले सवाल की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं ध्यान दीजिए अगला कुश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग ध्यान दीजिए बिल्कुल बहुत ही इमांदारी फे द कहता है आगे पढ़ो कि जिसमें एवी बराबर एसी है यानि बच्चा यह जो एवी है वो एसी कि क्या है बराबर है कुश्चन जैसे कहा है वैसे देखते जाओ ध्यान से इमांदारी फिदेखो कमेंट के चक्कर में नपढ़ो ज्यादा कुश्चन समझो ठीक है ज्यादा करो देखो करा कि भूजा भी ये बिंदू डी तक इस परकार से बढ़ाई गई है यानि जितनी बड़ी ये भूजा थी उतनी बड़ी उसको उपर को और भी बढ़ा दिया गया कहरा फिर दिखाईए दर्साइए यानि प्रूब कीजिए सिद्ध कीजिए कि कोण BCD सम कोण है यानि जो C बाला एंगल है वो राइट एंगल है ये हमें प्रूब करना है ठीक है आप सबसे पहले लिखोगे बच्चा इसमें दिया है उपर लिखो हल हल लिखो लिख लिख देखो इसमें क्या-क्या दिया है बहुत चीजें दिए ही starting में A, B, A, C के बराबर दिया है तो पहले आप लिखू A, B, A, C ये क्या है दिया है देखो यहाँ पर सर्वांगसम सिद्ध करने पिर नहीं होने वाला है क्योंकि हमें कोंड दिखाना है समकोंड ना तो सरवांग से में तो अशा कुछ होता नहीं है और क्या दिया है A B A D के बराबर दिया है आप इसे लिख सकते हो A D equal A B भाई A D equal A B लिख सकते हो ठीक है ये भी क्या दिया है कोश्टक में आप लिख लो given या फिद दिया है यह हो गया हमें सिध्ध क्या करना है लिखो आप नीचे सिध्ध करना है यानि टू प्रूब क्या करना बच्चा लिखो B C D equal 90 यानि यह एंगल जो है B C और D यह 90 है यह चीज हमें ऐसे सिध्ध करना है ठीक है लिखो B C D equal 90 डिगरी यह क्या करना सिध्ध करना है आप एक काम कर सकते हो तिरबूज A B C A B C अगर लो नीचे लिखो यहाँ पर ऐसे किज दे रहा हूं तिरबूज A B C से लिखो क्या A B A C के बराबर है भाई आगर हम A B C लेंगे तो A B C के बराबर पहले से दिया था आप लिखो A, B बरावर A, C रिजन लिख लो क्या दिया है लिखो given ये रिजन हो गया दिया है नोट करते चलो, समझते चलो ठीक है आगे देखो आपने CP, CT रूल पढ़ा होगा मैंने आपको पढ़ाया था अगर आपने नहीं देखा तो कमेंट करिए आपको basic concept पहले बताया जाएगा ये CP, CT रूल होगा रहा क्या होता कैसे समझते हैं नहीं तो ये सवाल नहीं समझ में आएगा इसले में स्टार्टिंग में बता रहा था न तो हम अगर इसको कुछ और मान लें ये कोंड मान लो जो C वाला है इसे मान लो कोंड मान लेते हैं ठीक है सिर्फ ABC की बात करने हैं पूरे की नहीं ओनली ये इतना क्या हो गया कोंड नमबर वन तो इसे हम लिख सकते हैं एंगल वन इक्वल किसके एंगल बी के कुछ समझ में आया नहीं ना ये जो एंगल वन है तेको ये सी नहीं लेंगे सी का मतलब तो ये पूरा हो गया ये पूरा बड़ा वरतिर भूज लेकिन हम सिर्फ ABC में लेंगे तो ये एंगल वन इसके बराबर वी के अब बताओ क्यों बराबर है स्टार्टिंग में मैंने आपको रूल पढ़ाया था बच्चा वो क्या पढ़ाया था कि जो बराबर भुजाएं होती है उनके सम्मू कोंड बराबर होते हैं तो ये भुजा AB AC क्या बराबर है तो AB के जो सामने कोंड बना है कोंड 1 है और जो AC के सामने कोंड बना है वो क्य होते हैं जल्दी से इतना लिखो उसके बाद आगे बढ़ते हैं यह आपका equation number 50 हो गया क्या हो गया यह समीकर नंबर एक हो गया अभी आगे देखते जाओ विल्कुल टैंसर मतले ना अच्छे से देखते जाओ बच्चा चलो यह equation number 50 हो गया अब आगे तिर्भूज ACD अब हम बड़ा वाल लेंगे ACD अब यह तिर्भूज लेंगे यह ठीक है ACD लिखो तिर्भूज ACD में यहां पर अगर आप देखो तो ADAC के बराबर है कौन ADAC के बराबर है वहाई क्यों बराबर है सिंपल सी बात है अगर A B ac के बराबर है अगर ACD बराबर है तो ACD थो क्या होगा AB के बराबर होगा और चुक्कि ABD already A D के बराबर है तो तीनों अपसमें बराबर है न वच्चा तो आप इसमें लिख सकते हो क्या AD equal AC breakout में लिखो दिया है क्या है यह डिया है रीजन हो गया प्लिए यहां विलागेगा अब देखो अच्छी के सामने का क्या है डी है और एक सामने का क्या यह यह न इसको मानने लो कोड़ दो मैंने मान लिया क्योंकि अगर कोड़ सी लोगे तब तो एक दो दो मिला कि सी हो जाएगा लेकिन हमें शिर्फ आधा लेना है तो हम लिख सकते हैं एंगल टू इक्वल एंगल डी इतना ठीक है तो बच्चा आप इसे लिख सकते हो इक क्वैसा जाता जागा नहीं है इसी के उपर मैं फिर से लगाऊंगा आप लोग स्क्रीन साइट ले लो वीडियो को नों के बहुत जल्दी करो फास्ट चलो दी यह क्वैसंअने सब्सक्रt था यह डोन को जोड़ना है जोडने को मतलब आप जानते हो दोने को जोड़े एक बनाना है तो आंगल टू एंड One जोड़ोंगे त़ एंगल तीन ।ांई को ऌगा समझो यह आ रीजोड़ोंगि भाई जाहब तो यह इतना हो जाएगा पूरा यह वो जाएगा कि नहीं हरा ना यह पूरा हो जाएगा पूराcjęगल for मेरे यह दोन जोड़ gece हिसले को यह अनन Alle ऑप सकते हो पता है को बीसीडी क्या लिख सकते हो B, C, D भाई ये पूरा कौन ले ले रहा? ये कहने का मतलब आएसे देख लो, ये पूरा ये पूरा इसपेस, फुल समझ मैं है ना? यानि angle 1 and 2 जोड़ोगे तो आप लिखोगे B, C, D equal भाई अब B और D दोनों जोड़ोगे दोनों का कोई अलग से मानतो है नहीं तो आप इसे लिखोगे B, Dhan, Angle, D इतना कोई confusion? नहीं ना बच्चा? इसमें कोई confusion नहीं ना? इसको जल्दी फिलिखो, फटा-फट करो, चलो हो गया इतना? अब तो तुम लोग करी ले जाओगे अब कौन सी बड़ी मुसीवत है? अब तो आसान है अब यह सब छोड़ दो ही पे अब पूरा तिरभूज ले लो B, C, D में अब यहां नीचे लिखो तिरभूज B, C, D में लिखो B, C, D में B, C, D में पूरे में लिखो हमें पता है कि तिरभूज के तीनों कोनों का योग 180C होता है यानि हम B में D जोड़ेंगे और यह C वाला जोड़ेंगे सब 180C होगा तो आप लिखो एंगल B and एंगल D and then एंगल B, C, D या फिर B, C, D नहीं आप एंगल C जोड़नों के लिए के वाल C लिख दो तब भी ठीक है या फिर अगर हम B, C, D लिखें तब भी तो मतलब C है न ठीक है यह बराबर क्या होगा बच्चा 180C होगा ब्रेकट में लिख दो क्योंकि तिरफुच के तीनों कोड़ों का योगफल 180C होता है पहले से पढ़े हो ना चलो तो यह हो गया अब देखो B और D या B प्लस D दोनों का मान हम क्या करेंगे रखेंगे, कहां फिर रखेंगे बच्चा कहां फिर रखोगे बताओ चलो देखो बाई, सिंपल सी बात है यार अंगल B और अंगल D अगर जोड़ोगे तो समी करण यह मान लो चलो तीन बना है क्या मान लो इसको मान लो तीन बना है तो समी करण तीन से अगर हम B धंडी का मान लेके आए तो क्या मिलेगा अरे यार यह BCD मिल जाएगा ना बाबू तो क्या मिल जाएगा यह angle BCD equal इक्वल नहीं प्लस यह प्लस angle BCD equal 180 तो जोड़ोगे तो दो एक समान है 2 angle BCD equal 180 यहां से आप निकालोगे angle BCD equal 180 upon 2 और दिखरा होगा आपको जो इसे साल्ब करोगे तो 90 हमें यही तो 90 दिखाना था ना BCD को है ना कितना एजी है ना इसमें किसी को doubt है तो नहीं संकोच बता दो बिल्कुल tension मत लेना तेखो एकदम clear दिख रहा है ना note कर लो जिनको भी लिखना है स्क्रीन साट ले लो जैसे भी मर्जी वैसे लिख लो question एकदम पूरा complete हो चुका है right angle मतलब सम कोण और तिरभूज मतलब triangle यानि right angle triangle जिसमें कोण A 90 है 90 डिग्री है A B A C के बराबर है तो फिर कोण B और कोण C का मान गयाद कीजी यह बहुत ही आसान है वेरी सिंपल सा है यह बहुत ही आसान है ना यह चलो देखो कैसे आसीज कुमार परजापती जी राम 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 कैसे ओर लड़के बच्चे ठीक है ना देखो कैसे इधर समझो। चूकि हमें A B A C के बराबर तीइज ए हैं और कॉंड एनबे दिया है भाइ बहुत ही आसान है सिंपल सा है कोड नानिटी दिया है तो आप क्या करोंगे सबसे पहले आप लिखोगे दिया है इधर साइट शेलोशनस्ट होता यहां से जो डिया है पहले उसको लिखोगे उसके बाद आप फिर आगे कुछ करोगे देखो क्या क्या दिया गया है आप लिखो हल या सलूसन एबी कॉल एसी कोई टक में रीजन लिखो गीबेन हिंदी मीडियम वाले लिखे दिया है एक बात और है यहां पर वो कौन सी बात है बच्चा ध्यान दो अच्छा साधी नहीं हुई चलो हो जाएगी देखो इधर साइड ध्यान दो यह भूजा बराबर है एबी एसी के बराबर है आपने ट्राइंगल का बेसी कांसेप्ट सिखा था वो क्या था बच्चा वो यह था कि बराबर भूजाओं के सामने के कोण बराबर होते हैं तो कि एसी का अपोजीट एंगल भी है यानि आप यह भी लिख सकते हो कि एंगल भी एक्क्वल एंगल सी लिख सकते हो ना बोलो यह शेयान हो लिख सकते हो रीजन लिखो बराबर भूजा के सम्मु कोण यह हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे इंग्लिज मीडियम वाले समझी रहें क्या लिखना है अपोजिट एंगल आफ इक्वल साइड और इक्वल ऐसे होता ना कुछ चलो हिंदी मीडियम में लिखो फिलाल आप लोग चुकि मारी कलास बेसे इस रूप से हिंदी पेट पंड होती है यह हो गया अब इसमें क्या कर सकते हो आप हम सभी जानते हैं कि तिर्बूज के तीनों कोणों का जो योग होता बच्चा वो 180 होता है हम यहाँ पे लिख सकते हैं एंगल A प्लस एंगल V प्लस एंगल C इक्वल 180 रिजन क्या हो जाएगा रिजन लिखो तिर्बूज के तीनों कोणों का योग क्या होगा लिखो तिर्बूज के तीनों कोणों का योग एक सो असी एंस होता है ठीक है लिखलो इतना हो गया कौसम खाएं है क्या सर के बाद ही करेंगे सर के बाद मतलब क्या चलो ठीक है फिलाल बहुत अच्छे बिल्कुल किरन मौर्या ने राइट ट्रांसलेशन लिखा है बिल्कुल बिल्कुल अपोजिट एंगल मतलब क्या होता उसके बिपरीद जो कौण होते है बराबर होते है यतना ठीक है हमें देखो एंगल एक अमान क्या दिया बच्छा नमबे दिया है ये 90 है एक बात और यहां से सीखो आप लोग B जो है वो C के बराबर है तो हम एक काम कर सकते हैं चाहे तो हम B के जगा पर कोंड C लिखते हैं और ये C पहले से ही रहेगा या फिर दोनों को B भी कर दें कुछ भी एक कर सकते हो तो हम क्या करेंगे एंगल B को ऐसे लिख लेंगे और C की जगा पर भी एंगल B लिख देंगे अब बताओ ऐसा काहे कर दिया हमने इतना बड़ा अन्याय काहे को हुआ ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि B और C बराबर है तो हम लिख सकते हैं इसको दोनों की जगा पर B लिख सकते हैं बस आगे आपका अंसर आगया देखो दो तो इधर आएगा भाग मी 호 जाएगा लेकिन पहले आप 90 इधर ले जाओगे तो यह माइनस में हो जाएगा यहां से आप एंगल B निकालोगे यह घटाओगे तो 90 आएगा यह दो इधर जाएगा भाग में हो जाएगा फाइनल में 45 आएगा यानि कोंड भी कमान कितना आया कितना आया एंगल बी की वैलू आ गई 45 डिगरी तो आप इनको का लिखोगे भाई 45 डिगरी मिश्टर मिथुन सिंग तोमर जी बताओ क्या दिक्कत है फोर पॉइंट वन चैप्टर देखो बच्चा प्लेइलिस्ट में है प्लेइलिस्ट में आप जाके देख लो या फिर आप एक काम करो नंबर पर मैसेज कर देना आप उपर दिखरा वहां पर भी आपको मिल सकता है लेकिन आप प्लेइलिस्ट में जाके देखो अच्छा होग 64 aion key आ एंगल भी इत्वान एंग इसको किसी भी तरह से आप दिखा सकते हो जहाँ दिख रहा न कोई दिख्माइन जो दोनों के मान कितने आगे 45 चल रहा है कि कितने आगे 45 न कर्ण Chief अधिक है चले है बहुत क्वाल्टी真的 आपको न भी दिमा चल रहा है चलिए ठीक है लिख लो भाई जल्दी से अनुपम यादो कीरन मौर्या जी बिल्कुल बेरी गुड बहुत अच्छे आरा एकदम मस्द दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है चलिए लिख लीजिए नोट कर लो फटा फट लिख लो बहुत ही मस्द दिख रहा है एकदम क्लियर दिख रहा है चलो तो हो गया आयुस कुमार जी बिल्कुल बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड चलो तो अब से नेक्स्ट कुश्चन यह आपका सेबन नंबर कु खतम हो जाए ठीक है कुश्चन नंबर आठमा लिखो चलो एकसर साइट सेबन पॉइंट टू कुश्चन नंबर एट उसके बाद यह सेबन पॉइंट हो जाएगा यह खतम हो जाएगा चलो मैं इधर साइट कुश्चन मिटा रहा हूं जो बच्चे सलूसन नहीं लिखे वो लिख लें अभी जो इस्टूडेंट उसका सलूसन नहीं उतार पाए वो उतार लें चुकि हमने एक अच्छी विवस्था किया है कुश्चन एक साइड आंसर एक साइड तो हम कुश्चन ओनली रेज करेंगे सलूसन आपके सामने डिस्पले पे दिखता ही रहेगा इसको ल पार्टिंग की कलाश जरूर देखिए नहीं तो यह नहीं समझ पाऊगे बी और सी बराबर कहें हो गया ठीक है शुरू मैंने बहुत सारे कांसेप्ट कराएं आप लोग उनको जरूर देख लो तभी मज़ा आएगा लिखो अपलो कलाश को लाइक करो ने यार मतलब कहना पड़ता तो अच्छा नहीं रहता है चलो जल्दी करो क्यारा कि दरसाएए कि दरसाएए मतलब सिद्ध कीजिए ठीक है प्रूब कीजिए और क्या करना है किसी संबाहु तिरभूज किसी संभाहू तिर्भूज का परते कौन साथ हंसका होता है बहुत ही आसान है आप लोग यह बताओ इसमें से कौन कौन इसको कर लेगा चल्दी से यस बोलो हाथ उठाओ फटा फटा फट उठाओ संभाहू तिर्भूज का परते कौन साथ अंस होता है यह तो बड़ा छोटा सवाल है यार बच्चा है एकदम आजाएगा किरन मोर्या रामफूल गौन शिवानी अदो आयूस भाई आसीस परजा पती आपको नहीं आएगा का बहुत गदाहा लड़का यार यह कमेंड नहीं आया अभी तक कि दो बार काया लाइक कर रहे हो दो बार करोगे तो फिर कोई मतलब नहीं निकलेगा एक के बार होता है कि सिखाएं क्या लाइक करना कि चलो देखो अगले सवाल पर हम लोग चलते हैं अठों पर जो को बहुत आसान है बिल्कुल सिंपल आईए गायत्री प्रसाथ चतुरबेदी जी सभी को आ जाएगा चलो ठीक है लेकिन मैं कर देता हूं चुकि हमारी जिम्मेदारी इफली मैं बता दे रहा हूं तो फिगर मैं इधर साइट बना देत हूं कि यह क्या है देखो देखलो आप लोग आएगा तब देखनो conspiracy यह एक सामभाहू वुज है तीनों भुजेय बराबर हैं क्या है तीनों भुजेय आपस में बराबर हैं चलो सलू्चन ही और साय्ड में सलूसन दूसरी साइड में स्टार्ट होगा अब मैं इधर साइड क्लियर कर रहूं बोर्ड आप लोग बस एक छण का इंतजार करिए मतलब कुछ पल का चलो आप देखो यहां पर क्या दिया है भाईय संभाहू तिर बुझे तो सिंपल सी बात है तो आप लिखो इहां से स्टार्ट करो देखो क्या है देखो त्यान दो हल सलूसन यहां से स्टार्ट होता है AB equal AC AB equal AC equal BC यह बराबर है इसमें कुछ कहने की बाती नहीं है ब्रेकट में चाहे लिख दो क्यों बराबर है? क्योंकि संभाहुतिर बूजए ब्रेकट में रिजन लिख दो क्या है? संभाहुतिर बूजए ब्रेकट में रिजन लिख दो संभाहु तिर भूज़े चलो आगे क्या कर सकते हो आगे यहाँ पर एक काम और कर सकते हो वो क्या है इसके तीनों कोण भी बराबर है एंगल A इक्वल एंगल B इक्वल एंगल C क्यों बराबर है ब्रेकट में लिखो बराबर भूजाओं के सम्मू कोण बराबर होते हैं इंदी में लिख लो इंगलिश ट्रांसलेशन बताएंगी किरन महर्या बताए बराबर भूजाओं के सम्मू कोण बराबर होते हैं देखो मैं बता दे रहा है उदर साइड में मैंने स्टार्टिंग में कांसेप्ट शिखाया था जो बच्चे देखें उनको कोई दिक्कत नहीं है देखो भाई यह बराबर भुजा एबी एबी के सामने का जो कॉंड है वो क्या सी है है ना लेकिन मैंने थोड़ा सा इसको उल्टा लिखा है इसे मैं सीधा भी कर सकता हूं तो अगर देखा जाते हैं यहां पर आप सी लिखो और अगर एबी लिख तो तब भी गलत नहीं है क्यों गलत इसलिए नहीं चुकि चाहें दो बराबर चार लिखो या फिर चार बराबर दो लिखो मतलब तो ही हुआ लेकिन मैं अगर यहां पर पूरूप करूंगा तो उस किस तरह से यह बन जाएगा ठीक है इसमें कोई दिक्कत नहीं है इतना नो प्राब्लम आप देखो हम सब ही चानते हैं कि तीरबुच के तीनों कोड़ों का योगफ़ एक सो असी अंस होता है तो हम यहां लिख सकते हैं इंगल ए प्लस इंगल बी प्लस इंगल सी इक्वल 180 इसमें किसी को कोई मुसीबत है तो बता दो और भाई कलास को लाइक करो यार इतने बच्चे जुड़े हैं मतलब कहना पड़े बहुत गंदी बात है लाइक करो जल्दिश चलो देखो यह ठीक है और तुमें काम कर सकते हो हमें यह बराबर पता है कि यह तीनों कोड़ आप कर सकते हो ना है सिम्पल से बात है कर सकते हो तो माल लो कि हम यह एंगल एसी लिख लिए और एंगलodus और एंगल सी की जगापर भी में एंगल लिख सकते हैं i will mah 60 यह बोलो कर सकते कि नहीं चाहो तो आप हर जगा बी भी कर दो चुकि तीनों बराबर ने आपस में तो इस तरह से हमारा क्या आएगा 3 angle A equal 180 तो इस तरह से भाई साहब अगर ये इधर आएंगे तो ये 3 हो जाएंगे तो final में angle A equal 60 आएगा यानि कोण A कामान कितना आएगा 60 हनसा आएगा चुकि हम जानते हैं कि तीनों कोण आपस में बराबर है इसलिए क्या हो जाएंगे angle B equal 60 angle C equal 60 मतलब सब equal हो जाएंगे नीचे दिख रहा है इधर साइड में लिख सकता हूं क्या हाँ लिख सकता हूं इधर जगा है तो मैं थोड़ा सा इधर साइड लिख देता हूं आप लोग इधर देख लो ये लो ठीक है अब यहाँ आप लिख होगे आता हा angle B equal 60 angle कामा लगा के C equal 60 नीचे रीजन लग देना चुकि angle A equal angle B angle C ये बराबर है नीचे लिख दो इसके बाद में इती सिद्धम या फिर आता हा सिद्ध हुआ इंगलिस वाले लिख देंगे hence proved hence proved इस प्रकार सिद्ध हुआ ठीक है समझ में आ गया ना सभी को किसी को कोई doubt है तो बता दो अच्चा चलिए ठीक है बिल्कुल बहुत अच्चे very good चलिए ठीक है कहरा कि तिर्भूज ABC और DBC एक ही आधार BC पर बने दो समझ बाहु तिर्भूज इस प्रकार हैं यानि कहने का ये मतलब है इधर साइड फिगर आप लोग देखो चितर देखो क्या कह रहा है कहरा कि जो तिर्भूज है ABC BC मतलब ये बड़ा वाला पूरा तिर्भूज और BDC ये जो छोटा वाला बीच में बन रहा है ये दोनों तिर्भूज एक ही आधार यानि कि सेम आधार पर बने है और वो आधार कौन सा है भाई वो बेस है आपका BC चुकि देखो ये तिर्भूज जो बन रहें दोनों वो BC पर ही दो बन रहें ना है ना असुतोस कुमार तुमको पढ़ना है कि नी पढ़ना है पढ़ना है ना तो चुपचा पढ़ लो चलो आगे देखो क्या कहता है ध्यान दीजिए इधर साइड मैं आपको कुश्चन दिखा रहा हूँ ये देखो कह रहा कि A और D भूजा BC के A कही और इस्थित है A और D जो है वो भूजा BC के A कही और इस्थित है इसका मतलब समझो यहाँ अब फिर से फिगर देखो A और D भूजा BC के A कही और इस्थित है यानि जो बिंदू है A और D ये भुजा आपकी है BC इसके एक ही और इस्थित है मतलब दोनों एक ही साइड तो है न दोनों एक ही साइड है न चलो देखो आगे कुश्चन क्या कहता है हम एक बार कुश्चन देखेंगे फीर एक बार फिकर देखेंगे देखो कुश्चन में आगे क्या कहता है इतना तक हो गया कहलब है कि यदि A.D. को बढ़ाया जाए तो BC को बिंदू P पर पर परतिछे दिद करती है A.D. को बढ़ाया जाए देखो यहाँ पर दिखा आपको दिखाया भी गया है A, D इसको बढ़ाया जा मतलब नीचे को तो बिंदू P पर पर परतिशेदित करती है मतलब यह है कि पहले यह भुजा यहीं तक थी यह रेखा यहीं तक थी ठीक है? उसके बाद क्या हुआ? इसको बढ़ाया गया यह यहाँ तक थीक है? तो यह P पर क्या कर रही? परतिशेदित कर रही है बात समझ में आई न? यही कह रहा था बस कुश्चन इतना ही है तो पूछ रहा है इसमें दरफाये मतलब दिखाये यानि कि सिद्ध कीजिए अब क्या-क्या सिद्ध करना है यहाँ से देखो ध्यान से क्या-क्या सिद्ध करना है ध्यान दो आप सभी बच्चे जो भी है ठीक है? क्या-क्या पूरूब करना है ध्यान दीजिए A, B, D Congruence to A, C, D मतलब तिरभुज A, B, D जो है वो A, C, D के सरवांगसम है यहाँ पर फिगर देखो फिगर मैंने थोड़ा दूर बनाया है A, B, D मतलब ये तिरभुज जहां मैं हाथ रखाऊं ध्यान दो ये ट्रेंगल जहां मैं हाथ रख रहा हूं A, B, D कहरा है ये Congruence है सरवांगसम है A, C, D, K A, C, D मतलब ये तिरभुज और ये तिरभुज हमें Congruence सिद्ध करना है सरवांगसम सिद्ध करना है ठीक है? सीवांगसम पंचाल जी कुछ समझ में आ रहा है चलिए अब ध्यान दो क्या करना है? सबसे पहले हमें सिर्फ एक लेके चलना है तो Congruence का रूल तो आप लोग जानते हो पहले आप ये बताओ किताब है सबके पास कख्छा नो कि NCRT बुक जिनके पास है जल्दी से यस बोलो फटा फट सबके पास बुक है न? बुक है न सबके पास? असुतोस कुमार तुम्हारा तो सब सही है बस तुम चुपचा पढ़ लो अच्छा है चलो चले है सबी के पास बुक है न? देखो अब हम इसको प्रूब करेंगे कैसे देखो जो जो दिया सबसे पहले हम वो लेके चलेंगे अब दिया क्या क्या है यह देखो ध्यान दो एक तिरभूज हमें दिया है जो कि आपके सामने दिखे रहा है उधर हम ट्राइंगल पर चलेंगे ठीक है फिगर देखो कुईस्टन जाने दो बुक है न सबके पास? चलो ठीक है आप सभी बुक में अपने कुईस्टन देखना कुईस्टन मने पढ़ दिया अब हम इसको हल करेंगे सलूशन करेंगे ठीक है लिखो तिरभूज A, B, D A, B, D इस तिरभूज में सलूशन यहां से स्टार्ट होता लिखो हल लिखो तिरभूज A, B, D और एक दूसरा तिरभूज लोगे A, C, D कौन? A, C, D A, C, D मतलब यह तिरभूज और यह तिरभूज में लिखो तिरभूज A, C, D में इन दिनों तिरभूज को हम लेके क्या करेंगे? इनको काइंगरोयंस सिद्ध भी करना है इनी दोनों को हमें सरवांगसम भी करना है देखो अब इसमें हम ध्यान से देखें कि हमें कुछ बराबर दिया है कुछ बराबर है कुछ बराबर हो सकता है वही सब दिखा के तभी तो सरवांगसम सिद्ध करेंगे न तो आप अगर ध्यान से देखो बच्चा, तो इसमें A, B वरावर A, C दिया है, अब कहोगे कहे को A, B, A, C कहे दिया है, देखो ध्यान दो बच्चा, A, B, A, C इसलिए दिया है, क्योंकि ये संदुबाहुतिर्भूज है, पहले ही चित्र में कहा है न, क्या है ये, संदुबाह ठीक है, भारती जी, चुपचा पढ़ लो, अगर पढ़ना है, तो बस बाद में बात करना, ठीक है, चलो, आगे चले, आप नमबर पर संपर करिए बाद में, डिश्टरब मत करिए, बस प्लीज, अब बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, चलो, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा म यहाँ पर देखनी है, जो लोग आपको डिश्टरब करें, उनको बलाक भी करना है, क्योंकि बात क्या है, कुछ ऐसे भी नलाइक टाइप के बच्ची आजाते हैं, जो एक ही बार, यह कही बात को बार, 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 लिखा करते हैं, तो उनको मुझे कुछ देर के लिए, ब चलो, अिबी, असी बराबर है, यह दिया है, पहले से दिया था, है अल्रेडी, यहाँ पर एक और चीज बराबर है, वो का है, डी बी बराबर है, dc के देखो कैसे db बराबर है dc के अब db dc कहां है db dc कहां है भाई देखो db ये है न चाहे bd बोलो चाहे db बोलो और dc ये है ये दोनों बराबर हैं क्यों क्यों बराबर हैं क्यों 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 है पर बने दो सम्दुवाहुतिर भूज हैं वाई कोईस्टन ने हैं कि बदावर हैं और यह यह आपस में बदाबर है है, ठीक है सही चल रहा है कि कुछ दिक़्कत हो रही भाई किसी को, बताइए तसाभी बच्चे बताओ अच्छा तो तुम परचार करने आई हो तो तुमको मैं इसलिए तो बिदा कर रहा हूँ ना चलो ठीक है गूड ढोल मजीराक साथ गाना गाने वाले आने बढ़ते आंके और पढ़ने वाले आते बच्चे ना चलो यह हो गया हाँ यह काहे को बराबर है को लिखेख लो यह भी दिया है इतना हो गया बात खतम तो चीज़े हमें क्या हो गई दो साइड इकुल हो गई अभी लेकिन इतने में काइंगुर्म मुझन हम लोग सिध्नाइब कर सकते हैं इसके लिए हमें और भी कुछ चीजें चाहिए तब हम इनको सरबांग समसिद्र कर सकते हैं न और वो कौन सी चीज है देखो आगे इसमें हमें काम कर सकते हैं बच्चा अगर हम देखें AD AD तो इस तिर्भुज में यानि यह जो ADB है या फिर BDA और यह CD जो इधर वाला है इन दोनों में common है AD common है की नहीं भाई ADB और ACD इन दोनों में AD आता है न दोनों में AD का यूज है न तो दोनों क्या है यह दोनों बराबर है है न वच्चा बराबर है लिखो AD AD equal AD अब बराबर काहे लिए है बराबर क्यूं है कोश्टक में लिखो रीजन लिखो common हिंदी में लिखेंगे उभायनिस्ट कामन को हिंदी में उभायनिस्ट बोलते हैं बहुत ही कटिन होता हिंदी इंगली साफान है इतना समझ में आया ना पिंकी सिंग ठाकुर जी कोई द समझ में आरह है विए तो यह थोए तक में àiम कन अरदय का यह और यह मैरे पास में यह इसलिए नहीं आरा चलो देखो आप क्या है यह बुजा यह बुजा यह बराबर हो गई तीन बुजा बराबर हो गई बच्चा क्या हो गया यह कई अ Sign real surprise हो गए न क्या लिखोगे अब अब लिखो अता हां ट्राइंगल ए वी डी का इंगुरेंस टू यानि कि सरवांगसम का चिन्ना लगा होगे ए सी डी ये दोनों क्या हो गए सरवांगसम हो गए क्यों हो गए रीजन लिख लो कोईश्टक में बाई अस एस एस रूल मतलब साइड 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 सम क्या बलते हैं से सरवांगसम नियम से है ना दिनेस मिसरा जी बताइए समझ में आ रहा ना ठीक है लिख लिया हो गया ना इतना यानि अब हमारा जो पहला question था proved हो गया जल्दी से देख लो इसको 30 second के अंदर देख लो फिर मैं इसको हटाऊँगा screen से फिर मैं दूसरा करूँगा चूकि exercise 7.3 है न बच्चा इसमें पहले question में 4 पार्ट है तो चारों पार्ट हमें अलग-अलग हल करने है ना इसमें से मैंने पहला कर दिए इधर side question देख लो question देख लो बच्चा ये देखो इधर side question दिख रहा पूरा देख लो देखो यहाँ पे question इधर side देखो ये पूरा ये question है ठीक है तो इसमें का ये first part हो गया done फर्स्ट पार्ट डन हो गया अब हमें सिकेंट पार्ट करना है है ना बलबीर जी आ रहा समझ में बलबीर मीना पहले दिन जुड़े हो ना बच्चा तो रेगुलर क्लास देखोगे तो आएगा बाबू ठीक है हर दिन देखोगे तब भी आएगा एक दिन में नहीं आएगा चलो यह हो गया अब हम इसको इरेज करेंगे इसको रफ कर देंगे यहां से मिटा देंगे फिर नेक्स्ट पार्ट इसका सिकेंड करेंगे इसमें भी हमें का इंग्रूएंसी ही सिद्ध करना है चलो आप सभी NCRT बूक लेकर बैठा करो अगर बूक लिये रहोगे तो थोड की बार पढ़ोगे बहुत सारी चीज़ें आपको उसमें से मिलेंगी चलो अगला क्या करना है क्विश्टन एक बार फिर से देख लो एक नजर में कि कह रहा कि ए बीपी को पूरा जो सीधा इदर दिख रहा है इसको ACP के कांगुरियंस से सिद्ध करना है ACP यानि यह तिर्भूज और यह तिर्भूज हमें क्या करना कांगुरियंस करना है ठीक है ध्यान से देखो बहुत ही मांदारी से देखना तभी समझ में आए का बच्चा चलो देखो आप क् जो बच्च हिंदी में वोग लिखेंगे तिर्भूज ए यह जानी यह prep नोल इसमें क्या बराबर दिया है क्या बराबर हम कर सकते हैं वो चीजी हम करेंगे ठीक है अब देखो फीगर देखो और यहां पे सलूशन करो चित्र देखके यहां पे सलूशन करो तो question से कोई मतलब नहीं question पीछे है चलो इसमें अगर आप देखो तो a,b,ac की बराबर दिया है भाईया क्योंकि इसमें पूरा यूज हो रहा है यह पूरा full triangle हम यूज कर रहे हैं तो a,b,ac की बराबर दिया question में कहा था लिखो a,b,ac,regional हो जाएगा दिया है इंग्लिस मीडियम होले लिख लेंगे given बस इतना ही बाकी कोछ अलग नहीं करना है ठीक है जिन बच्चों की आज पहली कलास है वो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और regular देखेंगे उनको पक्का आएगा ठीक है मनी सुपाध्या जी बिरिजिकांत मिस्रा और धंसा आगर बरहाबर आगे इसमें चीज और बराबर है अदेखो अभी अभी हम लोगोंने क्या कैंग्उरेंश किया थे एmm hun ए सी डी अभ एभी हमने यह थिरूज और यह तिर्भू सर्वांग समसिद्ध किया है किया है न तो उसका भी तो कुछ यूज करेंगे न इसमें तो क्या करोगे लिखो ट्रेंगल यह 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 बी ए पी यह देखो बी ए पी मतलब यह कौण जो है ए वाला एंड एक कौण एसी पी कौन सा ए ए सी और यह पी मतलब यह कौण यह दोनों कौण भी तो आपस में बराबर हैं क्यों बराबर है क्योंकि जो बीच वाली लाइन है इसको समझभाजित कर रही न आदे आधे बाट रही न तो क्या लिख पाओगे तुम लिखो जल्दी से यहा एक कौल सी एपी लिखो चलो फटा फट लिखो भाई अच्छा समझ में आ रहा देखो इनको मैं एक मनी सुपाद ध्याया है इनको मैं आ से हटा दू थोड़ा देर के लिए हां देखो लिखो लिखो फट से लिखो क्या क्या मैंने जो कहा वही एंगल तो आपको लिखना न एंगल से वह एंची पी हएक क्या थुम लोगको देखी रहा दैस इस एपी नतलम नहीं हुए उसी एपी यह दोनों बराबर हैं अब देखो बराबर क्यों है पारबर क्यों है घृतित कोधान दो आज नाम पहलातों चलो अब हमें दो चीज तो बराबर मिल गया लेकिन दो बराबर में हम किसी को तिर्भूज को काइंगर्वेंस सिद्ध नहीं कर सकते हैं सरबांगसम होने के लिए तीन चीजें बराबर होना जरूरी है सिद्ध में सिद्ध मोश्ट मोश्ट इंपॉर्टेंट है है नौर वह क्यों देखो यह क्यों बराबर हुआ इसके रीजन भी लिख लो आप लिखो by cpct लिखो by cpct by cpct मतलब किस पर लगता है पाता है आपको जो दो तिर्भुच सरवांगसम होते हैं उन्हीं पर cpct लगता है उनके संगत कौन संगत भुजाओं और उनकी जो भी corresponding side या angle होते हैं उन्हीं पर अधारित क्या होता है यह सब किये जाता है न आप चलो आगे द का हो तो लिख लो क्योंकि पहले ही ऊपर हम सिद्ध कर चुके हैं हमने क्या फ्रूफ किया था अभी अभी मैंने सिद्ध किया था ए बी डी इंग्रुइंस है तो भाई अगर यह दोनों तिर्भूज का एंग्रुएंस है और फिर तुम जब इसको करोगे तो वहां से कुछ help लोगे ना यह दोनों कॉन तो बराबर हो जाएंगे न क्यों बराबर होंगे यह तिर्भूज और यह अगर सर्वांग सम्हें य दोनों इसलिए क्या यह बराबर हैं इसमें एक चीज और बराबर है वो का बराबर है ध्यान दो अगर हम बात करें ABP यह ABP और ACP की तो यह AP दोनों में है ना अगर हम ABP और ACP देखें ABP तो AP दोनों में है ना दोनों तिरभूज में आ रही ना तो क्या करोगे आप इसे लिख सकते हो बच्चा AP equal AP लिख सकते हो ना क्यों लिख सकते हो हां रीजन लिखो common है क्यों भाई common है ना दोनों में दोनों में common है तो हम बराबर लिख सकते हैं लिखो common है हो गया ये भी खतम क्यों हमें मिल गया तीन चीजे मिल गई बस अब नीचे लिखो देखो ये भूजा बराबर ये कोण ब बराबर अब नीचे लिखो अताहा यह जो इंग्लिस मीडियम वाले बच्चे हैं वो लोग लिख सकते हैं क्या बोलते हैं उसे ऐसे चिन्द बनाके ना सो देरफोर अपना लेंगोज में लिख लो चलो मैं हिंदी में पढ़ाता हूं लिखो आप लोग ट्रेंगल ए बीप काइंगुरेंज टू ए सी पी देखो का मतलब सरवांगसम का चिन्हा लगाना है बस बाकी कुछ नहीं करना है ठीक है यह हो गया रीजन लिखो गये बाई देखो यस ए एस है ना यस एस रूल यानि साइड एंगल साइड रूल से यह भी क्या हो गया काइं कुछ सिकेंड के लिए कुईस्चन दिखेंगे उसके बाद फिर हम इसको करके आगे बढ़ेंगे आप लोग इसका स्क्रीन साट ले लो ठीक है भाई बलबीर मीना इंगलीस मीडियम में बच्चा अगर आप हो तो मैं लगभग कोसिस करता हूं इंगलीस में बोलता हूं ले इंगलीस मीडियम वाले बच्चे भी इसको समझ सकें इसलिए हम हर एक परकार का वर्ड यहां पर इंगलीस में यूज करते हैं ठीक है किरन मौर्रा बिल्कुल सेंटेंस राइट इन्होंने लिखा हुआ है हैंस इट इज का इंगरेंट है ना नीचे लिख लो ऐसे ही बाई कि एस एस नहीं होगा एस एस होगा किरन मौर्रा जी आपने दूसरे वाले में थोड़ा सा मिश्टेक किया है यह एस एस द्वारा जो है केंगरेंट हुआ है हाँ फ़श्ट वाला एस एस से हुआ था चलो तो अब हम दो कुश्चन कर चुके हैं अब हम एक बार फिर से लाइट जला दूं क्या मैं लाइट जलने दिख रहा है चमक रहा है क्या देखो चमक नहीं रहा ना ठीक है देखो क्या कह रहा है हमने पहला कर लिया पहला कर लिया दूसरा वाला जो है यह यह भी मैंने कर लिया तीसरा वाला देखो क्या कह रहा है एपी कोण ए और डी दो कि जो AP है वो कोड़ A और D दोनों को byset कर रहा है मतलब फिगर पर चलो अब फिगर पर चलो कि देखो यहां पर यह जो रेखा AP है AP जो बीच-बीच से गई है इसको में पुरूप करना है कि यह एंगल A and D दोनों को byset कर रहा है दोनों को सम्दुभाजित करता है यह हमें क्या करना प्रूप करना तीसरे में चलो तो इसको आप लोग लिख लिए हम इसको विदेश करके उस पर बढ़ेंगे ठीक है उदय सिंग घंदी मीडियम में ही पढ़ाएंगे मुझे पता है कि अदिकान्स बच्चे सब हिंदी मीडियम में ही है तो प्राव्लम की बात नहीं है चलिए English Medium वाले बच्चें भी चाहें तो पड़ सकते हैं, जैसे बहुत से बच्चें इसमें English Medium से हैं, किरन सिंग भी English Medium से हैं, मोही तग रही भी English Medium से हैं, और मुझे जादा नाम तो नहीं याद लेकिन कई बच्चें जो English Medium से हैं, CBSC वाले तो वह भी समझ सकते हैं चलो हम थार्ट पर चलते हैं ध्यान देना दियाती बोर्ड क्या है भाई यह बहुत लंबी कहानी लिख दिया आज जलिए ठीक है अब आगले पर चलते हैं थार्ड पार्ड पे देखो अभी अभी जो हमने प्रूब किया है उनी को ले करके हम क्या करेंगे आगे बढ़ेंगे ठीक है ना भाई चलो ध्यान दो थार्ड पार्ट लिखो आप लोग question तो देखी रहे हो question तो आपके पास book में है मैंने पहले question दिखाया एक बार फिर से देख लो देखो question था कि तिरभूज ABC और DBC एक ही आधार BC पर बने दो सम्दुबाहू तिरभूज इस परकार से हैं कि A और D भूजा BC के एक ही और इस्थित है यदि AD बढ़ाने पर BC को बिंदू P पर पतिछे दित करे मतलब वही बाइसेक्ट करें बोलते हैं तो दर्साइए दिखाई यह यानि कि प्रूब कीजिए तो ट्रेंगल ABD टू ACD तिरभूज ABD सरवांगसम है ACD के तिरभूज ABP सरवांगसम है ACP के यह दो मैंने कर दिया यह प्रूब हो गया तीसरा क्या कह रहा है देखो वाई तीसरा भी एक है एभी में प्रूब करना कि AP कोण A और D दोनों को सम 30 वाला पुरूब करेंगे एधर सायड चलो cham चत्र हो चलो चितर की तरफ चलते हैं फिगर की तरफ चलते हैं ध्यान दो अब हाँ हाँ अब क्या लिखोगे देखो हम सिद्ध कर चुके हैं क्या क्या थार्ड वालें लिखो आइस अblCR sup हम सिद्ध कर चुके हैं क्या क्या सिद्ध कर चुके हैं वही लिखो एंगल वी एपी एंगल वी एपी इकल सी एपी सी एपी देखो यह दोनों एंगल ऐसे क्यूं है अब बताओ चलो अभी अभी मैंने सिद्ध क्या पीछे इसको बताने जरूर्थ ही नहीं है अब हमें क्या करना है एपी लिखो एपी कोण एको सम्दुभाजित करता है लिखो यह हमें सिद्ध करना है ठीक है एपी कामा लगा दो कोण एको सम्दुभाजित करता है ज़्यादा अच्छा रहेगा एपी वाइसेट एंगल ए थोड़ा छोटा हो जाएगा थिक है हिंदी मीडियो में अपना लिख लेंगे हिंदी में AP by set angle A, ठीक है, यह हो गया, इसमें तो कुछ जादा करना है, नहीं मैंने लिख दिया, अब आगे देखो इसमें क्या क्या करोगे, हमें दो तिर्भूज ले करके इनको हल करना है, कौन-कौन, एक तो BDP, BDP, यानि नीचे वाले में आ जाओ, मतलब देखो, जो नीचे दो तिर्भूज बने थे, इनको ले करके हम क्या करेंगे, इनको प्रूब कर देंगे, BDP, या फिर आप ऐसे बोलो BPD, ठीक है, तो लिखो, तिर्भूज BDP, तिर्भूज BDP, और, दूसरा कौन सा तिर्भूज है, उसके साइड में, देखो बगल में देखो, इधर साइड में क्या है, ये CPD, ये CDP है न, तो लिखो, लिखो जल्दी लिखो, CDP से, चलो, CDP से, तिर्भूज CDP से, आगे देखो क्या होगा, ये ठीक है, अगर यहां पे ध्यान दो, तो दो साइडे बराबर हैं, ये BD, CD के बराबर हैं न, भाई, है न, बराबर, बिल्कुल, छोटू जी, बिल्कुल, बेरी गुड, देखो, कुछ बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं, BD, CDP के बच्चा, देखो, BD, CDP के इक्वल क् दोनों समदलिबा हुँ तिर भूज़, अगर समदलिबा हुएं तो दो साइडे इक्वल होंगी, ये दिया है, इसके अलमा इसमें और भी दिया है, क्या दिया है, अगर हम ये और ये तिर भूज़ लें, तो बीच वाली ये DP जो भूज़ ये भी दोनों में common हैं, दोनों में common है ना तो आप लीख होगे dp equal dp भाई यह dp equal dp क्यूं है देखो ध्यान दो मिस्टर रासुतोस कुमार पढ़ लो पिंकी के पीछे मत पढ़ो यह तो गडबड हो जायेगा चलो यह हो गया आप इतने में तो यह कुछ होगा ही नहीं जब तक कम से कम तीन दीजान ना निकले है ना bd equal cd कौन बतारा भाई sony जी बहुत अच्छे चलिए आगे इसमें हमें काम और कर सकते हैं बीपी को सीपी के बराबर कर सकते हैं मैं सिंपल सा नीचे दिया यह बीपी जो है सीपी के बराबर है क्यों बराबर है क्यों बराबर है चूकि जो बी है वो जो पी है बिंदू पी वह बीसी को समद्धिभाजित करता है तो आप यहां पर लिख सकते हो बीपी इक्वल CP region लिख तो कोश्ठक में क्या लिखोगी region लिख दो by CP CT ठीक है CP CT अब CP CT का यह लिए चुक्कि इसके पहले आल्रेडी हम लोग यह triangle और यह triangle congruence कर चुके हैं इसके पहले हमने इसमें दो triangle को congruence सिद्ध किया है तो आप लोग क्या करोगे अगर APB और ACP ले लो तब भी इनमें congruence वाले rules से मैंने इनको सिद्ध कर दिया था तो यह दोनों बराबर हो जाएंगी क्योंकि यह corresponding side है है ना हाँ एक region यह भी हो जाएगा कि बिंदु पी जो है वह मध्य बिंदु है लेकिन सबसे अच्छा रेजन यह होगा कि हमने अभी अभी दोनों को सर्वांग सम सिद्ध किया था तो वह corresponding side हो जाएंगी equal ठीक है आप चलो आगे क्या करोगे यह तो इतना हो गया इतना हो गया तो फिर करना सर्वांग समसिद्ध हो गये तब तो जो निकालना था कि बिंदु जो है उसको सर्वांग सम्दुभाजित करता बाइसेक्ट करता वो तो प्रूब हो जाएगा इतोमेटिक लिखो कि आता कौन कौन सा ट्रेंगल था भाई कौन कौन ने लिया था यह दोनों सर्वांग समसिद्ध हो गए और सर्वांग सम जब सिद्ध हो गए तब आप लिख सकते हो नीचे हिंदी में ए पिट इदी को समधिभाजीत करता है ठीक है बिंदु ड को सम्धिभाजीत करता है ठीक है लिख दो जल्दी सिद्म लिखें फट से उसके बाद चलो उतारो हो गया ना जल्दी करो फट से लिख लो इसको हो गया इसके उपर जो ए वाला था उसको उपर ही मैंने सिद्ध करा दिया वह उपर ही हो गया था ठीक है CPCT का मतलब नहीं आता गयतरी परसाथ जी तो बच्चा पीछे का कलास देखो ना यार तुम पीछे का कलास नहीं देखोगे तो नहीं समझ में आएगा जो इस्टूडेंट पीछे की कलास अभी तक नहीं देखे वो जरूर देखें तब ही समझ में आएगा नहीं तो समझ में पार्ट था वो हो गया अभी इसमें एक पार्ट और है वो भी मैं करवाऊंगा इसको आप जल्दी से लिख लो आपके पास कुछ सिकेने का टाइम है ठीक है स्क्रीन साथ ले लो जल्दी से लिखने में ज्यादा समय लगेगा मैं पूरा बोर्ड आपको दिखा रहा हूं सामन को बराँबर करके लिख दिया था कि जब देखो एक बाशा ओरे हां पर आप πολोग क्लियर कर लो हमें ।but कि जो AP है वो a कोण a और कोण d दोनों को समधिभाजित करता है तो हमें a को समधिभाजित करता है दिखाने के लिए ज़ादा कुछ नहीं करना था हमें इनको दोनों को सिर्फ बराबर दिखा देना था जो b apr और c ap कोण बराबर है जाहिर सी बात है यह जो है वो एपी द्वारा संद्विभाजित हो रहा है इसमें कुछ करना ही नहीं था लेकिन जो बिंदू डी है इसको दिखाने के लिए हमें इतना बड़ा पर्खिदिया करना पड़ा और जब हमने इन दोनों को कांगुरेंस कर दिया इन दोनों छोट के तिरभुज को त यहां पर तो दिया है नहीं यार चौथा कुशन मैं लिखा नहीं है इसमें पार्ट और है आप लोग कहो तो मैं लिख देता हूं चौथा पार्ट करवादू की रहने दूए की पार्ट और है वो भी छोटा सा है कर लोगे आप लोगो ऐसे दीर सिंग कुस्वाहा भाइद पीछे जो नहीं समझ मैं उसे कमेंट कर रहां एक पार्ट और करवाओं की ना करवाओं कर लोगे आप लोग वह बहुत आसान है वह कहिरा कि A.P.Rekha-khand BC का लंब ऑसम्दूभाजक है यानि यहां पे देखो जो एक है वह बीशी का लंब सम्दूभाजक है इसको सीद्ध क करना वैसे है तो दिख रहा है और जैसे देख लो यह मालोब भी कि यह जी रिखा सीधी सीधी इस पहारी तो क्या लम तो है लेकिन इसका लम्ब समद्भाज्य कई से प्रूब करना है पोना भी बिल्कुल और हुए है विश्ट ही इस वाई जी विल्कुल रइट चलो ठीक है या नश कर लोगे ना गाल दें चलो ठीक है चलो ठीक है ठीक है मैं करवा देता हूं आप इसन में से कुछ मिटा mica फिर में करवाँ गार इसको उसको या फिर यहीं कर लो ऊपर लिख देता हूं चलो अ आप लोग बुक ले के बैठा करें जिनके पास बुक नहीं है ले लो बिना बुक के समझ में कमायेंगा आएगा तो समझ में चुकीमें question लिखता हूं लेकिन उतना अच्छा नहीं समझ में आएगा किताब रहती तो दूसरी बात रहती फॉर पार्ट लिखो फॉर पार्ट लिखो सबी बच्चे लिखो जल्दी से कह रहा कि A.P. रेखा खंड B.C. का सम्दुभाजक है यह कुष्टन है A.P. रेखा खंड B.C. का लंब सम्दुभाजक है सम्दुभाजक का मतलब भी सेक्टर है ना मतलब जो बीच बीच से डिबाइड करता है अब फिगर देखो और यह कुष्टन का पार्ट देखो चार बस पाकि और कुष्टन नहीं देखना है क्या करना है चलो देखान से आप लोग इसे लिख लो उसके बाद फिर हम लोग आगे चलते हैं देखो यह जो B.C. है उसको A.P. लंब सम्दुभाजक करता है यह में सिद्ध करके दिखाना है लिख लिए जल दी करो चलो लिखो फट से अब देखो इसमें दो ट्राइंगल है एक A.B.P और अभी अभी मैंने सरबांग सब सिद्ध किया था सरबांग सम्द पहले ही सिद्ध कर चुके है आप लिखो चुकी ट्राइंगल A.P.B. है ना A.P.B. वसे A.B.P लिखो ज़्यादा अच्छा रहेगा A.P.B. थोड़ा सा गड़बर लग रहा है A.B.P और ट्राइंगल यह इसके बगल वाला जो है A.C.P A.C.P. से यह पिर में चाहिए जो भी लिख लो यह दोनों को लेकिन हम पहले से आरेड़ी कैंग्रुएंस सिद्ध कर चुके हैं सरबांग सम्सिद्ध कर चुके हैं तो इसको लिखना थोड़ा सा गड़बर लग रहा है यह फिर मतलब वालग हो जाएगा लिखो चुकि A.B.P. कांग्रियंस टू A.C.P. यह हम पहले से कर चुके हैं अभी देखो दूसरा तीसरा पार्ट किया था उसमें किया था ना इसको कांग्रियंस करके दिखाया था पहले से दिखाया था आप सभी को C.P.C.T. रूल बने पढ़ाया है जिसमें आप लोग पढ़े हैं कि जो करस्पांडिंग साइड होती है किसी भी दो कांग्रियंस ट्रेंगल की वह करस्पांडिंग साइड इक्वल होती है करस्पांडिंग एंगल जो होते हैं यह सब कंसेप्ट अगर आपने सीखा है तो फिर इसका जो अगला पार्ट है उसको सिद् ही जी है लिखो जल्दी लिखो चलो यहां पर अब आप लिख सकते हो एंगल देखो यहां पर जो एंगल है बी पी डी बी और डी यह एंगल और दूसरा एंगल इसमें है CPD यह दोनों बराबर होगा कौन कौन अरे यह यह बगल वाला CPD यानि यह एंगल और यह एंगल भाई सिम्पल से बात है बराबर होगा तो आप लिखो यहां पर बी पी डी इकवल एंगल CPD लिख लो इतना जल्दी से चलो यह बराबर कहले होगा क्यूं होगा रीजन क्या है बाई सीपी सीटी चुकि इसके पहले हमें दोनों को कांग्रुएंस भी सिद्ध कर चुके है ठीक है अब इसमें हमें काम कर सकते हैं देखो हम सभी जानते हैं क कि जो लीनियर बना रहे है कौंग कौं यह सीधा-फिदा लाइन अगरम देखें तो क्या लीनियर बना रहा आना यानि बी पीडी और CPD BPD और CPD दोनों जोड़ेंगे तो 180 होगा क्योंकि दोनों एक ही रेखा पर बने हुए कोण है linear pair या नहीं रखी कि कुम बनाते हैं तो आप लिखोगे angle BPD plus angle CPD CPD equal exchange यह परमिय है आपको पता है कि नहीं देखा आप नहीं जो linear pair होते हैं यह लीनियर पेयर अल्टरनेट एंगल इंटिरियर एंगल इक्स्टिरियर एंगल यह सब basic concept जब introduction बताया गया था तब पढ़ाया गया है अगर आपने नहीं देखा है तो यहां पर समझ में पर नहीं आएगा यह linear pair क्या है इसमें रिजल लिखो ऐसा क्यूं हुआ लिखो बाई linear pair कि यह फिर linear लिख दो बस ठीक है कि लीनियर पेर हिंदी में लिख दो रैखी क्यूंग मों ठीक है रैखी क्यूंग बनाते हैं इसलिए क्या है बराबर है कि अब आप एक काम कर सकते हो सबसे आभर आप देखो तो यह दोनों बराबर हमने सिद्र किया पहले से अब यह कईसे आया है दूसरे के सायता से आया था ,। 또 यहां पर हम देखे कि जो BPD है वो CPD के बराबर है, तो हम BPD के जगा पर CPD लिख सकते हैं। लिख सकते हैं कि हैं कि नहीं? चुकि यह दोनों कुणड बराबर हैं, तो हम एक काम करेंगे। इसकी जगह पे हम CPD लिख देंगे चुकि यह दोनों बराबर हैं तो आप यहां लिखोगे एंगल CPD प्लस एंगल CPD इक्वाल 180 और भाई जब इन दोनों को जोड़ोगे तो टू एंगल CPD इक्वाल 180 आएगा ठीक है यह इतना हो जाएगा यहां से जब आप फाइनल में CPD निकालोगे तो 180 अपांटू आएगा और इसको अगर हम एक इस्टेप और आगे बढ़ाएंगे तो जो CPD और 90 आजाएगा है ना कितना आ गया 90 टिग्री आ गया ना और हमें क्या करना था हमें यही तो सभूमयूध का जाएगा न regams का कोंड बनाए तब ही होता है ना अब इसका मतलब यह नहीं होता जैसे यह रेखा इसके मैं ऐसे किंध यह नहीं है वह सीधा सीधा होनी सेजहिएह सीधा बना रहा मैंने प्रूब करके दिखा दिया अता यह भी क्या होगे सिद्ध हो गया तो इसके जितने भी पार्ट थे वह सब हो गये फोर पार्ट कुस्चन फिर से इधर देख लो इक बार यह इसमें चार पार्ट थे चारों मैंने करवा दिए देखे कुश्चन पहले पढ़ेंगे इधर साइड में कुश्चन है और 2 साइड में उसके फिगर बने हुए है अब आपको ध्यान देना है और ध्यान पूर्बग देखना है कि क्या करना है इसमें और कैसे करना है देखो question कहता है कि एक तिर्भूज ABC की दो भूजाएं AB और BC एक तिर्भूज की दो भूजाएं AB और BC ये तिर्भूज है इसकी दो भूजा AB और ये BC आगे देखो जैसे जैसे बोलेंगे वैसे पढ़ते जाओ तथा माधिका A.M. क्रमसा दूसरे तिर्भूज की भूजाओं P.Q.R. तथा माधिका P.N. के बराबर हैं, कहने का इनका यह मतलब है कि इस तिर्भूज की जो भूजा A.B. है और यह जो भूजा है B.C. ठीक है? और जो माधिका बीच में मीडियन एम यह दूसरे तिर्भूज यानि कि जो सिकेंड वाला ट्रेंगल है यह वाला इसके संगत भूजा एक प्रकार से अगर बोलें जैसे देखो इसमें लिखा है न करमसा PQ QR तथा माधिका PN के बराबर है यानि कि जो भूजा A B है वो दूसरे तिर्भूज के PQ के बराबर है और जो भुजा इसमें BC है वो दूसरे तिर्भुज के ये QR के बराबर है तथा फर्स्ट ट्राइंगल की जो मादिका अनिमीडियन AM है वो दूसरे ट्राइंगल की मादिका ये PN के क्या है बराबर है ये चीजें आपको क्या करी गई है? बताई गई है, दी गई है ठीक है चले आगे आप देखो ध्यान दो अब क्या करेंगी हम बहुत ही आसान है एकदम सिंपल है एक लाइन का कुष्चन है आप लोग इसको बड़े अराम से कर सकते हो सबसे पहले आप लोग लिखोगे दिया है यहां पे लिखो हल दिया है देखो इसमें हमें बहुत चीज पैंफिलाल देखो क्यों इसमें बहुत सारी चीजें दिगए हैं अगर आप यहाँ पर ध्यान दो तो A-b-p-q के बराबर दिया है b-c जो है वो qr के बराबर दिया है P-n जो है वो a-m के बराबर दिया है तो हम क्या और कैंगरियंस कर देगमदासानी से देखों किसमें करना है ABC और PQR को केंगरेंस करना है यानि ABM और PQN यानि यह तिर्भूज और यह तिर्भूज हमें सरवांगसम करना है फाइस्ट वाले में दूसरे वाले मेह में यह पूरा तिर्भूज यह और यह कंगरेंस करना है दो पार्ट में करने है ठीक है इतना समझ में आ रहा ना आवाज उधर साइड तो कमी जा रही होगी तो चलो यह आपका एक्सरसाइज है सेबन पॉइंट तीन एक्सरसाइज कौन सा सेबन पॉइंट नमबर थर्ड तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप लोग जल्दी से लिखो फटा-फट जो भी चीजें दी गई है उनको जल्दी फिलिक लो यह पेज नमबर अगर कुछ बच्चे लिखना चाहते तो 154 है कौन सा है 154 नमबर पेज नमबर पे है जल्दी से आप लोग चलो फटा-फट शुरू कर दो देखो बच्चा इसमें बीसी दिया है क्यू आर के बराबर इसे पहले लिखो दिया है बीसी कुल क्यू आर कि है ना इसमें किसी को को डाउट नहीं ना देखो यह इनों जो भूजाय दी गई हैं वो सीरियल वाइज करम सा दूसरे तिर्भूज के दूसरे तिर्भूज मतलब कौन सा अरे यह नीचे वाला जो दिया इसके पी क्यू क्यू आर तथा मादिका पी एन के बराबर है यानी कहने का यह मतलब इनका सीधा सीधा कि जो भूजा एबी है वो पी क्यू के बराबर है यह जो भूजा बीसी है वो क्यू आर के बराबर है और मादिका जो एम है वो बच्चा किसके बराबर है दूसरे की मादिका PN के बराबर है ठीक है इसमें कि किसी को कोई डाउट नहीं न हमने लिख लिया BC equal QR ठीक है आप देखो ध्यान दो अगर BC QR के बराबर है तो यह बीच वाली जो क्या माधिका है भाई बीच में जो नहीं क्या है वो माधिका है ना अब ध्यान दो को ध्यान दो यह क्या मीडियन है अगर यह मीडियन है तो इसको आफ आफ डिवाइड करेगी कि नहीं बोलो भाईया अगर यह रेखा इसकी मादिका है तो आधा पार्ट इधर और आधा इधर बराबर बराबर होगा ना बराबर की नहीं होगा ना तो तुम क्या कर सकते हो इसको लिख सकते हो वन अपाण नहीं होना चाहिए यह ठीक है अब देखो एक वाद और हर एक वात और क्या है कि अगर यह आधा एधा बाल रही मादिका कि इसका ऑदा पार्टे आधर वाले के बराबर होगा और इधर वाला पार्डी धर वाले के बराबर होगा और जब सब भूझाएं यह आपस में बराबर हैं तो यह आधा-धा भाग भी आपर होंगे न तो तुम क्या कर सकते हो लिख सकते ओ-bm QN ऐसा क्यों करना है क्योंकि हमें अभी इसका आगी काम लगेगा इसलिए हम इसको लिख रहें ठीक है चलो लिखो भाई उस पर मत देखना नहीं तो तुम लोग जान जाओगे पीछे का का हो रहा है लिखो इसकाप इक्वैसां नंबर सबस्क्राइश कारण करना इसका रीजन लिखो यह यह बराबर है क्योंकि आम वा पी इनकी मीडियन है इनकी क्या है मा दिखा है लिखो जल्दी लिखो फट से लिखो एम एंड पी एन आर मीडियन आफ बी सी एंड कौन सा बुजा दूसरा नहीं चेक यूवार एम एंड पी एन आर मीडियन आफ बी सी एंड की वार ठीक है इतना हो गया इसमें किसी को कोई डाउट नहीं न रूबी कौतम किरन मोर्या पंकज मोहीत सोभीत भाई सबको समझ में आ रहा ना मैं सभी का कमेंट नहीं पढ़ सकता हूं इसलिए माफी चाहता हूं क्योंकि आप लोग को अधे सारे कमेंट आते हैं टाइम बर्बाद होता है है ना पावन राज है ब्लू फोन है अच्छा अच्छा कि आप लोग पीछे से देख लिए चलो तो यह हो गया आप चलो इतने में तो अभी कुछ हुआ ही नहीं अब हम तीरभूज में चलते हैं जो हमें सिद् यार इस्टडी 3.0 चैनल पर आजाइए आप लोग जहांक तांक कर रहे हो सब में जाके इधर उधर तीरभूज A, B, M मतलब यह ट्राइंगल A, B, M और P, Q, N यह ट्राइंगल हमें दोनों को क्या करना है का इंगुरियंस करना है सरवांगसम करना है तो हम क्या करेंगे अब लिको तीरभूज A, B, M और P, Q, N से देखो भाई यह इसमें बहुत सारी बुझाएं बराबर दी गई है है ना दी गई है ना इसमें कौन-कौन पढ़ रहे हो भाई चुप-चाप तीर नंबर पर आजाओ पीवीर स्टेडी 3.0 पर क्योंकि यहां पर पढ़ाई नहीं हो रही यहां पर तुम्हें आपको बेग यह बराबर कहां करुआ था ओ यह अ मिधलट भाय से यह goed बताया था क्यों बराबर है ना कंश्ट्छक में लिखो भाई इक्वेसं फॉकश्ट समी करण A फॉक से मिलिख लो आपको इसको यह बराबर क्यों है समीकरण A थुक में थूझ कई जबाब हुआ वीडियो को थोड़ा सा बैक कर लो आपको क्लियर हो जाएगा पिंकी सिंधाकूर आपका इंटरनेट नहीं चलता कल भी नहीं चल रहा था परिशान मत हो यह अपना इंटरनेट थोड़ा सही कर लीजिए बिल्कुल मस्त चलेगा ठीक है इंटरनेट आपका नही यह सब चीजें फिर से उपर लिखनी पड़ेंगी क्योंकि आपको कंग्रुएंस करने के लिए एक साथ दिखाना पड़ेगा ना विकास पाल पावन राज भाई पूरा कलास देखो इमानदारी से चलो यह चीजें अगर आपने नहीं लिखा था तो वीडियो बैक करके लि एक नया टॉपिक इसमें से जो है उसके आगे हम लोग उपर से करेंगे ठीक है जोती जी देखिए आपका इंटरनेट धीमा चल रहा है जिनको भी क्लीन नहीं दिख रहा उनका इंटरनेट अपना इंटरनेट ठीक कर लें एकदम क्लीन आरा सब कुछ ठीक है अब चलो किसी से स्टार्ट करेंगे a bm and pqn लिखो तिर्भूज a bm और तिर्भूज pqn से देखो भाई अभी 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 हमने फाइंड किया था 12 municipalities बडियं रिक crouch क्योंक लिखो ब्याम ये बराबर क्यूं है इक कोराशन नम्बर फार्यस से लिकड़ों सभी करण एक से 15 हम सी इबढ़म ऑले लिखेंगे 275 इंग्लिस मेरे बद चलिखेंगे 256 ठीक है आब देखो आग goog तो यज इसके बराबर हो गया चूकि हमें पता है कि हमारा question कह रहा है कि इसकी जो भी भूजाएं है A B वो दूसरे के P Q के बराबर है B C दूसरे तिर्भूज के Q R के बराबर है इसकी मादिका A M दूसरे तिर्भूज के P N के बराबर है तो जब यह आपस में बराबर दी ही गई है पहले से तो इसमें तो कुछ जादा करना ही नहीं है है ना चलो लिख दो लिखो A भी बराबर P Q region क्या है दिया है region लिख दो दिया है और भी दिया इसमें सब तो दिया यार अरे भाई हम यह तिरभूज सरबांग सम कर रहे हैं यह जहां हाथ रख रहे हैं यह एम भी तो P N के बराबर दिया है लिखो A M equal P N region लिखो दिया है जब भाईया यह में सब दिया ही है तो congruence के लिए हमें तीन चीज़ें ही तो बराबर चाहिए है ना तो तुम क्या करोगे लिखो तिरभूज A B M congruence to तिरभूज P Q N हो गया सरबांग सम क्यूं region लिखो by sss rule मतलब भूजा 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 सरबांग समता नियम से यह दोनों तिरभूज सरबांग सम हो गए क्योंकि तीन भूजाएं आपस में बराबर हो गई हो गए सरबांग सम जो बच्चे cpct rule नहीं देखे हैं वो बच्चे उसे जरूर देख लें देखो description में हो सकता लिंक मिल जाए नहीं तो आप कलास के बाद में संपर करना कमेंट करना आपको मिल जाएगा बीना cpct rule के आप समझ नहीं पहोंगे cpct rule में आपको यह basic concept रिखाया गया है कि कैसे कोई कोण भूजा जो है वो किसी दो सरभांगसम तिरबूच के आपस में बराबर होते हैं equal होते हैं यह सारे चीजिए आपको बताई गई हैं है ना आप लोग समझ गये ना चलो फिर आगे बढ़ते हैं इतनी सारे चीजिए हो गई clear आप देखो यह पहला हो गया इसमें दो करना था पहला हो गया है चलो हो गया पहला अब हम एक काम कर सकते हैं देखो हमने क्या किया ABM and PQN इसको congruent सिध कर दिया इसको सरवांगसम हमने सिध कर दिया अब तुम्हें काम कर सकते हो क्या कर सकते हो कि इनके माध्यम से तुम कोई कोण बराबर कर सकते हो अगले वाले के लिए का है अगले में A, B, C को PQR के बराबर सरवांगसम करना है तो भाईया अगर ये दोनों तिर्भूज हमारे सरवांगसम है तो कोण जो ये B है वो कोण Q के बराबर होगा काहे को बराबर होगा CPCT rule से बराबर होगा है, क्यों CPCT rule क्या होता है कि किनी दो संगत किनी दो संगत तिर्भुजों में उसरी किनी दो सरवांगसम तिर्भुज में उनके संगत कौन बराबर होते हैं किनी दो सरवांगसम तिर्भुज में उनकी संगत भुजाएं भी बराबर होती हैं यह सब आप लोग CPCT नियम में पढ़े हो मतलब होता है करस्पांडिंग मतलब उसका फुल फाम तुमने आपको हिंदी में बढ़ाया था यह नि जो संगत कोण और संगत भुजा के बारे में अगे चले हैं इंगलीज में बोलें अच्छा भाई चलो इंगलीज में बोलेंगे अब इसको मिटा दें ओके इसको मिटाओ जल्दी से मिटा के आगे बढ़ो इसका फार्ट हो गया सीकेंड पार्ट पर हम लोग चलते हैं आप ध्यान से देखो इस siz पार्ट हो गया कि इसकेंड पार्ट में क्या करना है ए इबी-सी को पी-क्यू-आर कि का रना है यह पूरा का से मतलब समझो अच्छे से समझो ठीक है हाँ केरफूल सिकेंट फार्ट देखो अब यहां पर लिख दो सिकेंट पार्ट लिखो अभी अभी हमने क्या किया है दो तिरभूच को का इंगरों सिद्र किया को बच्चा समझ रहे हो आप लोग देखो पढ़ने फिजादा तो यह बिहांड वी वाले में देख रहे हैं अब ग्राउंड देख रहे हैं अब लोग अरे यहां बहुत जंगल टाइप का जहां यह बैग्राउंड देख रहे हैं को यहां पर लिखो चूकी ट्रेंगल ए वी यम ए वी एम यम यम फार्मेन न पंकी भी होता है चूकी ट्रेंगल ए वी यम यह सरवांगसम है किसके पी क्यू यहन के यह दोनों क्या है तिरबुच सरवांगसम में मैंने पहले से कर लिया है अब तुम का लिखोगे लिखो आता हाँ कौड यह वाला कौड B इसे लिखोगे ABM ठीक है ABM जो है बच्चा वो बराबर होगा किसके इसके बराबर होगा तुम लोग इसमें मत देखो बही चलो 3 नंबर पではबढ़ा ही करो अगर पढ़ना है तो ये दूसरे वाले के बराबर होगा PQN के ठीक है किसके बराबर होगा PQN के चलो जल्दी करो फटा फट करो A B ये M मतलब कहने का ये ये कौण B वाला जो है वो कौण Q के बराबर होगा क्यों बराबर होगा क्योंकि ये दोनों तिर्भुज जो है वो क्या है दिखना के किया है यहें दोने त्रिभुज अगर सर्भैंग सम्हाइं तो यह कौन संगत कौन भी बराबर होंगे, इनको लिखोंगल पी क्यू एन है ना यही तो और इसमें एक ही कौण बराबर नहीं है अगर कोई दो तिर्बुच सरमांग सम है तो उनके संगत कौण जितने भी हैं सभी बराबर होते हैं संगत भुजाएं भी बराबर होती हैं इसमें ए बी एंड फी मतलब समझ रहे हो अच्छा एक तो nambas Abi amu यह कोण और एक ebc मतलब यह पूरे के लिए एक तो अभी सिर्फी हाफ के लिए था यह बराबर है PQ are REAL ठीक है आब देखो PQ अर्ए तो तो तुम इसको एक वार और भी लिख सकते हो ABC को यann bro बना लो चूपर segHello यूज़ करेंगे बागी और कोई से मतलब नहीं है जित्ता हो गए जल्दी करो फट से लिख लो और हां कैमरे के सामने से हटने के बाद हम कहां जाते हैं इसको पीछे आने पैसा होता है पीछे इफली आता हूं कि बोर्ड आपको क्लियर दिखाई पड़े हम सामने छेक के कली यहाल लेता हूं मतलब evening वाक कर लता हूँ और सामने चला जाता हो फिर दिखने लगता हूं कि एंगे चलो सो हां तो यह क्या हुआ यह बरावर हो गया अब तुम क्या कर सकते हैं इसमें क्या बरावर हो सकता है ओ सिंपल सी बात है यह बुजाए भी बराबर है बस सीधी स्वास है दो इसमें बराबर करना है चलो लिखो कि लिको फटेफो अबो तिर्भूज ABC और कौन कि को शेचरे पूरा-पूरा पी-क्यू-वाहर से तथा तिर्भूज पी-कू-वाहर से च्था टिर्भूज की क्यू-वाइच लिखो ab बिदाब्र LibraBoo के दिया है प्रेजन है दिया है कि लिए नबाई यह दिया है और क्या प्रेज एक आगे इसमें to a इसमानेक प्रेजन निकाला था पहले इसको लिखे लो एंगल a b c इक्वाल एंगल पी क्यू आर रीजन लिख लो यह समीकरण मैंने कौन सा बनाया था भाई दूसरा बनाया था पहला एक टी पीछे बना था ना यहीं को ऐसा नंबर सिकेंड मान लो समीकरण 2 यहां पर लिख लो समीकरण 2 से ठीक है यह काहे बराबर है समीकरण 2 से और समीकरण और दो में क्यों बराबर आया था मैंने समझाया था ना है ना बताया था ना तो यहां पर तुम लोग का है को आके देख रहे हैं चलो ठीक है ओके गुड अगे बढ़ें चलिए अब ध्यान दीजिए देखिए ग्राउंड भी इसमें से आ रहा है आप इसलिए इसके सामने मत हाँ चलिए अभी दिखाएंगे देखिए एक मिश्टर आ गए जो बहुत कमेंट करते हैं यह बैठे अभी इनका टकला दिखाते हैं उपर से रुख जो थोड़े आप लोग पहले पढ़ लो तब चलो यह बराबर हो गया अब देखो बच्चा बीसी भी बराबर है क्यों क्यों बराबर है क्योंकि यह दिया है कहां गया यह बीसी यह क्यू आर के बराबर है तो तुम लिख लो बीसी बराबर क्यू आर कोई ट्रक में लिख लो दिया है सब मिल गया बचा क्या है एक भुजा बराबर हो गई एक कोण बराबर हो गया बुजा बराबर हो गई अब लिख सकते हो ट्रेंगल ABC कांगुर्यांज टू ट्रेंगल PQR क्यूं हो गया रीजन लिखो को इस ठक में YSAS मतलब भूजा कोड़ भूजा सर्वांग समतानियम से यह हो गया कांगुर्यांज इस तरह से आपका ये पूरा हो गया खतम हो गया है ना कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो निसां कोज कमेंट कर सकते हो ठीक है किरा कि BE और CF एक तिरभूज EF के दो पराबर सीर्सलंब हैं BE ये और CF सीर्सलंब मतलब बोलता है altitude है ठीक है एक ट्रेंगल के ये equal altitude है आगे क्या कहता है RHS सरवांग सम्ता नियम का परियोग करके सिद्ध कीजिए कि ABC एक ISOCALES होता है ना समदुबाहू को क्या बोलते हैं है ना मतलब इसे हमें प्रूब करना है समदुबाहू तिरभूज है कहने का ये मतलब है कि हमें ये सिद्ध करना की ABC बराबर है ठीक है समदुबाहू का मतलब भाई दो बुजा बराबर होती है और ये RHSS सरवांग सम्ता नियम SAS सरवांग सम्ता तिरपल एस सरवांग सम्ता नियम और एस एस यह सब पढ़ाता न आपने नहीं देखा तो कमेंट करिए वीडियो में आपको मिल जाएगा उसका जनकारी आपको कमेंट बाक्स में दे दिया जाएगा ज़्यादा ज़्यादा कमेंट करो चलो नहीं साथ ही इतने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे क्यों फ्री में नाइंट की मैं पढ़ाए नीचे राड लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा बिल्कुल फ्री में होता है कर लो भी तुरंद चलो इसमें हम क्या करेंगे यहां पर हल लिखेंगे उपर साइट से देखो यहीं से हल करेंगे जगा थोड़ा कम है ऐसा इसी में ऑद ़ेंगे बराबर C है क्यूंकि हमें इस समद्वि बाहु चिद् vest करना मतलब विखा बराबर चिद्ध करना है ठीक है अब हम तिरिपुझ लेंगे इजए क्हुशन फोड़ा राबर सिद्ध कना तो लिखो सी अभी एक ले लेना सी अभी मतलब एक इधर एक इधर ठीक है चलो लिको तिर भूज बी इसी और तिर भूज कौन से दूसरा ले लोगे सी एफ पी इधर वाला सी एफ में या फिर से इधर दिख रहे के लिएर नहीं आइज आए थेखु क्या है?!? अधर मैं नहीं लिखने वाला हूं। चलो देखो ध्यान दो आगे! आगे देखो क्या कहता है देहन देखिए इत्ता हो गया देखो इसमें अगर हम तिर्भूच देखें B, E, C भी यहां शुरू करो B, E, C यह जो रेखा है ना यहां पर आके मिल रही है इसमें और तिर्भूच दूसरा वाला अगर आप देख लो C, F, B वाले में जो है उसमें आपको क्या मिल रहा है कोण F और E बराबर है क्यों? अब तुम कहो कि कहा है बराबर है भाईया यह कोण जो बन रहा है अगर यह लाइन एक्तम सीधा है चुक्कि अल्टिट्यूड है मतलब यह नब्बे बना रहा है बोलो कि नहीं बना रहा है na C, F, B यह नि कोण F क्या है नब्बे है और यह अल्टिट्यूड है मतलब यह एक्तम सीधा है यह यह भी क्या कर रहा है बाबू बना रहा है बना रहा है तो यह और यह अगर आप लोगे तो यह दोनों कोंड बराबर है लिखो angle C F V एंगल C F V equal angle B E C ठीक है E बीच में पढ़ना चाहिए तो तुम लेखतो C E V लेकिन C E V उल्टा पढ़ रहे हैं तो B E C लिखो angle B E C ठीक है यह दोनों बराबर हैं क्यों बराबर है region हो जाएगा नीचे region लिख लो दोनों समकोंड है समकोंड है फिर लिख तो दोनों 90 अलिट्यां बनोa घुण्ड भरिवेसमर कोन और लैए और तुम ये ट्रेंगल लेते हो कौन सा भी वहां कौन सा लिए हो पहले बी-ई-सी ना बी-ई-सी लेते हो तब भी तुम इसको यूज़ कर रहे हो बी-सी को ना भाई बी-ई-सी में ये आ रहा है ना नीचे वाला बुझा और अगर तुम दूसरा लेते हो सी-फ-वी सी-फ-वी तब भी ये बुझाई हो रही मतलब दोनों में है ना तो तुम लिखोगे किसमे भाई एक के लिए बी-सी हो जाएगा इधर से जो गिनते उसके लिए सी-बी हो जाएगा तो तुम यहां लिखोगे बी-सी इक्वल सी-बी रीजन लिखोगे कॉमन है क्या है कॉमन ह बहुत आसान एकत्म सिंपल सा कुष्टने आ दिया है, अब आपको दो चीजे मिल गई, अब इसमें एक चीज हम और खुजेंगे, देखो B, E, C, F के बराबर है, काहे लिए, बी, E, C, F के बराबर है, देखो बराबर काहे लिए है, दिया है, अब तुम कहो गें, काहा है, कु बूज बराबर सीरसलम वें सिंपल सी इस ओड करेंगे बात लिको Ayubi क्लो हुट इकल लिखो किसी एफ ठीक है कि इसके बराबर है बहुटु थे के बराबर कहीं बिल गया आपको क्या करण नहीं सुर्य ये करण नहीं तो फूजा है लेकिन इसमें अगर तुम ध्यान दो तो इसमें करण भी कौमन है बी-सी और सीवी कौन सहां ये करण ही तो होगा सुर्य एग मिनुट देखो, यह एकदम सीधा है, तो यह क्या होगा, यह लम्भ होगा, अरे यार समकोंड सिर्बुझ जाईसे बनता है कि ने देखो, समकोंड सिर्बुझ देखो ना, इसे बनता है न, बनता ना भ़ाई, तुम जानतों यह नब्य सामने ये करण हें, मतलब नब्बे के सामने करड़ होती है तो भाई सहाब अगर यहां नब्बे बनेगा सामने की बुज़ा यह करड़ होगी अगर यहां पे नब्बे बनेगा तो इसके सामने की बुज़ा यह करड़ होगी यह मत सोचना यह करड़ होगी नहीं तूंकि में तो हमारा त्रोरिग यह है यह तो क्या है करते हैं तो तुम ऐससे सब्सक्राइब सुर्ण होगी । ने बसकूर सायब से देखलो मैं दरuse वीडिन, क्या थे न न नबब्ब संग 가까 थे यहां पर लिखर और आर इर्ट एंक ल यह हमें करण मिल गया करण मदलब एच हां करण को एच बोलते क्या हाँ हाई पोटेनियस ऐसे कुछ बोलते इंगलिज में न बोलते ना बाई बीसी बराबर से भी वाला एच न और यह जो है यह बराबर भुजा है अल्डिट्यूट दिया था यह मतलब यह सै यह बताओ आर एच एस सर्बांग समता नियम से सर्बांग सम हो जाएंगे तिर बूज की नहीं हो जाएंगे ना नीचे तुम लिखोगे लिखो आता हा तिर बूज यह मिटादो जो मैंने इधर लिखा है और कोई बच्चा वीडियो छोड़के मत जाना नहीं समझ में कुछ नहीं कमेंट करो मैं फिर से बताऊंगा वीडियो को एक बार फिर से रिपीट करना आएगा थोड़ा फट टफ है यह लेकिन सोचो कि हम छोड़ दें तो कुछ नहीं आएगा याद रखना मेंनत करी ता भी आएगा चलो लिखो अब यह दुनों तुरू सर्बांग सम होगे ट्रे कड में लिखो वाई रहेच्याइस रूल हिंदी मीडियों मुले लिख देंगे क्या लिखेंगे यह आगा तो यह सर्बांगसम होगे लेकिन मुझे यह नहीं करना था अभी तो हमारा उत्र नहीं आया हमें तो यह करना था कि एबी सी सर्बांग संदु बाभू तिरूज है हमें तो यह A, B, A, C बराबर करना था हम तो कुछ और करने लगे लेकिन बहुत अच्छा किये क्यूं भाई यह हमें A, B को सरी यह A, B को A, C के बराबर करना है हमने यह ट्राइंगल मतलब जिम्हें मैं हाथ रखा हूं यह और यह अगर मैं सरवांगसम कर दिया संगत कोड़य तू क्या होंगे भाई दो सरवांगसम तिरुज़ के जो संगत कौन है बराबर होते हैं ौलो होते है न, दुखो फिर नीचे दिख रहा है किया नहीं दिख रहा तो मैं मिटा करवाऊं नीचे बाद हwno नीचे अच्छा ठीक है उसक उतार लो या फिर यह सक्रीन सब्सक्राइब में सब्सक्राइब ने पढ़ाया था संगत तिर्भूज के बारे में संगत बुजा संगत बूचा संगत कोन यलिदि दो तिर्भूज सरवंग संम है मैं आपको बताऊंगा CPCT का लिंक आपको मिल जाएगा कमेंट में कमेंट करना डिस्क्राइब कर दिये जाएगा CPCT क्या होता है ठीक है और आपने ये भी पढ़ा था CPCT में कि अगर ये कोण बराबर हैं कोई भी दो कोण किसी भी सरवांगसम तिरभूज में अगर कोई दो कि बच्छा वह भी बराबर होती है चक्षां गौडवर हो तैंट कॉड़ के सामने कौनसी भूजा है सी है कौन सी के सामने चिया सकते हो मेटियमाने लिखिए बराबर कोन की सम्मुक भूजा ठीक है क्या है यह सम्मुक भूजा मतलब क्या कहते हैं इसको equal एंगल की आपोजिट जो साइड है वह एकोल होती है ठीक है यह दोनों एंगल एकवल थे बोजिट साइड कोल हो गई सबसे बड़ी भुजा होती है कि जब हम एक राइट एंगल बनाते हैं यह इधर साइड आप देखो तो इसमें एक ही एंगल होता है जो बहुत मतलब सबसे बड़ा होता है हमसे पूछ रहा है कि भाई सिद्द्धकरों कि ये जो बढ़ी भुजा यह सबसे बड़ी होती है वो सब्कों को पता है कि किसी पर सम्कूर्ण से इंगा बंदा Emer qui करना है घाष कि इधर-घ्र में आप लिखो हल दिखतो रहा ना यहां पर कोई दिक्कत नहीं न यह यूपी बोर्ट सी बोर्ट सब के लिए इंपॉर्टन है चुकि एंसी एर्ट पैटन जो है वह दोनों में होता है सबसे पहले हम मानेंगे लेट्स हैं लेकिन हिंदी में लिख्वाएंगे आप लोग लिखो माना माना तिर्भूज एक समकॉर्ण तिर्भूज है यह मैंने मान लिया उसको बना लिया यह क्या एक समकॉर्ण तिर्भूज है और नीचे लिख लो और आगी जिसका कॉर्ण भी जिसका कॉर्ण भी समकॉर्ण है क्या है समकॉर्ण है मतलब 90 है हमने बना लिया कि ABC एक समकौन तिरबूज है जिसका कौन भी क्या है समकौन है इतना सबको पता है उसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर एंगल A प्लस एंगल V प्लस एंगल C इक्वल 180 कर सकते हैं इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है यह तिरबूज के एक परमिय होती है आप सब इने पढ़ा होगा कोईश्टक में रिजन लिख लो तिरबूज के तीनों अंता कोणों का योग तीनों अंता कोणों का योग क्या होता है तिरबूज के तीनों अंता कोणों का योग फल होता है 180C यह simple सा मैंने लिख दिया बस बाकी इसमें नया कुछ तो किया नहीं इसको मैं नीचे लिख देता हूँ clear हो जाए आपको कोई doubt ना रह जाए yellow ठीक है अब हम यह काम कर सकते हैं angle A छोड़ दो angle B कमान हम 90 रख सकते हैं इसमें से चुकि इसमें से 90 दिया है और दूसरा जो है angle C देखो angle C को भी तुम क्या करोगे ऐसे लिखता होगे 180 final में अगर आप यहां से angle A plus angle C निकालोगे तो आपको 180 minus 90 मिलेगा मतलब angle A plus angle C equal 90 यहां से आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि हमारा जो कोण C और A है दोनों को मिला करके 90 हो रहा है दोनों को जोडने के बाद क्या होगा 90 होगा लेकिन जो angle B है वो अकेले ही 90 है जैनि कहने का यह मतलब है इन दोनों की योगभल के बराबर है वो है न सभी को समझ में आ रहा ना इसमें कोई दिक्कत नहीं न किसी को चलो इतना लिख लिए आप कोई दिक्कत नहीं न इतना हो गया चलो जल्दी से तुम लोगा आता है सबसे बड़ा कोण B है क्योंकि यह 90 है क्योंकि यह 90 है जबकी जबकी एंगल A प्लस एंगल C इक्वल 90 है क्या है एंगल A प्लस C इक्वल 90 है मतलब की दोनों का योग क्या है 90 है मतलब दोनों का ओ सरी मतलब दोनों नियून कोड होंगी क्या होंगी नियून कोड होंगी सिंपल सी बात है अगर दो पूंड को योगफ़ नबे है तो दो नुन पूंड है यह 20 90 से कम होते हैं वन डिगरी से लेकर 89 तक होते हैं तो अगर पहला कौन हमें एक मान सकते हैं दूसरा नमासी भी मान सकते हैं दोनों मतलब ने उन कौन है इतना हो गया जो प्रूब करना वो चीज में बता रहा हूं ध्यान तो अब आगे आप लिखोगे एसी सबसे बड़ी भूजा होगी हमें वही तो उसी दिकर ना था ना निचे लिखो आता हां एसी सबसे बड़ी भूजा होगी क्योंकि किसी तिर्भूज में सबसे बड़े कौन के सामने की भूजा सबसे बड़े कौन के सामने की भूजा सबसे बड़ी होती है यह मैंने cpct rule में पढ़ाया था अगर नहीं देखे हो तो कमेंट करके बताओ हम आपको दिखा देंगे उसको चरूर देख लेना description में देखो हो सकता लिंका भी आपको मिल जाए तो उसे देख लीजिए ठीक है यह सबसे बड़ा कॉन नब्बे है इसके सामने की जो एंगल होगा वो क्या है A.C.A. और A.C. क्या होगी सबसे बड़े भुजा होगी अगर यह सबसे छोटा कॉन है तो इसके सामने की भुजा सबसे छोटी भुजा मानी जाएगी यह मैंने आपको पढ़ाया था जब एंगल की प्रपरटी पढ़ाया था उसमें बहुत अच्छे से आपको पढ़ाया था इस्टार्टिंग में जब संभाहू भी संभाहू तिरभूज बताया था उसमें बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया था है ना तो बच्चा आपका यह first question complete होता है अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप comment करके हमें बता सकते हो पी और चाऊं पी और च्म बिंदूओं पी और क्यू तक बढ़ाया गया है समझने की कोशिश करिए करके साथ ही पी बीसी इंज़ स्लस्टैन मतलब की पीज़ी क्या है चोटा है एंगल पी जी चोटा है किस से एंगल क्यू सी भी से तो कहरा एबी चोटा है यह हमें प्रूब करना है चलिए जो हमें दिया है हम उसको कर लेते हैं उसकी के अकॉर्डिंग इसके पहले जो बच्चे बेसिक कांसेट वाला नहीं देखे वह जरूर देख लें क्योंकि उनको नहीं समझ में आएगा तो उनको दिक्कत हो जाएगी जैसे रैखी क्यों क्या होता है आज इसमें इसका परियोग होगा इसका सलूशन यहां से स्टार्ट होता है उपर साइड आप लोग दयान दो गूं देखो इसमें अगर्एग चीज देखो तो लोग में यहां बन रहा कि यहां बन रहा है हिए हम सब को पता है पता है और हमें यह को है कि बच्चा यह जो कौण ये और यह कौण यह दोनों कौन से कोण है एक ही रेखा पर बने कोण रेखी की युगम कहलाते हैं लीनियर पेयर कहलाते हैं है ना नीरज कुमार बेट आपका इंटरनेट धीमा चल रहा है आप अपना इंटरनेट ठीक कर लूँआ चलो तो हम यहां पर हल शुरू करेंगे इसे हम लिएक सकते हैं अंगल A,B,C क्या करोगे अंगल A,B,C प्लस P,B,C मतलब यह एंगल A,B,C मतलब दिख रहा है इदर साइब में की नहीं नहीं दिखेगा तो बता देना तेंसर मतले ना दिख रहा है ना मतलब यह कोड यह यह बी कोड और करभ पी बी सी मतलब यह वाला कोड यह एक परकार से अगर यहां पर हम नाम दे दें तो आप यह मानलो इसको मैंने पीवन लिख दिया इसको पीटू यानि एंगल जो पीवन और पीटू है यह क्या होगा या पीवन और पीटू जो है यह दोनों राखी क्यों को होंगी तो तुम इसको लिख सकते हैं अंगल ए बी सी प्लस एंगल पी बी सी इक्वल वन एट्टी क्या सभी स्टूडेंट्स को दिक्कत हो रही सभी बच्चे बताओ क्या सभी को बलर दिख रहा है बोलो भाई सभी को बलर दिख रहा है फिर क्लियर है नहीं तो फिर मैं पढ़ाओ डिश्टर्ब ना हो सिमाने यादो क्या दिक्कत हो रही बताइए सभी बच्चे जबाब दो भाई जल्दी करो बहुत जल्दी फास्ट कमेंट करो यह हो गया यह क्यूं हुआ रीजन लिख लो रैखिक यूगम से या फिर बाई लिनियर पेयर है न कैसे लिनियर पेयर इसका मतलब सब कुछ क्लियर है सब कुछ सही है जिन बच्चों का इंटरनेट धीमा है उनको बलर दिख रहा है बच्चा स्क्रीन पे टच करो उपर तीन बिंदू आएगा दाहिनी साइड में तीन डाट बिंदी पे टच करोगे क्वालिटी कॉप्शन आएगा आप क्वाल लेंस इसका थोड़ा सा और साफ हो जाए बस इससे ज्यादा और कुछ नहीं होगा आप और चेंज कर लो हां चलो यह रखे कि मुझसे हो गया इसमें अगर हम एवी सी कमान निकालें तो एंगल एवी सी इक्वासी माइनस एंगल पीवी सी बोलो यह हो सकता है कि नहीं हो सकत लिए यह पीवी सी को उधर ट्रांसफर कर दिया तो इसमें से घट गया अब यह इकवेसर नंबर फाइस्ट हो गया क्या होगे यह समीकरण नंबर एक हमें याद रखना है कि हमें एसी को बड़ा सिध्ध करना है एवी को चोटा प्रूप करना इस ट्रेंगल के माद्धिम स यह हो गया इसमें हमें काम और कर सकते हैं जैसे हमने इधर लिया था ABC और यह BBC यानि P1 और P2 कोंड जैसे मैंने लिया था ना उसी तरह से अगर हम इसको Q1 और इसको Q2 मान ली तो देखो वही कंडीशन दूसरी साइड भी है बोलो है कि नहीं भाईया इधर भी रहखी कोंड बन रहें दोनों उधर भी तो रहखी कोंड बन रहें ना बन रहें ना तो तुम इधर भी तो ऐसे लिख सकते हो क्या लिखोगे एंगल ACB लिखो एंगल ACB प्लस एंगल QC और B इक्वाल 180 ब्रेकट में रीजन वही हो जाएगा रहखी की हुगमों ठीक है यह भी क्या है रहखी की हुगमों है ना बात समझ में आई यानि यह भी रहखी की हुगमों के ताहद 180 हो गया इसमें से भी हम क्या करेंगे ACB का मान निकाल लेंगे एंगल ACB इक्कॉल निकालो गए 180 माइनस QCB यह एक्वैसन नंबर सिकेंड हो गया यह क्या हो गया समीकरन नंबर दो जल्दी फिर लिख लो देखो यह चैप्टर खतम हो जाएगा तो अगला चैप्टर आसान है जो भी नए बच्चे जुड़े है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि यह चैप्टर थोड़ा टफ है आपको थोड़ा गड़बर लगरा होगा लेकिन यह थोड़ा फर टफ है दिमाग लगाना पड़ेगा ठीक है अब अगर आपने रेखी की युगम नहीं पढ़ा है तो आपको समझ में नहीं होता है क्योंकि एक्सों सिंस का कौने दिम सीधा होता है जिसे इस्ट्रेट एंगल बोलते हैं यह सारी चीजिए आपको पता होनी चाहिए यह ठीक है आप यहां पेटी और है तुम यहाँ देखो P B C जान दिखो एंगल P B C एज लेस दें एंगल Q C B कि यह है भूलो है कि नहीं यह है ना क्यों है यह कोष्ट में लिखो गिवन दिया है क्या यह दिया है देखो यह यह दिया था अब हम क्या कर सकते हैं देखो हमेकाम करेंगे हम यहां पर लिखेंगे नीचे दीखतो रहा हाँ है ना सबीको लेकिन लिख लूओ किना हूँ नकिन मैं यहां पर लिख सकता हूँ कि लिख सकता नश्योच यहां पर लेखोंगा 180-1 रिखूंगा इसक्र दाउं बना रहा हूं यह बढ़ा का चिन है मतलब यह क्या है बड़ा तरवाला आगे देखो 180 माइनस है क्यों सी बी मतलब एंगल क्यों सी भी आप देखो आप यह पूछोगे इसको मैं क्यों लिखा नीचे दिख रहा कि नहीं बता दो नीचे आरा क्लियर नहीं आ रहा है नहीं आ तो मैं नीचे कर दूं कैमरा बोलो जल्दी फट से बोलो आ रहा हमें यह AC को बड़ा AB को छोटा दिखाना है तो हमें क्या करना होगा हमें क्या करना होगा हमें यह कोंड भी तो बड़ा दिखाना होगा ना यार अगर कोंड बड़ा दिखाना होगा तभी यह बड़ा आएगा ना बाबू तो क्या करेंगे हम AC के सामने का कोंड बड़ा सी कर देंगे और एबी के सामने का जो कौन है उधर सी वाला उसको क्या करेंगे छोटा सिद्र कर देंगे बस हो गया क्योंकि बड़े कौन के सामने की बुजा बड़ी होती है छोटे कौन के सामने की बुजा छोटी होती है इसको हमने परेमिय में पढ़ लिया है इता हो गया इसमें से मैंने साथ घटाया और कुछ आया होगा और 180 से अगर मैंने 10 घटाया फिर भी कुछ आया होगा तो मुझे यह बताओ किसमें बड़ी गिंती आएगी यह एक में तुम साथ घटा रहे हो दूसरे में तुम दस घटा रहे हो तो जो सेशफल आएगा किसमें ज़्याद आएगा इसमें वाले में या इसमें वाले में तो तुम कहोगे जिसमें से हमने कम घटाया उसमें क्या आएगा सेसपलचाद आएगा सिंपल सी बात है इसमें 173 आयेगा इसमें 170 आयेगा बोलो ऐसे ही तो है न ऐसे ही है न चुकि वह ऐसे यहाँ पर कंडिशन है देखो 180 से PVC घटाया जा रहा है और 180 से QCB घटाया जा रहा है चुकि कह रहा था यहां कुश्चन में कि जो PVC है वो बड़ा है और QBC क्या है स्वरी QCB क्या है छोटा है कर रहा था यह बड़ा यह छोटा है तो भई अगर हम छोटका घटाएंगे भई यह छोटा है तो जो छोटा है अगर उसको हम घटाएंगे तो जो मिलेगा वो बड़ा मिलेगा ना बोलो जैसे यहाँ पर देखो अगर हम छोटी गिंती घटाएंगे त चोटा हो गया अब तुम यह काम कर सकते हो समी करन एक अगर देखो तो 180-PVC यह 180-PVC है ना 180-PVC मतलब तुम ABC लिख सकते हो इसकी जगापे नीचे मैं कामरा करके दिखा दे रहा हूँ एक बार देख लो फिर मैं पूरा दिखा दूँगा ठीक है नीचे कामरा करके दिखा दे रहा हूँ पूरा लिख देऊँगा चलो अब हम इसकी जगा फे समीकरण एक से लिख सकता हूं एंगल A, B, C और ये ऐसे है greater than ध्यान देना समीकरण 2 से अगर इसको तुम मिलाओ तो A, C, B है क्या बच्चा एंगल A, C, B यहां से ये प्रोब हो गया कि एंगल C और शरी प्रोब हो एंगल C जो है वो क्या है छोटा एंगल भी बड़ा है यानि कि आप तुम यहां पर समझो एंगल भी बड़ा है न यहां पर हमें सिध्य क्या करना यार A, B, C था न हाँ ठीक है और वो क्या था A, C, B था ठीक है नो प्राबलम यहां से हम दिखा सकते हैं आता है अब यहां पर देखो A, B, C कोण को देखो अब कोण को देखो वहां से समझो A, B, C और A, C, B क्या है वो सब जल्दी देखो और फिर इसको उतारो पहले फिर मैं आगे बताता हूं नीचे दिख रहा कि नहीं उपर कट रहा होगा न इतना कर लो आगया उत्तर आगया थोड़ा सबचा है एकदम हलका सब नहीं दिख रहा होगा तो बता देना मैं और उपर कर दूंगा दूर कर दूंगा यह उपर इत्ता ही लिखा गया था ठीक चलो लिख लिए सभी बच्चे जल्दी से लिख लो या फिर इसको मिटाओं जल्दी करो भाई बहुत जल्दी करो फटा फट करो ठीक है तो आगे बढ़ें एसी बी कौन क्या हो गया बढ़ा हो गया एसी बी चोटा हो गया ठीक है ओके अब देखो अब ध्यान दो आप लोग ध्यान दो यहां पे हमने कौन को बढ़ा सिद्ध किया है क्या सिद्ध किया कौन को बढ़ा सिद्ध किया कि जो एंगल भी है बच्चा यह बढ़ा है यह इधर वाला सी जो है छोटा है या फिर ऐसे कहलो क्यों बढ़ा है क्यू टू क्या है उसरी पीवन बढ़ा है क्यू वन छोटा है ठीक है हमने पढ़ा था जब इसका परगुण पढ़ा था या फिर ऐसे कहलो कि तिर्बुच का गुण पढ़ा था उसमें यह पढ़ा था कि बड़े कोंड के सामने की भुजा बढ़ी होती है है ना लारजर जो एंगल होता उसकी अपोजिट साइड क्या होती है लारजर होती है तो बढ़ी अब बी के सामने की भुजा क्या एसी है यह बढ़ी होगी और दूसरा अगर बात करें सी तो कोंड सी के सामने की भुजा एबी है एबी क्या होगी छोटी होगी तो तुम नी निचे देखना मैं दूर hem दोर ना यह लिख लो दोर तोड़ा दोर दोर चलो अब ऊपर भी आएगा आएगा अट थोड़ा इदर कट भले जाया लेकिन अगा चलो हम यहां लिख सकते हैं a c is greater than a b । ठीखने हैं यह हम लिख सकते हैं अपस्तर काल से सबी बच्चे समझे लो बहुत जल्दी करो चलो ओके गुड़ ओके चलो जल्दी करो भाई फटाफट करो लिख लो यह हो गया इसके बाद कुछ मैं आपको असपश्टी करन लिखवा दूं यहां पर तो आपको ज्यादा के लियर हो जाएगा क्योंकि कुछ बच्चे यहां पर समझ नहीं पा रहे होंगे वैसे तो मैंने समझाया है ठीक है जल्दी करो कि वैसे मैंने सब घटाया कुछ बताना नहीं है एक बार मैं फिर से समझा दे रहा हूं ध्यान देजिए कुजिचन करा कि अकृति 7.48 में एंगल ABC की बुजाओं AB और AC को करमसा बिंदू P और Q तक बढ़ाया गया है यह एंगल दिया था जिसका नाम ABC था इनकी बुजा जो यह अली थी बी अली इसको पी तक खींचा गया और सी को क्यों तक खींचा गया है ठीक है उसके बाद क्या करने को बोल रहा है उसके बाद बच्चा यह बोल रहा है कि साथ ही PVC क्या है छोटा है कि उसी भी बड़ा है ये तो दिया है करत दर्सा ये दिखाई ये कि A C बड़ा है ये भी छोटा है है ना तो हमने क्या किया रेखी की उकम लगा दिया चूंकि ये कौन B और ये ऐसे अगर बात करें जो मनें नया सा बनाया है वो क्या है में चाहिए प्सूला है असे असे का रिखाव कराने हैं कि यह यह वां खाला थे चाथे यह इंको यह श्रेखा वराम के करें मेंबर आप कहा थे अभी तक बहुत देर में आया है हो गया चलिए तो यह हो गया इसी तरह से इधर भी रैखी को बन रहा है यह कॉंड की यह भी क्या कर रहें लिनियर पेर बना रहें तो मैंने पहले लिनियर पेर को लिख दिया जोड़के 180 लिख दिया उसके बाद यहां से ABC कमान निकाला 180 माइनस BBC हो गया और दूसरे से भी एक समीकरण बन गया दोनों को मैंने क्या किया दोनों इक क्यूशन का यूज करके जो दिया था उसकी साहता से मैंने इसको प्रूब कर दिया अगर आ यहां पर लिखें आपके सामने आप दिखिया अहां पे लिखा है आकरती 7.51 में ऐसा बुक में कुश्चन था इसलिए मैंने वैसे लिख लिया और वह आकरती यह जो नीचीछ बनी है इसमें क्या दिया है पहले आपको यह समझना है उसके बाद में क्या करना है वह हम आगे करेंगे कह रहा कि इसमें पी आरीज ग्रेटर देन पी क्यू इस चिन का मतलब होता जिदर इसके दूम होता है उसका मतलब होता बड़ा है अब से सीबसी वाले सिर्फ जानते होंगे तो इनका यह मतलब है कि जो पी आर है मतलब यह लाइन यह पी क्यू से बड़ी है बड़ी चोटी को मतलब आजसे जान लो अगर यह पी आर है तो यह पी क्यों छोट है बस इतना जान लो ठीक है आगे कह रहा है पी एस पहले उनको देखो पीस कहा है यह पी और याश यह डार्ट में लाइन है डार डार्ट है ठीक है इतना दिया है करा सिद्ध कीजिए मतलब प्रूब कीजिए एंगल PSR is greater than PSQ है यह हमें प्रूब करना है सिंपल सा है आप क्या करोगे पहले लिखो जो दिया है यहां पे लिखो तिरभूज PQR में तिरभूज PQR में क्या है बच्चा दिया है PR is greater than PQ यह दिया है आपको पता है PR बड़ा है पी क्या है छोटा है ठीक है इसमें कोई लफ़ड़ा नहीं न हम सभी जानते हैं कि हमने तिरभूज का गुण पढ़ा है कि बड़ी भुजा के सामने का कौण बड़ा होता है तो भाया अगर हम देखें PR तो PR के सामने कौन सा एंगल है अरे तुम सीधा-फीधा देखो यार यह देखा PR है इसके सामने कौण 4 है न तो एंगल 4 क्या होगा बड़ा होगा एंगल 3 से 3 का मतलब पीक्यू के सामने का कौण यानि पीक्यू के सामने का एंगल यह थी यह कंडिशन होगी अपलाई रीजन लिख लो के आप नीचे या फिर इसके बगल में बड़ी भुजा के सामने का कौण ठीक है ऐसे लिख लो बस बड़ी भुजा के सामने का कौण लिख लो भाई पर एक चीज़ और है वो का है अगर आप देखो तो एंगल 1 इक्कॉल एंगल टू है वह यह कोड़े कोड़ दो बराबर है क्यों यह मैंने कोड़ नाम इसलिए दे दिये जिससे आपको समझ में आएक हम कहां के बारे में बात कर रहे हैं यह एंगल फॉर इधर वाला है इंग कर रहे है क्ले़ लिखं दो पी एस क्या कर रही है क्म लका मिला कर और कि यह क्यू पिर को समदु भाज़ित कर रही है क्या कर रही है समद्धु भाज़ित इंग्लिस मीडियम आलए लिखेंगे यह इक्वल है विकाज पी एस बाइसेक्ट्स एंगल क्यू पी आर उके इतना हो गया अब देखो अब हम बात करेंगे एक एक तिर्भूज में चुकि हमारे सामने दो तिर्भूज हैं अगर हम बीच वाली को एक लाइन मानले मानलों इसको हमने पूरा पूरा अच्छे से खीच लिया यह लो तो बैया एक तिर्भूज इधर बन रहा बाबू इधर बन रहा है तो हम पहले एक लेंगे पी क्यू एस और उसके बाद फिर यह पी आरेस दोनों को अलग अलग ले करके हल करेंगे अब देखो यहां थोड़ी जगा कम है इसको मैं मिटाओंगा आप लोग इसको लिख लो जल्दी से या फिर नोट कर लो फिर मैं इसको मिटा के करूं या फिर इधर साइड जगा है तो मैं यहां कर देता हूं यह लो चलो यह लो इधर जागा है तो मैं यहां कर देता हूं यहां दिख तो रहा है ना मैंने लाइन खीचा है लाइन के उधर दिख रहा है ना पूरा नहीं दिख रहा हाल के नीचे दिख रहा है बस चलो ठीक है गूड यहां से इधर करूंग आप साभी लिखो एंगल PQS में ना हाँ PQS में देखो बच्चा इसमें एंगल 6 जो है PQS में एंगल जो 6 है बच्चा इधर वाला एंगल वह 1 & 4 के बराबर होगा देखो मैं बताऊंगा क्यों अभी यह एंगल 1 प्लस एंगल 4 होगा यह क्यों होगा पता है आपको आपने तिर्बुच की प्रॉपर्टी पढ़ा है उसके अकार्डिंग क्या होता है आप अगर यह कोंड लो यह कोंड जो मैं बता रहा हूं इधर साइड जगा हो तो मैं बना देता हूं कहां बनाओ नीचे बना के समझा देता हूं देखो अगर मैं एंगल 6 की बात करूं तो जो एंगल का सम होता है यानि यह जब तुम जोड़ोगे तो इनके यह जो कोड़े इसको छोड करके इसके पीछे वाला जो एक्षोर चोड़ करके बाकी से इसके और इसके योग के बराबर होता। यह तिर्भूज़ की П्रопер्टि आपने पढ़ा होगा जब मैंने इस्टार्ट किये था इंट्रों में उसमें पढ़ाया था ना, नहीं पढ़ा तो से लिख लो इसी परकार इसी परकार तिर्भूज पी आर एस में किसमें पी आर एस में पी आर एस में बच्चा क्या है भाईया इसमें भी एक बाइकोंड है पांच वाला अगर देखो तो जैसे मैंने अलग बनाया था तो इसमें तुम लिख सकते हो एंगल फाइप इक्वल इंगल कौन कौन सा एंगल पांच का अगर इसको 5 को बाइक वानोंगे तो इसके अंदर के डो और तीन ना इंगल 2 ब्लस एंगल 3 एक कोईसन नमबर सीकेंट अब देखो यह दो पार्ट में हल हो गया एक तो और यहां धर रहूं हुआ था ये इतना था समझ रहो ना एक तो यह हल हुआ था इतना और एक इधर हल हुआ है इसको लिख लो या फिर स्क्रीन साट ले लो इसके बाद फिर हम आगे चलते हैं बहुत जल्दी करो भाई आगे बढ़ते हैं फट आफट बहुत जल्दी करो फास्ट चलो कि अगर आप नंबर व और यह और यह अगल फाइफ तो यह ठीक है क्यों ऐसा किया समी करण एक और और दो अगर आप देखो तो आपको मिल जाएगा यह समीकरन एक कमान है इतना दो कमान है इतना एक कमान है और मैंने समीकरन एक PSQ इन दोनों को compare करके हमें PSR को क्या करना बड़ा दिखाना है तो हो गया बड़ा निचे लिख लो सिद्ध हुआ क्या लिखोगे सिद्ध हुआ या फिर इति सिद्धम ओके तो सभी बच्चे नोट कर लो ध्यान से समझिए बहुत आसान सवाला एक्दम सिंपल सा है के रहा कि दर्साइय कि एक रेखा पर दिये हुए बिंदु से जो उस रेखा पर इस्तित नहीं है बड़ा जीव सा सवाल है समझना पड़ेगा जितने रेखाखंड की छीचे जा सकते उनमें से लंब रेखाखंड सबसे छोटा होता है तो पहले मतल्ब समझो दर्साइय का मतल मतलब होता दिखाना या सिद्ध करना या प्रूफ करना रिपर्जंट करना ओके बिंदु से मतलब पॉइंट से रेखा मतलब होता लाइन रेखाखंड मतलब होता लाइन सेगमेंट ठीक है कहरा दिखाईए कि एक रेखा पर दिये हुए बिंदु से जो उस रेखा पर इस्थित नहीं है अब देखो पहले इसका मतलब समझो यह फिगर में मिटा दे रहा हूं ऐसे बनेगा देखो पहले समझो कहरा कि दिखाईए तो म innerpante यह नहीं पता है लेकिन यह कह रहा है कि दिये हुए बिंदु से जो उस रेखा पर नहीं है यानि एक ऐसा दिया है जो इस रेखा पर नहीं है वह कहीं और वो बिन्दु यहां है तो यहाँ से लंब रेखाकंड की Multi की बात किया तो मैंने खाही लंब रेखाखंड खीच दिया किस पे से हम यहां एक भी क्विस सकते हैं против condition कशें कि यहाँ से इधर कोई खीच सकते हो इसमें अधेर सारी खीच सकते हो लेकिन कोई मतलम नहीं है हमें जो पुरूब करना हम दो लाइन को लेकर कर देंगे देर सारा खीचेंगे तो कनफ्यूज होगा तो चलो इनके नाम करन कर लो आप कुछ भी लिख लो माल लो एक यू है ये पी है और ये आर है आप समझना यहां पर हम हमको ये प्रूब करना है कि जो यह रेखा खंड है मैंने जो लाइन खीचा है क्यूआर ये छोटा है और ये पी क्यू बड़ा है क्यो चलो फटा फट लिख लो बच्चा लिखो सिद्ध करना है क्या सिद्ध करना भया क्यू आर इज लेस देन पी क्यू यानि पी क्यू को हमें बड़ा प्रूब करके दिखा देना है तो चलो फिर क्या देर किस बात की देखो अगर हम तिर्भूज ले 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 पी क्यू आर तो तो PQR एक तिर्भूज है, हम जानते हैं कि तिर्भूज के तीनों कोड़ों का योगफल 180 होता है, तो हम यहां लिख सकते हैं, एंगल P plus एंगल Q plus एंगल R equal 180, इसमें किसी को कोई हरानी नहीं न, चलो, अब अगर इन तीनों को हम जोड़ेंगे 180 होगा, वो आप सभी को पता ह हैं, पता है न, लेकिन बच्चा यहां पर जो R है इसका हमान 90 है, क्योंकि देखो यह समकोन बना रहा है, तो तुम का करोगे, यह R की जगा पर 90 रख दोगे, equal 180, यहां पर फाइनल में एंगल P plus एंगल Q, equal 180 minus 90, यानि आपको पता है कि एंगल P धन एंगल Q, equal 90 आएगा, कित किसी को कोई मुसीबत है, नहीं है, देखिए, यहां पर एक चीज पूरूफ होता है, वो क्या है, वो यह है, क्या है, यह है, कि यह कौन आरतों अकेले 90 का है, लेकिन जो कौन P है और कौन Q है, यह दोनों का योगफल करने पर 90 आता है, मतलब सिद्ध क्या होगा, देखो, य यह 30 का हो गया, यह 60 का हो गया, ऐसे कुछ होगा, मान लेते हैं, एक मिनट हम यह भी 45 का है, और यह भी 45 का है, क्योंकि तीनों को सब जोडने पर एक सोसी होना चाहिए, तो देखो, अब मतलब समझो यहां से, यहां से अब आप प्रूब कर सकते हो, क्या, यहां पे आप प् खाना है, ना, चलो लिखो, सबसे बड़ा कौन है, पहले यह बताओ, सबसे बड़ा कौन है, बहुता है, और यह दोनों बराबर है, तो हम कुल मिला करके सब ना लिखें, सीधा फीधा अपनी बात लिखें, और आपको समझा दें, उसके बाद लिखें, ज्यादा कुछ मतल देखो देखिए जो भी कौण सबसे बड़ा होता है तिरभुज का नियम आपने बढ़ा है उसके सामने की बुजा सबसे बड़ी माने जाती है होती है न यह तिरभुज के नियम अगर आपने नहीं सीखे तो देख लेना जो कौण सबसे बड़ा है उसकी सम्मुख बुजा क्या है यहां पर लिख लो चूकी एंगल पीईज लस देन एंगल आर है कि बैजिए इस लिए यहां पर लिखो गया पीक्यूंश lucky लस देन तो गरबढ़ हो रहा है यह घ्र acquired में लिख दो चाहे तो ब्रेकट में लिखथा तो सब्सक्राइब करना होगा और अगर आप फ्री पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारी प्रीमियम कर सकते हैं इस नंबर पर फोन करके या वर्टसप करके इंक्वारी कर सकते हैं आपको पूरा कोर्स मिलेगा जिसके लिए आपको सुल्क डिपोजिट करना होगा फीस पेमिंट करना होगा बहुत ही थोड़ा अमाउंट पे करना होगा और अगर आप फ्री पढ़ना चाहते हैं तो हमारा यूटूब चैनल पीवी आरे स्टडी